तो यहांपर कुछ वो कहने की कोशिश कर रहे हैं पूजे है इलेक्टरोल बॉंड्स को लेकर लेकिन किकविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन एडि के पाथ जो सबूत मिले है इसमें साउट कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते कुन्वा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात ये है कि के कविता के जरीए ही जो पैसा था साउट काटिल के जरीए आमादमी पार्टी तक पहुंचा था जिसका दावा यहां पर किया गया है ED की ओर से और दूसरी तरफ उसके जरिये ही जो पैसा है जिने ठेका मिला था दिल्ली में शराब के ठेके मिले थे उस दोरान किस तरह से जो पैसा था वो अब आए साथ अतुल भाटिया भी जुड़ गए है अतुल के कविता को लेकर एडी पहुंची है इस वक्त राउजवनियो कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता को अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुंची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात यह होगी कि रिमांड आगे एडी मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल एडी की कस्टडी में है ऑठास माज तक उनकी कस्टडी मिली हुई है पहले सात दिन का रिमांड को मिला था कवीता का उसके बाद 3 दिन का रिमांड मिला ठहर प्यम्हें मेरे केस के अनौर 14 दिन का रिमांड जो है वो एडी ले सकती है तो अभी कोट रूम के अंदर पहुंचे हैं देखने वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसिज जो कोट के अंदर किस तरीके से एडी क्या कहती है क्या सबूत उसके हाथ लागे है क्योंकि 10 दिन की जो इंटेरोगेशन के कविता से हुई है व दिनको बकाEX उनसे कोंटेक किया और किस तरीके से क्या मुखक को के कविता है उसने अर्विंद केज़िवाल को कॉंटेक किया था या कॉंट्रक्ट दिली में आम आधी पार्टी की सरकार की तरफ से यानि कि टॉप जो लीडर्शिप है उसकी तरफ से के कविता को जो है कॉंट्रक्ट किया गया था इसकी इंवेस्टिकेशन अभी ED कर रही थी एक हमें इंपॉटेंट बात यहां पर यह भी थी कि जो अर्विन क केजिवाल और के कविता दोनों ही ED के रिमांट पर थे आभी तक हमें ओफिशली जानकारी नहीं दी गई है कि क्या कविता और अर्विन केजिवाल दोनों को आमने सामने बिठा कर पूशताच की गई है अगर यह पूशताच की गई है तो काफी एहम बात होगी क्योंकि की जानी थी और जब दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी तो उससे कई ऐसे सवाल जिसके जवाब एडी जानना चाहती है वो एडी को मिल सकते हैं तो मेहराल थोड़ा और इंतजार करना हुआ अतुल लेकिन ये बात तो बिल्कुल सही है कि जिस वक्त अर्व केजरिवाल 28 मार्च तक ईडी की कस्टेडी में है तो वहीं बियारस नेता केकविता की कस्टेडी आज खत्म हो रही है इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि केकविता की कोर्ट में पेशी हो रही है दिल्ली एक्साइस पॉलिसी से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में गिर केजरिवाल 28 मार्च तक ईडी की कस्टेडी में है उन्हें लेकर सियासी घमासान दिल्ली की सडकों पर देखने को मिल रहा है तो केकविता का आगे क्या होगा यह आज राउज एविन्यू कोर्ट में उनकी पेशी की बाद सुनवाई की बाद सामने आ जाएगा आतुल केकविता को लेकर अब से कुछ देर पहले एडी की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोड़ पहुंची है और इस्पेशल मजिस्ट्रेट जो पीमलें लेकी है कावेरी बावेजा उनकी कोर्ट में पेश किया गया और इडी ने यह कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहि मताया कि हमने कई लोगों के आमने सामने बिढ़ा करें कविता तो य से का दूसरी पेशी हुई ती तो यहां पर दीन को मिला था तो 10 दिन तक लगातार interrogation के कवीत जो कि ब्यारस नेता है दिल्ली के आपकारी घुटाले में उनसे कर चुकी है अब उनको कुछ दिर पहले उनको राउसवेङ्यू कोर्ट पे पेश किया गया जहां पर ईडी कि अब उनको जो कविता है उनकी कस्टेडी की जुरूत नहीं है इसलिए उनको जेसी यानिकी नियाइक हिरासत मतलब की जेल भेज दिया जाए तो निश्चित रूप से अब जो अदालत है वो भी जेल भेजेगी लेकिन एहम बाते यहां पर जो कोट में बताई एडी ने कि ह हमने कई लोगों से आमने सामने बिठा कर पूश्टाच की है सबसे यहां पर यह होगा प्राची कि जो अब जो डिटेल्स को दी जाएंगी जो को ऑफिशली बताया जाएगा कि क्या-क्या चीजे निकल कर सामने आई हैं जो के कविता से पूश्टाच की गई है क्योंकि उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की कस्टेडी जो है वो एडी को मिली थी के कविता की जिसके बाद उन्हें अब राउसवेन्य कोर्ट पे पेश किया गया है और अब एडी नहीं यह कहा है कि उनको आगे जो के कविता है उनसे पूश्टाच की जूरत नह अचा रही थी साउथ लॉबी का कनेक्शन क्या है शराब घोटाले से शराब घोटाला कैसे हुआ किसके शारे पर हुआ यह सब कुछ एडी पता लगा चुकी है और भोजल इसका खुलासा हो सकता है अतुल बिल्कुर प्राचे देखिए जो दस दिन की जो इंटेरोगेशन थी के कविता से वो आप इडी पूरी कर चुकी है और सबसे एहम यहाँ पर यह कि जब हैदराबाद से गिरफ्तार के कविता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे पूश्टाच की गई थी और उसक में के आपकारी मंतरी मनी सिसोदिया क्या जो आम आधी पार्टी के नेता थे उन्होंने के कविता को कॉंटेक्ट किया या के कविता ने जो शराब व्यपारी थे साउथ लॉबी के उनके जो दवाब में दिल्ली की आम आधी पार्टी को कॉंटेक्ट किया ये इडी इन्व हैं आतुला बनरे अरवन केजुरिवाल को लेकर ज्यासी घहमा घहमी है वो मने जबरदस बवाल है आप आपनी पाटि जहां केजुरिवाल की प्रोटेस्ट मार्च निकाल रही है। पहुचे पंजाब की मंतरी हरजोट सिंग बैस को भी हिरासत में ले लिया है। पीम आवास का घिराफ करने के लिए ये मूव करना चाहते हैं। प्रोट के बाद एक दो आडर अरविन केजरिवाल की तरफ से अपने दो मंतरियों को दिया भी जा चुका है। प्रोट केजरिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में हैं लेकिन उन्हें दिल्ली का खयाल है। थास्टेवालtered को है। कि बेंस नावाल उन्हें तर्फ्विपाबढ़ तर्फ्वियं को लेँडर्पन दिल्ली का भी जावाल्छ बाँड़र्बढ़ अर्ष भास से केजरिवाले प्रोटिअ नावगन दिबढ़़ प्रोटेंवाल चाहते हैं। झाल जाए हैं। तो अर्विन केच्रिवाल फिलाल E.D. के सवालों का जवाब दे रही हैं उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घुटाले से जुड़ी हूई एक जानकारी एडिल E.D. जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घुटाले के दौरान जो इस्तमाल अरुविन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहां गया ऐसे तमाम सवाल हैं जो अरुविन केजरिवाल से पूछे जा रही है के कविता को लेकर अब राहुजवनी कोट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटाइक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरे रव आमादवी पार्टी के वे जो कारे करता है सडकों पर उतर है लेकिन आज एह पर आप देख रहे हैं जहांपर वो हाथ हिला कर अपनी बात रख रही हैं तर्रम से कोशिक हो लेकर लेकर लेकिन कोविता लगातार यह बताने की कोशिश कर रही हैं कि वो बेगुना है लेकिन एडी के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात यह है कि के कविता के जरिये ही जो पैसा था वो साउथ कार्टिल के जरिये आमादमी पार्टी तक प किस तरह से की कविता गते एक जट कार्टिय और जो जड़ को लेकर स्वक्त राउज़ेवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे के रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता को अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोर्ट रूम में अभी वो पहुंची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात यह होगी कि रिमांड आगे इडी मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल इडी की कस्टड़ी में है 28 माज तक उनकी कस्टड़ी मिली हुई है पहले 7 दिन का रिमांड इडी को मिला था के कविता का उसके बाद 3 दिन का रिमांड मिला था और PMLA के के की अंदर 14 दिन का रिमान्ट जो है वो एडी ले सकती है तो अभी और पहुंचे हैं देखने वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसिज जो कोट के अंदर किस तरीके से एडी क्या कहती है क्या सबूत उसके हाथ लागे है क्योंकि 10 दिन की जो इंटेरोगेशन के कविता से हुई है वो अपने आप में काफी एहम होगी साउथ लोबी को जिस तरीके से कविता लीड कर रही थी हैड कर रही थी और उसने जो दिल्ली में आमाधी पार्टी की सरकार थी उसकी टॉप लीडर्शिप यानि कि दिल्ली के मुख्य मंतरी अर उसकी तरफ से के कविता को जो है कॉंटर्ट किया गया था इसकी इंवेस्टिगेशन अभी एडी कर रही थी एक इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह भी थी कि जो अर्विन केजरिवाल और के कविता दोनों ही एडी के रिमांट पे थे आभी तक हमें ऑफिशली जानकारी आगर यह पूश्टाच की गई है तो काफी एहम बात क्योंकि पूरी रिकॉर्डिंग इसकी की जानी थी और जब दोनों पूछता कर पूछताज की जाएगी तो उस दोरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं शायद यही वज़ा है कि के कविता को लेकर ED एक बार फिर से राउजवनी कोर्ट पहुँची है और कोशिश होगी ED की कि शायद वो आगे रिमांड को और बढ़ाने की मांग आपनी पार्टी और पीज़पी आपने सामने हैं केजरिवाल 28 मार्च तक ED की कस्टेडी में है तो वहीं BRS नेता के कविता की कस्टेडी आज खत्म हो रही है इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि के कविता की कोर्ट में पेशी हो रही है दिल्ली एक्साइस पॉलिसी से जु नियाई किरासत में भेजने की मांगी है तो ED ने रिमान नहीं मांगी है लेकिन नियाई किरासत में के कविता को भेजा जाए यह जरूर ED की तरफ से कहा गया है तो यह पड़ी खबर आपको बता रहे हैं अर्विन केजरिवाल 28 मार्च तक ED की कस्टेडी में है उन्हें लेक कारी मिल रही है के कविता को लेकर देखे प्राची अब से कुछ देर पहले ED की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोट में पहुंची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो PMLA की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया गया और ED ने कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं के चाहिए के कविता को दिली का आपकारी घोटाला है उसमें जो साउuni मनत्री को हैट कर रही के कविता की पूरी इंटेरोगेशन जो है और पूरी हो चुकी है, कोट उसे आमना सामना के कविता का करवाया गया पहली जब पेशी हुई थी कोट में तो एडी ने साथ दिन का रिमांड मांगा था दस दिन का रिमांड मांगा था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो एडी ने पांस दिन का रिमांड मांगा था जिसके बाद तीन दिन क का रिमार्ट जो है वो एडी को मिला था तो दस दिन तक लगातार इंटेरोगेशन के कवीता जो कि बियारस नेता है दिल्ली के आपकारी घोटाले में उनसे एडी कर चुकी है अब उनसे कुछ दिर पहले उनको राउ सवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया जहां पर एडी ने कि हमने कई लोगों से आमने सामने बिठा कर पूश्टाच की है सबसे एहम यहाँ पर यह होगा प्राची कि जो अब जो डिटेल्स कोर्ट को दी जाएंगी जो को अफिशली बताया जाएगा कि क्या-क्या चीजे निकल कर सामने आई है जो के कवीता से पूश्टाच की गई है क्योंकि आपको याद होगा कि जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजनिवाल है वो भी 28 मार्च तक एडी के कस्टेडी में है 28 तारिक को उनको जो है वो जो राउ सवेन्य कोर्ट है उसमें पेश किया जाना है तो एडी की कोशिश यही रहेगी कि आगे भी जो दिल भीजा जा सकता है कि कवीता से जो भी पूच्टाच की जानी थी वो पूच्टाच लगभख पूरी हो गई है जितने भी सवालों के जवाब एडी जानना चाह रही थी साउथ लॉबी का कनेक्शन क्या है शराब घोटाले से शराब घोटाला कैसे हुआ किसके शारे पर हु बहुत जल इसका खुलासा हो सकता है अतुल और उस समय के आपकारी मंतरी मनीज सिसोधिया क्या जो आम आधी पार्टी के नेता थे उन्होंने के कविता को कॉंटेक्ट किया या के कविता ने जो शराब व्यपारी थे साउथ लॉबी के उनके जो दवाब में दिल्ली की आम आधी पार्टी को कॉंटेक्ट किया ये का आमना सामना अरुविन केजरिवाल से करवाया गया है या नहीं करवाया गया है जिन लोगों को आमने सामने बठाकर पूचताच करवाई गई है उसमें केजरिवाल शामिल है या नहीं है अतुला बनरे हैं हमारे साथ देखे अरुविन केजरिवाल को लेकर जो सियासी घहम आपकी कारेकरता पटेल चौक मेट्रो स्टेशन पर जबर्दस थंगामा कर रहे हैं। नहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने भी आपके खिलाफ हला बोल दिया है। यहीं पर रोका गया है, दिली पुलिस की भारी तैनाती है, कई आपने पार्टी के कारेकरताओं को डीटेन की किया गया है। तो दूसरी तरफ बीजेपी के कारेकरता भी आसरतों पर उतरे हैं। बीजेपी के कारेकरता कह रहे हैं कि अरविंद केजडिवाल जो पिलाल एडी की कस्टेडी में हैं, उन्हें स्तीफा देना चाहिए। हाला कि आपको जानकारी दे रहे हैं कि अरविंद केजडिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्तीफा नहीं देंगे, वो जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे और एक के बाद एक दो ओरडर अरविंद केजडिवाल की तरफ से अपने दो मंत्रियों को दिया भी जा चुका है संदेश देने की कोशिश है रुविन केज गिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में है लेकिन उन्हें दिल्ली का खयाल है अर्विन केजरिवाल फिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रहे हैं उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक जानकारी इडिल एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घोटाले के दौरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवाल फ KC-R BTE K. K BTA को लेकर इस वक्त बड़ी खबर आ रही है ED की टीम K. K. KWTA को लेकर ED की टीम राउजऑनी कोट पहुंश चुकी है और आज K. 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 E. D. कस्टेटी को खतम होने को लेकर अपील की जाएगी ED की ओर से रिमान बढ़ाने की मांग की जाएगी या दूसरी तरह कोशिश होगी के कविता की कि उनको जमानत मिल जाए उनको रहाई मिल जाए बहरवाल एडी ने के कविता को लेकर अब राहुजवनी कोट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटैक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरे रव आमादवी पार्टी के वे जो कारे करता है सडकों पर उतरे हैं लेकिन आज एहम मुद्दा रहेगा कि क्या के कविता को आगे की रिमांड मिलती है या फिर एक बार फिर से के कविता क्या एडी के शिकंजे से रिया हो पाती है या फिर उन्हें रियाई मिलती है और यह तस्विर आप देख रहे हैं जहांपर वो हाथ हिला कर अपनी बात यहां पर कुछ वो कहने की कोशिश कर रहे हैं इलक्ट्राल बॉंड्स को लेकर या फिर हो सकते हैं वहां पर जो पत्रिकार हैं वो उनसे सवाल पूछ रहे हो इलक्ट्राल बॉंड्स को लेकर लेकिन के कविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन E.D. के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते हैं कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात ये है कि के कविता के जरीए ही जो पैसा था वो साउथ काटिल के जरीए आम आदमी पार्टी तक पहुंचा था जिसका दावा यहां पर किया गया है E.D. की ओर से और दूसरी तरफ अर्विन केश्डी वा काटिल है उसकी एक एहम कडी है जिसके जरीए ही जो पैसा है साउथ काटिल का पैसा है जिने ठेका मिला था दिल्ली में शराब के ठेके मिले थे अस दौरान किस तरह से जो पैसा था वो अतुल के कविता को लेकर ED पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता का अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात यह होगी कि रिमांड आगे ED मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी धिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल ED की कस्टडी में है 28 मांच तक उनकी कस्टडी मिली हुई है पहले 7 दिन का रिमांड ED को मिला था के कवीता का उसके बाद 3 दिन का रिमार्ड मिला था और PMLA के case के अंदर 14 दिन का रिमार्ड जो है वो एडी ले सकती है तो अभी courtroom के अंदर पहुँचे हैं देखने वाली बात ये होगी कि किस तरीके से आगे process जो court के अंदर किस तरीके से एडी क्या कहती है क्या सबूत उसके तॉप लिडर्शिप यानि कि दिली के मुखह मंत्री अर्विंद केजडिवाल और आपकारी मंत्री मनीश्य सोद combos किया उनको बकायदा उनसे कॉंटेक्र इस तरीके से क्या मुखह डिलन技 में आर्विंद केजडिवाल को के रिमांट पे थे अभी तक हमें ऑफिशली जानकारी नहीं दी गई है कि क्या कवीता और अर्विन केज्रिवाल दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की गई है अगर यह पूछताच की गई है तो काफी एहम बात होगी क्योंकि पूरी रिकॉर्डिंग इसकी की जानी कि तो उस दोरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं शायद यही वज़ा है कि के कवीता को लेकर एडी एक बार फिर से राउजवनी कोट पहुची है और कोशिश होगी एडी की की शायद वो आगे रिमांट को और बढ़ाने की मांग करें कोट पहुची है बड़ी बात यह है कि एडी ने के कवीता की आगे की रिमांड नहीं मांगी है एडी ने राउज एविन्यू कोट में के कवीता को नियाई खिरासत में भेजने की मांग की है तो एडी ने रिमांड नहीं मांगी है लेकिन नियाई खिरासत में के कवीता को बेजा जाए ये जरूर एडी की तरफ से कहा गया है तो ये पड़ी खबर आपको बता रहे हैं अर्विन केज़िवाल जो के 25 तक एडी की गस्टिडी में हैं उन्हें लेकर सियासी घमासान दिल्ली की सडकों पर देखने को मिल रहा है तो के कविता का आगे क्या होगा ये सामने आ जाएगा अतुल भाटिया इस वक्त मेरे सयोगी राहु जेविन्यू कोट से मारे साथ जुड़ गए हैं अतुल क्या जानकारी मिल रही है के कविता को लेकर कि देखें प्राची अब से कुछ देर पहले एडी की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोट में पहुंची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो PMLA की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया गया और इडी ने यह कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कविता को यानि कि जो दिल्ली का आपकारी घोटाला है उसमें जो साउथ लोबी को हैट कर रही दी के कविता के कविता लेकिन इडी ने कोट के अंदर यह कहा है कि कई लोगों से आमना साउथ के कविता का पहली जब पेशी हुई थी कोट में तोici दिन ने रिमान मागत भीने साफ दिन का रिमान ओर उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो उसके बाद दिन इडी को मिला था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो इडी ने पास दिन का रिमांड मांगा था जिसके बाद तीन दिन का रिमांड जो है वो इडी को मिला था तो दस दिन तक लगातार इंटेरोगेशन के कवीता जो कि बियारस नेता है दिल्ली के आपकारी घोटाले में उनसे एडी कर चुकी है अब उनको से खुछ दिर पहले उनको राउस वेन्यू कोर्ट में पेश किया गया जहाँ पर एडी ने कहा कि अब उनको जो के कवीता है उनकी कस्टेडी की जुरू अब जो डिटेल्स कोर्ट को दी जाएंगी जो कोर्ट को अफिशली बताया जाएगा कि क्या क्या चीजे निकल कर सामने आई हैं जो के कवीता से पूश्टाच की गई है योकि आपको याद होगा कि जो दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केजरिवाल है वो भी 28 मार्च तक एडी के कस्टेडी में है 28 तारिक को उनको जो है वो जो राउ सवेन्य कोर्ट है उसमें पेश किया जाना है तो एडी की कोशिश यही रहेगी कि आगे भी जो दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केजरिवाल है उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की के कविता से जो भी पूछताच की जानी थी वो पूछताच लगभख पूरी हो गई है जितने भी सवालों के जवाब एडी जानना चाह रही थी साउथ लॉबी का कनेक्शन क्या है शराब घोटाले से शराब घोटाला कैसे हुआ किसके शारे पर हुआ यह सब कुछ एडी पूरी कर चुकी है और सबसे एहम वहाँ पर यह कि जब हैदराबाद से गिरफतार के कविता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे पूछताच की गई थी और उसके बाद जो सवाल उनसे पूछे गए उसका जवाब एडी को वो नहीं दे पाई किस तरीके से उन्हो के कविता को कंटेक्ट किया या के कविता ने जो शराब व्यपारी थे साउथ लॉबी के उनके जो दवाब में दिलि की आम आधी पार्टी को कंटेक्ट किया यह E-D investigate कर रही थी तो अब E-D अप देखते है कि इसके उस पर क्या official स्थेट्मेंट देती है लेकिन अब उड़ी ने कहा है कि अब उन्हें केक कविता की कस्टेडी की जूरत नहीं है उन्हें 14 दिन की नाई खेरासित यानि की जेल बेज दिया दिया है तो वहीं बीजपी भी केजरिवाल की खिलाफ प्रोटेस्ट मार्च निकाल रही है आपकी कारेकरता पटेल चौक मेट्रो स्टेशन पर जबरदस थंगामा कर रहे हैं दिल्ली और पंजाब से आपके सैक्डो कारेकरता पटेल चौक पहुंचे हैं यहां से वो पीम आवास का खिराफ करने के लिए निकलेंगे, आपकारकरताओं को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के बाहर सुरक्शा कडी कर दी है,िल्ली पुलिस ने धारा एक्सच़ाश लगा दी है, पुलिस ने कcurrent को डिटेन भी किया है, पुलिस ने विरोत क् करते हुए पटेल चौक की तरफ बढ़ रही है बीजेपी केजरिवाल के स्तीफे की मांग कर रही है तो आब आपनी पार्टी और मारतिय जन्रता पार्टी इस वक्त दोनु ही सडकों पर उत्रे हुए हैं एक तरफ पटेल चौक मेट्रो स्टेशन की तस्वीरे आप देख रह हैं और यहां से पीयम आवास का घिराफ करने के लिए ये मूव करना चाहते हैं लेकिन इन्हें यहीं पर रोका गया है दिली पुलिस की भारी तैनाती है कई आम आपने पार्टी के कारकरताओं को डीटेन की किया गया है तो दूसरी तरह बीजेपी के कारकरता भी आसरकों पर उतरे हैं और बीजेपी की कारकरता कह रहे हैं कि अरुविंद केजरिवाल जो पिलाल एडी की कस्टेडी में हैं उन्हें स्तीफा देना चाहिए हाला कि आपको जानकारी दे रहे हैं कि अरुविंद केजरिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्ती तौर की तौरिवेंद केचरिवाल पिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रही हैं, उनकी सवालों का सामना कर रही हैं। उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई, एक एक जानकारी ईडिल। एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घुटाले के दौरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहा गया ऐसे तमाम सवाल है जो अर्विन केजरिवाल से पूछे जा रही है उनको रहाई मिल जाए बहरवाल एडी ने के कविता को लेकर अब राहुजवनी कोट पहुंची जिसकी तस्विर आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटाक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरे रव आमादवी पार्टी के वे जो कारे करत बाती है या फिर उन्हें रहाई मिलते है और यह तसबीर आप देख रहे हैं जहां पर और हाथ लाकर अपनी बात रक रही है यहां पर कुछ वह कहने की कोशिश कर रहे हैं उसमें साउथ काटिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते हैं कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है जो मौगा रहेगा बहुत एहम रहेगा के कविता के साथ और के कविता की कोशिश होगी कि आज उनको राहत मिले लेकिन एडी ने भी अपनी तैयारी पूरी कर रखी है एडी की ओर्ण से लगातर यह बताया जा रहा है कि किसतरह से के कविता जो साउथ कारटिल है उसकी एक ए कविता को लेकर ED पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता का अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात ये होगी कि रिमांड आगे ED मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल ED की कस्टडी में है 28 मांच तक उनकी कस्टडी मिली हुई है पहले 7 दिन का रिमांड एडी को मिला था के कवीता का उसके पाद 3 दिन का रिमांड मिला था और PMLA के केस के अंदर 14 दिन का रिमांड यो है वो एडी ले सकती है तो अभी कोट रूम के अंदर पहुंचे हैं देखने वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसेज जो क अधी पार्टी की सरकार थी उसकी टॉप लिडरिशिप यानि कि दिली के मुख्य मंतरी अरविंद केजुरिवाल और आपकारी मंतरी मनीज जो भूनिज सीवैं उसकी तरफ से के कविता को जो है contract किया गया था इसकी investigation अभी ED कर रही थी एक important बात यहाँ पर यह भी थी कि जो अर्विन केजरिवाल और के कविता दोनों ही ED के रिमांट पे थे आभी तक हमें officially जानकारी नहीं दी गई है कि क्या के कविता और अर्विन केजरिवाल दोनों को आमने साμने बिठा कर पूच्टाश की गई है अगर यह पूच्टाश की गई है तो काफी एहम बात होगी क्योंकि पूरी recording इसकी की जानी थी और जब दोनों को आमने सामने बिठा कर पूच्टाश की जाएगी तो उससे कई ऐसे सवाल जिसके जवाब ED जानना चाहती है व राउ जविन्य कोर्ट पहुंची है और कोशिश होगी ED की की शायद वो आगे रिमांड को और बढ़ाने की मांग करें। राउ जविन्य कोर्ट में के कविता को नियाई-खिरासत में भेजने की मांग की है तो ED ने रिमांड नहीं मांगी है लेकिन नियाई-खिरासत में के कविता को भेजा जाए यह जरूर ED की तरफ से कहा गया है। साथ जुड़ गए हैं आतुल क्या जानकारी मिल रही है के कविता को लेकर देखे प्राची अब से कुछ देर पहले एडी की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोट में पहुंची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो पीमले की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया ग कोट में ईडी ने ये बताया कि हमने कई लोगों के आमने सामने बिठा कर के कविता से पूछटाच की है क्या इसमें दिली के मुखे मंतρι अर्विंद के जिवल का नाम है यह अभी हमें क्रोस चेक करना होगा लेकिन ईडी ने कोट के अंदर ये कहा है ißकर पहली जब पेशी के कवीता जो कि बियारस नेता है दिल्ली के आपकारी घोटाले में उनसे एडी कर चुकी है अब उनसे कुछ दिर पहले उनको राउ सवेन्यू कोट में पेश किया गया जहाँ पर एडी ने कहा कि अब उनको जो के कवीता है उनकी कस्टेडी की जुरूत नहीं है इसलिए उनक प्राची तरूप से अब जो अदालत है वो भी जेल भेजेगी लेकिन एहम बाते यहां पर जो कोट में बताई एडी ने कि हमने कई लोगों से आमने सामने बिठा कर पूश्टाच की है सबसे एहम यहां पर यह होगा प्राची कि जो अब जो डिटेल्स को दी जाएंगी ज जो है वो जो राउ सवेन्य कोट है उसमें पेश किया जाना है तो एडी की कोशिश यहीं रहेगी कि आगे भी जो डिली के मुखे मत्री अर्विन केजडिवाल है उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक दस दिन की कस्टेडी जो है वो एडी को मिली थी के कविता की ज जानी थी वो पूछताच लगभख पूरी हो गई है जितने भी सवालों के जवाब एडी जानना चाह रही थी साउथ लॉबी का कनेक्शन क्या है शराब गोटाले से शराब गोटाला कैसे हुआ किसके इशारे पर हुआ यह सब कुछ एडी पता लगा चुकी है और भोजल गिरफतार के कविता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे पूछताच की गई थी और उसके बाद जो सवाल उनसे पूछे गए उसका जवाब एडी को वो नहीं दे पाई किस तरीके से उन्होंने कॉंटेक्ट किया जो टॉप लिडर्शिप थी दिली में आमाधी प गवाब में दिली की आमाधी पार्टी को कॉंटेक्ट किया ये एडी इंवस्टिगेट कर रही थी तो अब एडी अब देखते हैं कि इसके उपर क्या ओफिशल स्टेट्मेंट देती है लेकिन अब एडी ने कहा है कि अब उन्हें के कविता की कस्टेडी की जूरत नहीं है उन्हें 14 दिन की नाई खेरासित यानि की जेल बेज दिया रही है आपकी कारकरता पटेल चौक मेट्रो स्टेशन पर जबरदस थंगामा कर रहे हैं दिल्ली और पंजाब से आपके सैक्डो कारकरता पटेल चौक पहुँचे हैं यहां से वो पीम आवाज का घिराफ करने के लिए निकलेंगे आप कारकरताओं को रोकने के लिए दिल्ली वहीं दूसरी तरफ पीजेपी ने भी आपके खिलाफ फला बोल दिया है सैक्डो के तादाप में बीजेपी कारकरता केजरिवाल के खिलाफ विरोध प्रोदर्शन करते हुए पटेल चौक की तरफ बढ़ रहे हैं बीजेपी केजरिवाल के स्तीफे की मांग कर रही है तो आब आपनी पार्टी और मारतिय जन्रता पार्टी इस वक्त दोनों ही सडकों पर उत्रे हुए हैं एक तरफ पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां आपके कारकरता जुटे हुए हैं और यहां से पीम आवास का घिराफ करने के लिए ये मू अरुइन केजडिवाल जो पिला लीडी की कस्टेडी में हैं उन्हें स्टीफा देना चाहिए हाला कि आपको जानकारी दे रहे हैं कि अरुइन केजडिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्टीफा नहीं देंगे वो जेल के अंदर से सरकार खार्वारे बार्वब्ड़ंब बावा थार्वे, एहा झाल। झाल। तो अर्वेन केजरिवाल फिलाल E.D. की सवालों का जवाब दे रही हैं, उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घुटाले से जुड़ी हुई, एक एक जानकारी इडिल E.D. जो है वो पता लगाना चाती है, शराब घुटाले के दोरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहां गया ऐसे तमाम सवाल है जो अर्विन केजरिवाल से पूछे जा रही है को लेकर अब राहुजवनी कोट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटैक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरब आमादवी पार्टी के वे जो कारे करता है सडकों पर उतरे हैं लेकिन आज एहम मुद्दा रहेगा कि क्या की कविता को आगे की रिमार्ट मिलती है या फिर एक बार फिर से के कविता क्या edk के शिकनज से रिया हो पाती है या फिर उन्हें रियाय मिलती है और यह तस्विर आप देख रहे हैं जहां पर वो हाथ कर कर अपनी बात रख रही हैं यहाँ पर कुछ वह कहने की कोशिच कर रहे हैं या फिर होसकते हैं वहाँ पर जो पत्रकार हैं वो उसे सवाल पूछ हो इलक्टरोल बॉंड्स को लेकर लेकिन के कविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन इडी के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात ये है कि के कविता के जरिये ही जो पैसा था वो साउथ कार्टिल के जरिये आमादमी पार्टी तक प राउजवनियों कोट क्या लगता है कि आगे रिबान बढ़े गी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है तो अभी कोट रूम के अंदर पहुंचे हैं देखने वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसिज जो कोट के अंदर किस तरीके से एडी क्या कहती है क्या सबूत उसके हाथ लागे है क्योंकि दस दिन की जो इंटेरोगेशन के कविता से हुई है वो अपने आप में क को कोंटेकर की तरफ से तरक जो बरिडर्शिप पर उसकी तरफ स को जो है कॉंट्रक किया घया था इसकी investigation अभी ED कर रही थी एक हमें इंपॉटेंट बात यहां पर यह भी थी कि जो अर्विन केजरिवाल और के कविता दोनों ही ED के रिमांट पे थे अभी तक हमें अर्विन केजरिवाल और साथी साथ के कविता को आमने सामने बिठा कर पूछताज की जाएगी तो उस दौरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं शायद यही वज़ा है कि के कविता को लेकर ED एक बार फिर से राउजवनी कोट पहुँची है और कोशिश होगी ED की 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 शायद वो आगे रिमांड को और बढ़ाने की मांग करें आम आपनी पार्टी और पीज़पी आमने सामने हैं केजरिवाल 28 मार्च तक ED की कस्टेडी में है तो वहीं BRS नेता के कविता की कस्टेडी आज खत्म हो रही है इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि के कविता की आगे की रिमांड नहीं मांगी है एडी ने राउज एविन्यू कोर्ट में के कविता को नियाई खिरासत में भेजने की मांगी है तो ED ने रिमांड नहीं मांगी है लेकिन नियाई खिरासत में के कविता को भेजा जाए यह जरूर ED की तरफ से कहा गया है तो यह पड़ी आतुल भाटिया अस्वक्त मेरे सायोगी राहू जविन्यू कोट से मारे साथ जुड़ गए हैं आतुल क्या जानकारी मिल रही है के कविता को लेकर कर देखें प्राची अब से कुछ देर पहले एडी की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोट में पहुँची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो पीमले की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया गया और एडी ने ये कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कविता की पूरी इंटरूगेशन इंटरुगेशन जो है वह अब कूरी हो चुकी है कोट में इडी ने ये बताया कि हमने कई लोगों के आमने आमने सामने बिठाकर के कविता से पूश्टाच की है क्या इसमें दिली के मुख्य मंत्री अर्विंद के जीवल का नाम है ये अभी हमें क्रॉस चेक करना होगा लेकिन एडी ने कोट के अंदर ये कहा है कि कई लोगों से आमना सामना के कविता का करवाया गया पहली जब पेशी हुई थी कोट में तो एडी ने एडी कर चुकी है अब उनको से कुछ दिर पहले उनको राउस वेन्यू कोट में पेश किया गया जहाँ पर एडी ने कहा कि अब उनको जो के कविता है उनकी कस्टेडी की जुरुत नहीं है इसलिए उनको जेसी यानिकी नियाइक हिरासत मतलब की जेल भेज दिया जाए तो अब जो डिटेल्स कोट को दी जाएंगी जो कोट को अफिशली बताया जाएगा कि क्या क्या चीजे निकल कर सामने आई हैं जो के कविता से पूश्ताच की गई है क्योंकि आपको याद होगा कि जो दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केजडिवाल है वो भी 28 मार्च तक ED क के कस्टेडी में है 28 तारिक को उनको जो है वो जो राउ सवेन्य कोट है उसमें पेश किया जाना है तो ED की कोशिश यही रहेगी कि आगे भी जो दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केजडिवाल है उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की कस्टेडी जो है वो ED को मिली थी के कविता की जिसके बाद उने अब राउ सवेन्य कोट पे पेश किया गया है और अब ED नहीं कहा है कि उनको आगे जो के कविता है उनसे पूच्चाच की जूरत नहीं है इसलिए उन्हें अब जेल भीजा जा सकता है जो भी पूच्साचा की जानी थी वो जल इसका खुलासा हो सकता है तुल कि बिल्कुर प्राचे देखिए जो दस दिन की जो इंटेरोगेशन थी के कवीता से वो आप पूरी कर चुकी है और सबसे एहम यहाँ पर यह कि जब हैदराबाद से गिरफतार के कवीता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे उचे गए उसका जवाब इडी को वो नहीं दे पाई किस तरीके से उन्होंने कॉंटेक्ट किया जो टॉप लिडर्शिप थी दिली में आम आधी पार्टी की यानि की दिली के मुखे मंतरी अर्विंद केजडिवाल और उस समय के आपकारी मंतरी मनीज सिसोदिया क्या जो कि उन्होंने के कविता को कॉंटेक्स किया या के कविता ने जो चराब व्यपारी थे उनके जो दवाब में दिली की आम आधी पार्टी को का यह एडी इंवेस्टिगेट कर रही थी तो अब एडी अब देखते हैं कि क्या ओफिशल स्टेट्मेंट देती है लेकिन अब का आमना सामना अर्विन केजरिवाल से करवाया गया है या नहीं करवाया गया है जिन लोगों को आमने सामने बठाकर पूचताच करवाई गई है उसमें केजरिवाल शामिल है या नहीं है अतुला बनरे हैं हमारे साथ देखें अर्विन केजरिवाल को लेकर जो सियासी घहमा आपकी कारेकरता पटेल चौक मेट्रो स्टेशन पर जबर्दस थंगामा कर रहे हैं। दूसरी तरफ बीजेपी ने भी आपके खिलाफ हला बोल दिया है। यहीं पर रोका गया है, दिली पुलिस की भारी तैनाती है, कई आपने पार्टी के कारेकरताओं को डीटेन कीया गया है। तो दूसरी तरफ बीजेपी के कारेकरता भी आसरतों पर उतरे हैं। ताल ताल है। तो अर्विन केजरिवाल फिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रही हैं उनकी सवालों का सामना कर रही हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक जानकारी इडिल एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घोटाले के दौरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवा कोट पहुंच चुकी है और आज के कविता एडी कस्रेटी खतम होने को लेकर अपील की जाएगी एडी की ओर से रिमांड बढ़ाने की मांग की जाएगी और दूसरी तरह कोशिश होगी के कविता की कि उनको जमानत मिल जाए उनको रहाई मिल जाए बहरवाल एडी ने के कवि रहेगा कि क्या के कविता को आगे की रिमांड मिलती है या फिर एक बार फिर से के कविता क्या एडी के शिकंजे से रिया हो पाती है या फिर उन्हें रियाई मिलती है और यह तस्वीर आप देख रहे हैं जहां पर वो हाथ हिला कर अपनी बात रख रही है यहां पर कुछ वो कहने की कोशिश कर रहे हैं इलेक्टराल बॉंड्स को लेकर या पिर हो सकते हैं वहाँ पर जो पत्रकार हैं वो उनसे सवाल पूछ रहे हो इलेक्टराल बॉंड्स को लेकर लेकिन के कविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन E-ड के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात ये है कि के कविता के जरीए ही जो पैसा था वो साउथ काटिल के जरीए आम आदमी पार्टी तक पहुंचा था जिसका दावा यहां पर किया गया है E.D. की ओर से और दूसरी तरफ अरविन केश्डी वाल से भी आमने सामने बिठा कर कुछ से के कविता जो साउथ काटिल है उसकी एक एहम कड़ी है जिसके जरीए ही जो पैसा है जिने ठिका मिला था दिल्ली में शराब के ठिके मिले थे उस दौरान कीस तरह से जो पैसा था वो अतुल के कविता को लेकर ED पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता को अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुंची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात यह होगी कि रिमांड आगे ED मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल ED की कस्टडी में है 28 मार्श तक उनकी कस्टडी मिली हुई है पहले 7 दिन का रिमांड ED को मिला था के कविता का उसके बाद 3 दिन का रिमांड मिला था दिन का रिमांड जो है वो ED ले सकती है तो अभी कोट रूम के अंदर पहुंचे हैं देखने वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसिज जो कोट के अंदर किस तरीके से ED क्या कहती है क्या सबूत उसके हाथ लागे है क्योंकि 10 दिन की जो इंटेरोगेशन के कवि कर रही थी हैड कर रही थी और उसने जो दिल्ली में आमाधी पार्टी की सरकार थी उसकी टॉप लीडर्शिप यानि कि दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केश्रिवाल और आपकारी मंत्री मनिस सिसोधिया को टच किया उनको बकायदा उनसे कॉंटेक्ट किया और किस इन्वेस्टिकेशन अभी एडी कर रही थी एक हमें इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह भी थी कि जो अर्विंद केश्रिवाल और के कविता दोनों ही एडी के रिमांट पर थे अभी तक हमें ऑफिशली जानकारी नहीं दी गई है कि क्या कविता और अर्विंद लेकिन यह बात तो बिल्कुल सही है कि जिस वक्त अर्विंद केश्रिवाल और साथी साथ के कविता को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी तो उस दौरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं शायद यही वज़़ा है कि के कविता को लेकर एडी एक कविता की कस्टेडी आज खत्म हो रही है इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि के कविता की कोर्ट में पेशी हो रही है दिल्ली एकसाइस पॉलिसी से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतार के कविता को ईडी की टीम राउज एविन्यू कोर्ट लेकर पहुंची ह बड़ी बात यह है कि ईडी ने के कविता की आगे की रिमांड नहीं मांगी है ईडी ने राउज एविन्यू कोर्ट में के कविता को नियाई खिरासत में भेजने की मांगी है तो ईडी ने रिमांड नहीं मांगी है लेकिन नियाई खिरासत में के कविता को भेजा जाए यह जरूर एडी की तरफ से कहा गया है तो ये पड़ी खबर आपको बता रहे हैं अरविन केज़िवाल जो के 28 मार्च तक एडी की कस्टिडी में हैं उन्हें लेकर सियासी घमासान दिली की सडकों पर देखने को मिल रहा है तो के कविता का आगे क्या होगा ये आज राउज एव कविता को लेकर यहां पर कोट में पहुंची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो पीमले की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया गया और एडी ने कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कविता को यानि कि जो दिल्ली का आपकारी घोटाला है उसमें जो करना होगा लेकिन इडी ने कोट के अंदर ये कहा है कि कई लोगों से आमना सामना के कविता का करवाया गया पहली जब पेशी हुई थी कोट में तो इडी ने साथ दिन का रिमान मांगा था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो इडी ने पास दिन का रिमान मांग किया गया जहाँ पर एडी ने ये कहा कि अब उनको जो केक कविता है उनकी कस्टेडी की जुरूत नहीं है इसलिए उनको जेसी यानि की नियाई खिरासत मतलब की जेल भेज दिया जाए तो निश्चित रूप से अब जो अदालत है वो भी जेल भेजेगी लेकिन एहम बाते यहाँ पर जो कोट में बताई एडी ने कि हमने कई लोगों से आमने सामने बिठा कर पूश्टाच की है सबसे एहम यहाँ पर यह होगा प्राची में है 28 तारिक को उनको जो है वो जो राउ सवेन्य कोट है उसमें पेश किया जाना है तो एडी की कोशिश यही रहेगी कि आगे भी जो दिली के मुख्यमत्ति अर्विन केजडिवाल है उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की कस्टेडी जो है वो एडी को मि कि कविता से जो भी पूछताच की जानी थी वो पूछताच लगभख पूरी हो गई है जितने भी सवालों के जवाब एडी जानना चाह रही थी साउथ लॉबी का कनेक्शन क्या है शराब घोटाले से शराब घोटाला कैसे हुआ किसके शारे पर हुआ यह सब कुछ एडी कर चुकी है और सबसे एहम यहाँ पर यह कि जब हैदराबाद से गिरफतार के कविता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे पूछताच की गई थी और उसके बाद जो सवाल उनसे पूछे गए उसका जवाब एडी को वो नहीं दे पाई किस तरीके से उन्होंने कॉ काईट किया के कविता ने जो शराब व्यपारी थे साउथ लॉबी के उनके जो दवाब में दिली की आम आदी पार्टी को कॉंटेक्ट किया यह इडी इन्वेस्टिगेट कर रही थी तो अब एडी अब देखते हैं कि इसके उपर क्या ऑफिशल स्टेट्मेंट देती है ल नहीं है अतुला बनरे हैं हमारे साथ देखे अरविन केजरिवाल को लेकर जो सियासी घहमा घहमी है वो भी इस वक्त दिली में लगातार बड़ी हुई है केजरिवाल को लेकर दिली में जबर्दस बवाल है आब आपनी पार्टी जहां केजरिवाल की गिरफतारी के प्रोटेस्ट मार्च निकाल रही है दूसरी तरफ बीजेपी ने भी आपके खिलाफ हल्ला बोल दिया है सैकडो के दादाप में बीजेपी कारेकरता केजरीवाल के खिलाफ विरोध प्रदोर्शन करते हुए पटेल चौक की तरफ बढ़ रही है बीजेपी केजरीवाल के स्टीफे की मांग कर रही है तो आब आदमी पार्टी और मारतिय जन्रता पार्टी इस वक्त दोनों ही सडकों पर उत्रे हुए हैं एक तरफ पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां आपके कारेकरता जुटे हुए हैं और यहां से पीम आवास का घिराफ करने के लिए ये मूव करना चाहते हैं लेकिन इन्हें यहीं पर रोका गया है दिली पुलिस की भारी तैनाती है कई आब आदमी पार्टी के कारेकरताओं को डीटेन कई किया गया है तो दूसरी तरह बीजेपी के कारेकरता भी आसरतों पर उतरे है और बीजेपी के कारेकरता कह रहे हैं कि अरविंद केजरिवाल जो पिलाल एडी की कस्टेडी में है उन्हें स्तीफा देना चाहिए हलाकि आपको जानकारी दे रहें कि अर्विंद केजडिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्तीफा नहीं देंगे वो जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे और एक के बाद एक दो ओर्डर अरविन केजरिवाल की तरफ से अपने दो मंत्रियों को दिया भी जा चुका है संदेश देने की कोशिश है अरविन केजरिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में है लेकिन उन्हें दिल्ली का खयाल है तो अर्विन केजरिवाल फिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रहे हैं उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक जानकारी इडिल एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घुटाले के दौरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहां गया ऐसे तमाम सवाल है जो अर्विन केजरिवाल से पूछे जा रही है बहरवाल एडी ने के कविता को लेकर अब राहुजवनी कोर्ट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटाक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरे रव आमादवी पार्टी के वे जो कारे करता है सडकों पर उत बहरती है और यह तसविर आप देख रहे हैं जहां पर वो हाथ लाकर अपनी बात रख रही है अलेकरा क्यार बाट को लेकर लेकर की कविता लगातार यह बताने की कोशिश कर रही हैं कि वो बे गुना है। लेकिन i- refugee के पास जो सबूत मिले हैं उसमें सा उस्ट काइडिल का जो पोरा का पोरा आप कहसके कुंबा है वो के कविता के ओर सही जुड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात ये है कि के कविता के जरिये ही जो पैसा था वो साउथ काटिल के जरिये आमादमी पार्टी तक पहुंचा था जिसका दावा यहां पर किया गया है एडी की ओर से और दूसरी तरफ अर्विन केश्डी वाल से भी आमने सामने बिठा कर पुछताश का जो मौका रहेगा ब जो पैसा है साउथ काटिल का पैसा है जिनने ठेका मिला था दिल्ली में शराब के ठेके मिले थे उस दौरान किस तरह से जो पैसा था वो अतुल के कविता को लेकर एडी पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता को अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुंची है सुनवाई अभी शुरू होगी, देखने वाली बात ये होगी कि रिमांड आगे ED मांगती है नहीं मांगती, क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल ED की कस्टडी में है, 28 मार्च तक उनकी कस्टडी मिली हुई है, पहले 7 दिन का रिमांड ED को मिला थ क्या सबूत उसके हाथ लागे है, क्योंकि 10 दिन की जो इंटेरोगेशन के कविता से हुई है, वो अपने आपने काफी एहम होगी, साउथ लोबी को जिस तरीके से कविता लीड कर रही थी, हैड कर रही थी, और उसने जो दिल्ली में आमाधी पार्टी की सरकार थी, उसकी तौप लीडर्शिप यानि दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विंद केशिवाल और आपकारी मंत्री मनीस सिसोधिया को टच किया, उनको बकाईदा उनसे कांटेक किया और किस तरीके से क्या, जो के कविता है, उसने अर्विंद केशिवाल को निदी का थी एपिर कांटेक्ट पे थे अभी तक हमें officially जानकारी नहीं दी गई है कि क्या कवीता और अर्विन केजरिवाल दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की गई है अगर यह पूछताच की गई है तो काफी एहम बात होगी क्योंकि पूरी recording इसकी की जानी थी और जब दोनों को आमने सामने कर पूछताच की जाएगी तो उस दोरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं शायद यही वज़ा है कि के कवीता को लेकर ED एक बार फिर से राउजवनी कोर्ट पहुँची है और कोशिश होगी ED की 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 शायद वो आगे रिमांड को और बढ़ाने की मांग करें आपनी पार्टी और पीज़पी आपने सामने हैं केजरिवाल 28 मार्च तक ED की कस्टेडी में है तो वहीं BRS नेता के कवीता की कस्टेडी आज खत्म हो रही है इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि के कवीता की कोर्ट में पेशी हो रही है दिल्ली एकसाइस पॉलिसी से नियाई खिरासत में भेजने की मांगी है तो ED ने रिमान नहीं मांगी है लेकिन नियाई खिरासत में के कवीता को भेजा जाए यह जरूर ED की तरफ से कहा गया है तो यह पड़ी खबर आपको बता रहे हैं अर्विन केजरिवाल जो 25 मार्च तक ED की कस्टेडी में है उन्हे लेकर सियासी खमासान दिली की सडकों पर देखने को मिल रहा है तो के कवीता का आगे क्या होगा यह आज राउज एविन्यू कोट में उनकी पेशी की बाद सुनवाई की बाद सामने आ जाएगा अतुल बाटिया इस वक्त मेरे सयोगी राउज एविन्यू कोट से हमारे सा पहुंची है और इस्पेशल मजिस्ट्रेट जो पीमले की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया गया और इडी ने यह कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कवीता को यानि कि जो दिल्ली का आपकारी घोटाला है उसमें जो साउथ लोबी को हैट कर रह लेकिन इडी ने कोट के अंदर ये कहा है कि कई लोगों से आमना सामना के कवीता का करवाया गया पहली जब पेशी हुई थी कोट में तो इडी ने साथ दिन का रिमान मांगा था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो इडी ने पांस दिन का रिमान मांगा था जिस उनकी कस्टेडी की जुरूत नहीं है इसलिए उनको जेसी यानिकी नियाईक हिरासत मतलब की जेल भेज दिया जाए तो निश्चित रूप से अब जो अदालत है वो भी जेल भेजेगी लेकिन एहम बाते यहां पर जो कोट में बताई एडी ने कि हमने कई लोगों से आमने सा मुखे मंत्राहरां केजडी वालाँ वो भी 28 मार्च तक एडी के कस्टेडी में है 28 तारिक को जो हराउ स ed कर्झा यहीं म्हां पैश किया गया है और अब वर व जो और यहेगी ब्यानी सिधी जो है उनका पूष्थाज की ज़ूर्त नहीं है इसलिए उनहें अब जेल भीजा जासकर सीधा सीधा मतलब जा जा सकता है कि कवीता से जो भी पूच्टाच की जानी थी वो पूच्टाच लग-भग पूरी हो गई है जितने सवालों के जवाब ईडी जानना चाह रही थी साउथ लॉबी का कनेक्शन क्या है शराब घोटाले से शराब घोटाला कैसे हुआ किसके शारे पर हुआ यह सब कुछ E.D. पता लगा चुकी है और भौजल इसका खुलासा हो सकता है अतुल बिल्कुल प्राचे देखिए जो दस दिन की जो इंटेरोगेशन थी के कविता से वो आप E.D. पूरी कर चुकी है और सबसे एहम बहाँ पर यह कि जब हैदराबाद से गिरफतार के कविता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे पूछताच की गई थी और उसके बाद कि जो आम आदी पार्टी के के नेता थे उन्होंने के कविता को कांटेक किया या के कविता ने जो शराब व्येपारी थे साूथ लोबी के उनके जो दवाब में दिल्ली की आम आदी पार्टी को कांटेक्ट किया यह E.D. investigate पर रही थी तो अब E.D. अब देखते हैं कि इसक पोगो को आपने सामने बेठाकर पूछताच करवाई गई है उसमें केजरिवाल शामिल है या नहीं है, आतुला बनेरे हैं हमारे साथ देखें, अर्विन केजरिवाल को लेकर जो सियासी गहमा गहमी है, वो भी इस मगक दिली में लगातार बड़ी हुई है, केजरिवाल को ल यहां से वो पीम आवास का घिराफ करने के लिए निकलेंगे आप कारकरताओं को रोकने के लिए दिली पुलिस ने पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के बाहर सुरक्षा कड़ी कर दिये दिली पुलिस ने धारा 144 लगा दिये पुलिस ने कई आप कारकरताओं को डिटेन भी किया है पुलिस ने विरोध प्रदर्शन करने पहुँचे पंजाब की मंतरी हरजोट सिंग बैंस को भी हिरासत में ले लिया है वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने भी आपके खिलाफ हला बोल दिया है सैक्डो के तादाप में बीजेपी कारकरता केजरिवाल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते हुए पटेल चौक की तरफ बढ़ रही है बीजेपी केजरिवाल के स्तीफे की मांग कर रही है तो आब आपनी पार्टी और मारतिय जन्रता पार्टी इस वक्त दोनों ही सडकों पर उत्रे हुए है एक तरफ पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां आपके कारकरता जुटे हुए है और यहां से पीयम आवास का घिराफ करने के लिए ये मूव करना चाहते हैं लेकिन इन्हें यहीं पर रोका गया है दिली पुलिस की भारी तैनाती है कई आम आपनी पार्टी के कारकरताओं को डीटेन की किया गया है तो दूसरी तरह बीजेपी के कारकरता भी आसर को पर उतरे है और बीजेपी के कारकरता कह रहे हैं कि अरविंद केजडिवाल जो फिलाल एडी की कस्टेडी में है उन्हें स्तीफा देना चाहिए हाला कि आपको जानकारी दे रहें कि अर्विन केजरिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्तीफा नहीं देंगे वो जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे यापने दो मंत्रियों को दिया भी जा चुका है संदेश दिनी की कोशेश हैं अर्विन केजरिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में है लेकिन उन्हें दिल्ली का ख्याल है तो अर्विन केजरिवाल फिलाल E.D. के सवालों का जवाब दे रही हैं उनकी सवालों का सामना कर रही हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक जानकारी इडिल E.D. जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घोटाले के दौरान जो इसतमाल अर्विन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहां गया ऐसे तमाम सवाल हैं जो अर्विन केजरिवाल से पूछे जा रही है शराब घोटाले में फसी पूर्व सीम केосियार के बीटी के कविता को लेकर इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, E.D. की टीम के कविता को लेकर E.D. की टीम राउजवनी कोट पहुंच चुकी है और आज के कविता E.D. कस्रेटी खतम होने को लेकर अपील की जाएगी E.D. की ओर से रिमान बढ़ाने की मांग की जाएगी और दूसरी तरफ कोशिश होगी के कविता की की उनको जमानत मिल जाए, उनको रहाई मिल जाए बहरवाल E.D. ने के कविता को लेकर अब राउजवनी कोट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं या फिर एक बार फिर से के कविता क्या E.D. के शिकंजे से रिहा हो पाती है या फिर उन्हें रिहाई मिलती है और ये तस्विर आप देख रहे हैं जहाँ पर वो हाथ हिला कर अपनी बात रख रही है यहां पर कुछ वो कहने की कोशिश कर रहे हैं इलेक्टराल बॉंड्स को लेकर या फिर हो सकते है वहां पर जो पत्रकार है वो उनसे सवाल पूछ रहे हो इलेक्टराल बॉंड्स को लेकर लेकिन के कविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन एडी के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ काटिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते है कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जोड़ता है और साथ ही सबसे बड़ी बात ये है कि के कविता के जरीए ही जो पैसा था वो साउथ काटिल के जरीए आमादमी पार्टी तक पहुंचा था जिसका दावा यहां पर किया गया है E.D. की ओर से और दूसरी तरफ अर्विन केश्डी वाल से भी आमने सामने बिठा कर और के कविता की कोशिश होगी की आज उनको राहत मिले लेकिन E.D. ने भी अपनी तयारी पूरी कर रखी है E.D. की ओर से लगातार ये बताया जा रहा है कि किस तरह से के कविता एक जो साउथ काटिल है उसकी एक एहम कड़ी है जिसके जरीए ही जो पैसा है साउथ काटिल क का पैसा है जिने ठेका मिला था दिल्ली में शराब के ठेके मिले थे उस दौरान किस तरह से जो पैसा था वो हमाई साथ अतुल भाटिया भी जुड़ गए है अतुल के कविता को लेकर एडी पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिबान बात ये होगी कि रिमांड आगे एडी मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल एडी की कस्टडी में है 28 माज तक उनकी कस्टडी मिली हुई है पहले साथ दिन का रिमांड एडी को मिला था के कविता का उसके बाद तीन 2 दिन का रिमांड मिला था पी मिलेके केंदर 14 दिन रिमांड जो है वह बीडि ले सकती Chechnya को अभी कोके अदर पहुंचे हैं देखने वाली बात यह होगी कि कि तरीके से आगे प्रोसीज जो कोट के अंदर किस तरीके से ED क्या कहती है क्या सबूत उसके हाथ लागे है क्योंकि 10 दिन की जो इंटेरोगेशन के कविता से हुई है वो अपने आप में काफी एहम होगी साउथ लोभी को जिस तरीके से कविता लीड कर रही थी हेड कर रही थी और उसने जो दिल्ली में आमादी पार्टी की सरकार थी उसकी टॉप लिडर्शिप यानि कि दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केज़िवाल और आपकारी मंतरी मनीश सिसोधिया को टच किया उनको बकाइदा उनसे कॉंटेक्ट किया और किस तरीके से क्या मुखे जो के कविता है उसने केज़िवाल और के कविता दोनों ही इडी के रिमांट पे थे आभी तक हमें ओफिशली जानकारी नहीं दी गई है क्या कविता और अर्विंद केज़िवाल दोनों को आपने सामने बिठाकर पूष्टाच की गई है अगर यह पूष्टाच की गई है तो काफी एहम बात हो कविता को आमने सामने बिठा कर पूछताज की जाएगी तो उस दोरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं शायद यही वज़ा है कि के कविता को लेकर ED एक बार फिर से राउजवनी कोर्ट पहुंची है और कोशिश होगी ED की की शायद वो आगे रिमांड को और पेशी हो रही है दिल्ली एक्साइस पॉलिसी से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतार के कविता को ED की टीम राउज एविन्यू कोर्ट पहुंची है बड़ी बात यह है कि ED ने के कविता की आगे की रिमांड नहीं मांगी है इडी ने राउज एविन्यू कोर् अर्विन केज्रिवाल जो 28 मार्च तक ED की कस्टिडी में है उन्हें लेकर सियासी घमासान दिल्ली की सडकों पर देखने को मिल रहा है तो के कविता का आगे क्या होगा यह आज राउज एविन्यू कोर्ट में उनकी पेशी की बाद सुनवाई की बाद सामने आ जाएगा आ जानकारी मिल रही है के कविता को लेकर कर देखें प्राची अब से कुछ देर पहले ED की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोट में पहुंची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो पीमले की है कावेरी बावेजा उनकी कोट में पेश किया गया और ED ने यह कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कविता को यानि कि जो दिल्ली का आपकारी घोटाला है उसमें जो साउथ लोबी को हेंड कर रही दी के कविता केविता की पूरी इंकारोगेशन जो ह्या वह आप पूरी हो चुकी है कोट कोट में तो एडी ने साथ दिन का रिमान मांगा था दस दिन का रिमान मांगा था साथ दिन का रिमान एडी को मिला था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो एडी ने पास दिन का रिमान मांगा था जिसके बाद तीन दिन का रिमान जो है वो एडी को मिला था तो दस दिन तक लगातार interrogation के कवीता जो कि बियारस नेता है दिल्ली के आपकारी घोटाले में उनसे ED कर चुकी है अब उनको कुछ दिर पहले उनको राउ सवेन्यू कोट में पेश किया गया जहाँ पर ED ने ये कहा कि अब उनको जो के कवीता है उनकी custody की जुरूत नहीं है इसलिए उनको JC यानि की नियाईक हिरासत मतलब की जेल भेज दिया जाए तो निश्चित रूप से अब जो अदालत है वो भी जेल भेजेगी लेकिन एहम बाते यहाँ पर जो कोट में बताई ED ने कि हमने कई लोगों से आमने सामने बिठा कर पूश्टाच की है सबसे एहम यहाँ पर यह होगा प्राची कि जो अब जो डिटेल्स कोट को दी जाएंगी जो कोट को ऑफिशली बताया जाएगा कि क्या क्या चीजे निकल कर सामने आई हैं जो के कविता से पूश्टाच की गई है क्योंकि आपको याद होगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजिवा और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की कस्टेडी जो है वो एडी को मिली थी के कविता की जिसके बाद उन्हें अब राउसवेन्य कोट पे पेश किया गया है और अब एडी नहीं ये कहा है कि उनको आगे जो के कविता है उनसे पूश्टाच की जूरत नहीं है इसलिए उन् किसके इशारे पर हुआ ये सब कुछ एडी पता लगा चुकी है और भोजल इसका खुलासा हो सकता है अतुल तो पहले उनसे घर में उनसे पूश्टाच की गई थी और उसके बाद जो सवाल उनसे पूशे गए उसका जवाब एडी को वो नहीं दे पाई किस तरीके से उन्होंने कॉंटेक्ट किया जो टॉप लिडर्शिप थी दिली में आमादी पार्टी की यानि की दिली के मुखे पार्टी को कॉंटेक्ट किया ये इडी इन्वेस्टिगेट कर रही थी तो अब इडी अब देखते हैं कि इसके उपर क्या ओफिशल स्टेट्मेंट देती है लेकिन अब इडी ने कहा है कि अब उन्हें के कविता की कस्टेडी की जूरत नहीं है उन्हें 14 दिन की नयाई ख केजरिवाल को लेकर जो सियासी घहमा घहमी है वो भी इस वक्त दिली में लगातार बड़ी हुई है केजरिवाल को लेकर दिली में जबर्दस बवाल है अब आपनी पार्टी जहां केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ फिरोध प्रदर्शन कर रही है तो वहीं बीजपी केजरिवाल की खिलाफ प्रोटेस्ट मार्च निकाल रही है आपकी कारकरता पटेल चौक मेट्रो स्टेशन पर जबर्दस थंगामा कर रहे हैं दिली और पंजाब से आपके सैक्डो कारकरता पटेल चौक पहुँचे हैं यहां से वो पीम आवास का घिराफ करने के लिए न जाप के मंतरी हरजोट सिंग बैस को भी हिरासत में ले लिया है वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने भी आपके खिलाफ हला बोल दिया है सैक्डो के दादाप में बीजेपी कारकरता केजरिवाल के खिलाफ विरोध प्रोटेशन करते हुए पटेल चौक की तरफ बढ़ रही हैं बीजेपी केजरिवाल के स्तीफे की मांग कर रही है तो आब आपनी पार्टी और मार्तिय जनरता पार्टी इस वक्त दोनों ही सडकों पर उत्रे हुए हैं एक तरफ पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां आपके कारकरता जुटे हुए हैं और यहां से पीम आवास का घिराफ करने के लिए ये मूव करना चाहते हैं लेकिन इन्हें यहीं पर रोका गया है दिलि पुलिस की भारी तैनाती है कई आमादने पार्टी के कारकरतां को डिटेन कई किया गया है तो दूसरी तरह बीजेपी के कारकरता भी आसरकों पर और बीजेपी की कारेकरता कह रहे हैं कि अरविंद केजडिवाल जो पिला लीडी की कस्टेडी में हैं उन्हें स्तीफा देना चाहिए हाला कि आपको जानकारी दे रहें कि अरुविंद केजरिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्तीफा नहीं देंगे, वो जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे और एक के बाद एक दो आडर अरविन केजरिवाल की तरफ से अपने दो मंत्रियों को दिया भी जा चुका है संदेश देने की कोश़श है अरविन केजरिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में है लेकिन उन्हें दिल्ली का खयाल है तो अरविन केजरिवाल फिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रहे हैं उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक जानकारी इडिल एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घुटाले के दौरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहां गया ऐसे तमाम सवाल है जो अर्विन केजरिवाल से पूछे जा रही है। बहरवाल एडी ने के कविता को लेकर अब राहुजवनी कोर्ट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटाइक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरा आमादवी पार्टी के वे जो कारे करता है सडकों पर उतरे है लेकिन आज एहम मुद्दा रहेगा कि क्या के कविता को आगे की रिमांड मिलती है या फिर एक बार फिर से के कविता क्या एडी के शिकंजे से रिया हो पाती है या फिर उन्हें रियाई मिलती है और यह तस्विर आप देख रहे हैं जहां पर वो हाथ हिला कर अपनी बा रिकार है वो उनसे सवाल पूछ रहे हो इलेक्ट्रोल बॉंड्स को लेकर लेकिन के कविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन एडी के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते कुनवा है वो के कव के कविता की कोशिश होगी की आज उनको रहत मिलें लेकिन एडी ने भी अपनी तैयारी पूरी कर रखी है ईडी की ओर से लगातार ये बताया जा रहा है कि किस तरह से के कविता जो साउथ कारटिल है उसकी एक एहम कडी है जिसके जरिये ही जो पैसा है साउथ कार्टिल का पैसा है जिने ठेका मिला था दिल्ली में शराब के ठेके मिले थे उस दौरान किस तरह से जो पैसा था वो हमाई साथ अतुल भाटिया भी जुड़ गए है अतुल के कविता को लेकर एडी पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिबांड बात यह होगी कि रिमांड आगे इडी मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल इडी की कस्टड़ी में है 28 माज तक उनकी कस्टड़ी मिली हुई है पहले साथ दिन का रिमांड इडी को मिला था के कविता का उसके बाद पहुंचे है देखने वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसेज जो कोट के अंदर किस तरीके से इडी क्या कहती है क्या सबूत उसके हात लगे है क्योंकि 10 दिन की जो इंटरोगेशन के कविता से हुई है वो अपने आप में काफी एहम होगी साउथ लोभी को ज T mostra ऑन को बकायदा उनसे कॉंटेक्ट किया तरह से क्या कवीता है उसने अर्विंत के जिल्वाल को कॉंटेक्ट किया था अभी तक हमें officially जानकारी नहीं दी गई है कि क्या कविता और अर्विन केजरिवाल दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की गई है अगर ये पूछताच की गई है तो काफी एहम बात होगी क्योंकि पूरी recording इसकी की जानी थी और जब दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी तो उससे कई ऐसे सवाल जिसके जवाब एडी जानना चाहती है वो एडी को मिल सकते है तो महराल थोड़ा और इंतजार करना होगा अतुल लेकिन ये बात तो बिल्कुल सही है कि जिस वक्त अरविन केजरिवाल और साथी साथ की कविता को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी तो उस दौरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते है शायद यही वज़ा है कि के कविता को लेकर एडी एक बार फिर से राउजविनी कोर्ट पहुँची है और कोशिश होगी एडी की कि शायद वो आगे रिमांट को और बढ़ाने की मांग करें आगे की रिमांड नहीं मांगी है एडी ने राउज एविन्यू कोर्ट में के कविता को नियाई खिरासत में भेजने की मांग की है तो एडी ने रिमांड नहीं मांगी है लेकिन नियाई खिरासत में के कविता को भेजा जाए यह जरूर एडी की तरफ से कहा गया है तो यह आज राउज एविन्यू कोर्ट में उनकी पेशी के बाद सुनवाई के बाद सामने आ जाएगा अतुल भाटिया इस वक्त मेरे सायोगी राउज एविन्यू कोर्ट से हमारे साथ जुड़ गए हैं अतुल क्या जानकारी मिल रही है के कविता को लेकर प्राची अब से कुछ देर पहले एडी की टीम के कविता को लेकर यहां पर कोर्ट में पहुंची है और स्पेशल मजिस्ट्रेट जो PMLA की है कावेरी बावेजा उनकी कोर्ट में पेश किया गया और एडी ने ये कहा कि अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कविता को यानि कि जो दिल्ली का आपकारी घोटाला है उसमें जो साउथ लोबी को हैट कर रही दी के कविता के कविता की पूरी इंटरोगेशन जो है वो अब पूरी हो चुकी है कोट में इडी ने ये बताया कि हमने कई लोगों के आमने सामने बिठा कर के कविता से पूश्टाच की है क्या इसमें अधिली के मुखे मंत्री अर्विंद केजिवल का नाम है ये अभी हमें क्रॉस चेक करना होगा लेकिन इडी ने कोट के अंदर ये कहा है कि कई लोगों से आमना सामना के कविता का करवाया गया पहले जब पेषी हुई थी कोट में तो इडी ने 7 दिन का रिमाН शैली को मिला था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो इडी ने 5 तो दस दिन का रिमांड मांगा था जिसके बाद तीन दिन का रिमांड जो है वो एडी को मिला था तो दस दिन तक लगातार इंटरोगेशन के कवीता जो कि बियारस नेता है दिल्ली के आपकारी घोटाले में उनसे एडी कर चुकी है अब उनको से खुछ दिर पहले उनको राउस वेन्यू कोर्ट में पेश किया गया जहाँ पर एडी ने कि हमने कई लोगों से आमने सामने बिठा कर पूश्टाच की ह सबसे एहम यहाँ पर यह होगा प्राची कि जो अब जो डिटेल्स कोर्ट को दी जाएंगी जो कोर्ट को अफिशली बताया जाएगा कि क्या क्या चीजे निकल कर सामने आई हैं जो के कवीता से पूश्टाच की गई है क्योंकि आपको याद होगा कि जो दिल्ली के मुख्य समत्य अर्विन केजिवाल है उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की कस्टेडी जो है वो एडी को मिली थी के कवीता की जिसके बाद उन्हें अब राउसवेन्य कोर्ट पे पेश किया गया है और अब एडी नहीं ये कहा है कि उनको आगे जो के कवीता है उनस हुआ ये सब कुछ एडी पता लगा चुकी है और भौजल इसका खुलासा हो सकता है अतुल तो पहले उनसे घर में उनसे पूछताच की गई थी और उसके बाद जो सवाल उनसे पूछे गए उसका जवाब एडी को वो नहीं दे पाई किस तरीके से उन्होंने कॉंटेक्ट किया जो टॉप लिडर्शिप थी दिली में आमाधी पार्टी की यानि की दिली के मुखे मं पार्टी को कॉंटेक्ट किया ये इडी इन्वेस्टिगेट कर रही थी तो अब इडी अब देखते हैं कि इसके उपर क्या ओफिशल स्टेट्मेंट देती है लेकिन अब इडी ने कहा है कि अब उन्हें के कविता की कस्टेडी की जूरत नहीं है उन्हें 14 दिन की नयाई ख केजरिवाल को लेकर जो सियासी घहमा घहमी है वो भी इसमक दिली में लगातार बड़ी हुई है केजरिवाल को लेकर दिली में जबरदस बवाल है अब आपनी पार्टी जहां केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ फिरोध प्रदोर्शन कर रही है तो वहीं बीजपी भी क इजरिवाल की खिलाफ प्रोटेस्ट मार्च निकाल रही है। वो भी हिरासत में ले लिया है। लेकिन इन्हें यहीं पर रोका गया है। दिली पुलिस की भारी तैनाती है। कई आम आपने पार्टी के कारकरताओं को डीटेन की किया गया है। तो दूसरी तरह बीजेपी के कारकरता भी आसरकों पर उतरे है। और बीजेपी की कारेकरता कह रहे हैं कि अरविंद केजडिवाल जो पिला लीडी की कस्टेडी में हैं उन्हें स्तीफा देना चाहिए हाला कि आपको जानकारी दे रहें कि अरविंद केजडिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्तीफा नहीं देंगे वो जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे और एक के बाद एक दो ओर्डर अर्विन केजरिवाल की तरफ से अपने दो मंत्रियों को दिया भी जा चुका है संदेश देने की कोशिश है रुइन केज रिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में है लेकिन उन्हें दिल्ली का खयाल है तो अर्विन केज रिवाल फिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रही है उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक एक जानकारी इडिल एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घुटाले के दौरान जो इस्तमाल अर्विन केजरिवाल फोन कर रहे थे वो फोन कहां गया ऐसे तमाम सवाल है जो अर्विन केजरिवाल से पूछे जा रही है। बहरवाल ईडी ने के कविता को लेकर अब राहुजवनी कोर्ट पहुंची जिसकी तस्विरें आप देख रहे हैं इस बीच बीजेपी की ओर से लगातार अटाक किया जा रहा है आमादवी पार्टी पर दूसरे रव आमादवी पार्टी के वेज़ो कारे करता है सडकों पर देख से लिकर मुटरे हैं लेकिन आज एहम मुद्दा रहेगा कि क्या के कविता को आगे की रिमार्ट मिलती है या फिर एक बार किंप फिर से के कविता के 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 शिकंज से रिहा हो पाती है या फिर उन्हें Empire ृहाई और यह तस्वीर आप देख रहे हैं जहांपर वो हाथ हिला कर अपनी बात रख रही है। और साथ ही सबसे बड़ी बात यह है कि के कविता के जरीए ही जो पैसा था वो साउथ काटिल के जरीए आमादमी पार्टी तक पहुंचा था जिसका दावा यहां पर किया गया है एडी की ओर से और दूसरी तरफ अर्विन केश्डी वाल से भी आमने सामने बिठाकर पुछता जो मौका रहेगा बहुत एहम रहेगा के कविता के साथ और के कविता की कोशिश होगी कि आज उनको राहत मिले लेकिन एडी ने भी अपनी तैयारी पूरी कर रखी है एडी की ओर से लगातार यह बताया जा रहा है कि किस तरह से के कविता एक जो साउथ काटिल है उसकी एक अतुल भाटिया भी जुडगे हैं अतुल के कविता को लेकर ED पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखें राहत तो अभी के कविता को अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुंची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात ये होगी कि रिमांड आगे ED मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुखे मंतरी अरविंद केजरिवाल ED की कस्टडी में है 28 मार्च तक उनकी कस्टडी मिली हुई है पहले 7 दिन का रिमांड ED को मिला था के कविता का उसके पाद 3 दिन का रिमांट मिला था और PMLA के केस के अंदर 14 दिन का रिमांट जो है वो एडि ले सकती है तो अभी कोट रूम के अंदर पहुचे हैं देखरे वाली बात यह होगी कि किस तरीके से आगे प्रोसिस जो कोट के अंदर किस तरीके से इडि क्या कहती है क्या सबू केजरिवाल और आभकारी मंतरी मनीष सिसोधिया को टच किया उनको विकाइदा उन européन केजरिवाल को इस तरीकी से त्याEl कर रही थी एक में इंप उन्भ्रटिंट बात यहां पर यह भी थी कि जो अर्विन केजरिवाल और केजरिवाल दोनों ही ED के रिमांट पे थे, आभी तक हमें officially जानकारी नहीं दी गई है, कि क्या कविता और अर्विन केजरिवाल दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की गई है, अगर ये पूछताच की गई है, तो काफी एहम बात होगी, क्योंकि पूरी recording इसकी की जानी थी, और जब दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी, तो उससे कई ऐसे सवाल जिसके जवाब ED जानना चाहती है, वो ED को मिल सकते है, तो मेराल थोड़ा और इंतजार करना होगा अतुल, लेकिन ये बात तो बिलकुल सही है, कि जिस वक्त अर्विन केजरिवाल और साथी साथ की कविता को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी, तो उस दोरान कई सारे जो सवाल है उसके जवाब मिल सकते हैं, शायद यही वज़ा है कि के कविता को लेकर ED एक बार फिर से राउजवनी कोर्ट पहुँची है, और कोशिश होगी ED की की कि शायद वो गिरफतार के कविता को ED की टीम राउज एविन्यू कोर्ट लेकर पहुँची है, बड़ी बात यह है कि ED ने के कविता की आगे की रिमांड नहीं मांगी है, इडी ने राउज एविन्यू कोर्ट में के कविता को नियाई खिरासत में भेजने की मांगी है, तो ED ने दिल्ली की सड़कों पर देखने को मिल रहा है तो के कविता का आगे क्या होगा ये आज राउज एविन्यू कोर्ट में उनकी पेशी के बाद सुनवाई के बाद सामने आ जाएगा अतुल बाटिया इस वक्त मेरे सईयोगी राउज एविन्यू कोर्ट से हमारे साथ जुड़ अब उनको आगे रिमान नहीं चाहिए के कविता को यानि कि दिल्ली का आपकारी घोटाला है उसमें जो साउथ लोभी को हैट कर रही दी के कविता की पूरी इंटरोगेशन इंटरोगेशन जो है वह अब पूरी हो चुकी है कोट में इडी ने ये बताया कि हमने कई लोगो हुई थी कोट में तो इडी ने साथ दिन का रिमान मांगा था दस दिन का रिमान मांगा था साथ दिन का रिमान इडी को मिला था उसके बाद जब दूसरी पेशी हुई थी तो इडी ने पास दिन का रिमान मांगा था जिसके बाद तीन दिन का रिमान जो है वो इडी को मिल है इसलिए उनको जेसी यानिकी नियाई खिरासत मतलब की जेल भेज दिया जाए तो निश्चित रूप से अब जो अदालत है वो भी जेल भेजेगी लेकिन एहम बाते यहां पर जो कोट में बताई की गई है क्योंकि आपको याद होगा कि जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजनिवाल है वह भी 28 मार्श तक एडी के कस्टेडी में है 28 तारिक को उनको जो है वह जो राउसवेन्य कोट है उसमें पेश किया जाना है तो एडी की कोशिश यहीं रहेगी कि आगे भी जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजनिवाल है उनका रिमांड और लिया जाए तो अभी तक 10 दिन की कस्टेडी जो है वह एडी को मिली थी के कविता की जिसके बाद उन्हें अब राउसवेन्य कोट पेश किया गया है और अब एडी नहीं यह कहा है कि उनको आगे जो क कविता है उनसे पूछताच की जूर्त नहीं है इसलिए उन्हें अब जेल भीजा जा सकता है कि के कविता से जो भी पूछताच की जानी थी वो पूछताच लगभख पूरी हो गई है जितने भी सवालों के जवाब एडी जानना चाह रही थी साउथ लॉबई का कनेक्शन क या है शराब गोटाले से शराब गोटाला कैसे हुआ किसके शारे पर हुआ यह सब कुछ एडी पता लगा चुकी है और भॉजल इसका खुलासा हो सकता है अतुल बिल्कुर प्राचे देखिए जो दस दिन की जो इंटरोगेशन थी के कवीता से वो अब इडी पूरी कर चुकी है और सबसे एहम बहाँ पर यह कि जब हैदराबाद से गिरफतार के कवीता को किया गया था तो पहले उनसे घर में उनसे पूछताच की गई थी और उसके बाद मनीज सिसोधिय तो अब देखते हैं कि इसके बाद क्या ओफिशल स्टेट्मेंट देती है लेकिन अब उन्हें के कवीता के किलित हमानी 14 दिन के नई खेरा से यानि की जेल भीज दिया है आपके कारेकरता, पटेल चौक, मेट्रो स्टेशन पर जबर्दस थंगामा कर रहे हैं दिल्ली और पंजाब से आपके सैक्डो कारेकरता पटेल चौक पहूंचे हैं यहां से वो पियम आवाज का घिराफ करने के लिए निकलेंगे आप कारकरताओं को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के बाहर सुरक्षा कड़ी कर दिये दिल्ली पुलिस ने धारा 144 लगा दिये पुलिस ने कई आप कारकरताओं को डिटेन भी किया है पुलिस ने विरोध प्रदर्शन करने पहुचे पंजाब के मंतरी हरजोज सिंग बैस को भी हिरासत में ले लिया है वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने भी आपके खिलाफ हला बोल दिया है सैक्डो के दादाप में बीजेपी कारेकरता केजरीवाल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते हुए पटेल चौक की तरफ बढ़ रही है बीजेपी केजरीवाल के स्तीफे की मांग कर रही है तो आब आपनी पार्टी और मारतिय जन्रता पार्टी इस वक्त दोनों ही सडकों पर उत्रे हुए है एक तरफ पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां आपके कारेकरता जुटे हुए है और यहां से पीम आवास का घिराफ करने के लिए ये मूव करना चाहते हैं लेकिन इन्हें यहीं पर रोका गया है दिली पुलिस की भारी तैनाती है कई आपने पार्टी के कारेकरताओं को डीटेन की किया गया है तो दूसरी तरह बीजेपी के कारेकरता भी आसरतों पर उतरे है और बीजेपी के कारेकरता कह रहे हैं कि अरविंद केजडिवाल जो पिला लीडी की कस्टेडी में है उन्हें स्तीफा देना चाहिए हाला कि आपको जानकारी दे रहें कि अर्विन केजरिवाल और उनकी पार्टी ने साफ इंकार कर दिया है कि वो स्तीफा नहीं देंगे वो जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे और एक के बाद एक दो ओरडर अरुण केजरिवाल की तरफ से अपने दो मंत्रियों को दिया भी जा चुका है संदेश दिने की कोशिश है अरुण केजरिवाल की तरफ से कि बेशक वो जेल में है लेकिन उन्हें दिल्ली का खयाल है तो अरविन केजरीवाल फिलाल एडी के सवालों का जवाब दे रही है उनकी सवालों का सामना कर रहे हैं उनसे शराब घोटाले से जुड़ी हुई एक जानकारी इडिल एडी जो है वो पता लगाना चाहती है शराब घोटाले के दोरान जो इस्तमाल अरविन केजरिवाल फोन कर रहे थे और आज के कविता एडी कस्रेटी खतम होने को लेकर अपील की जाएगी एडी की ओर से रिमांड बढ़ाने की मांग की जाएगी और दूसरी तरफ कोशिश होगी के कविता की कि उनको जमानत मिल जाए उनको रहाई मिल जाए बहरवाल एडी ने के कविता को लेकर अब राहु कविता को आगे की रिमार्ड मिलती है या फिर एक बार फिर से के कविता क्या EDK शिकंजे से रिहा हो पाती है या फिर उन्हें रिहाई मिलती है और यह तस्वीर आप देख रहे हैं जहां पर वो हाथ हिला कर अपनी बात रख रही है यहाँ पर कुछ वो कहने की कोशिश कर रहे है इलेक्टरॉल बॉंड्स को लेकर या फिर हो सकते है वहाँ पर जो पत्रिकार हैं वो उनसे सवाल पूछरे हो इलेक्टरोल बॉंड्स को लेकर लेकिन के कविता लगातार ये बताने की कोशिश कर रही है कि वो बेगुना है लेकिन E.D. के पास जो सबूत मिले है उसमें साउथ कार्टिल का जो पूरा का पूरा आप कह सकते कुनवा है वो के कविता के ओर से ही जुड़ता है और साथ ही बहुत एहम रहेगा के कविता के साथ और के कविता की कोशिश होगी कि आज उनको राहत मिले लेकिन E.D. ने भी अपनी तयारी पूरी कर रखी है E.D. की ओर से लगातार ये बताया जा रहा है कि किस तरह से के कविता जो साउथ कार्टिल है उसकी एक एहम कड़ी है जिसके जरिये ही जो पैसा है साउथ कार्टिल का पैसा है जिने ठेका मिला था दिल्ली में शराब के ठेके मिले थे उस दौरान किस तरह से जो पैसा था व अतुल के कविता को लेकर एडी पहुंची है इस वक्त राउजवनियों कोट क्या लगता है क्या आगे रिमांड बढ़ेगी या फिर के कविता को राहत मिल सकती है देखे राहत तो अभी के कविता का अमित नहीं मिलती दिख रही है क्योंकि जिस तरीके से कोट रूम में अभी वो पहुंची है सुनवाई अभी शुरू होगी देखने वाली बात यह होगी कि रिमांड आगे एडी मांगती है नहीं मांगती क्योंकि अभी दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल एडी की कस्टड़ी में है पहले साथ दिन का रिमांड एडी को मिला था क्योंकि यह क्योंकि दस दिन की इंटरोगेशन की कविता से हुई है वो अपने आप में काफी एहम होगी साउथ लोबी को जिस तरीके से कवीता लीड कर रही थी हेड कर रही थी और उसने जो दिल्ली में आमाधी पार्टी की सरकार थी उसकी टॉप लिडर्शिप यानि कि दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विन केज़िवाल और आपकारी मंतरी मनी सिसोद्य को टच किया उनको बकाइदा उन से कॉंटेक्ट किया और किस तरीके से क्या जो कवीता है उस ने अर्विन केज़िवाल को कॉंटेक्ट किया था या फिर कान्टेक्ट दिल्ली में आमाधी पार्टी की सरकार की तरफ से यानि कि टॉप जो लीडर्शिप आउसकी कविता को जो है कॉंटर्क किया गया था इसकी इंवेस्टिकेशन अभी कर रही थी एक इंपॉटेंट बात यहां पर यह भी थी कि जो अर्विन के जिवाल और के कविता दोनों ही एडी के रिमांट पर थे अभी तक हमें ऑफिशली जानकारी नहीं दी गई है कि क्या कविता और अर्विन केजरिवाल दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की गई है अगर यह पूछताच की गई है तो काफी एहम बात होगी क्योंकि पूरी रिकॉर्डिंग इसकी की जानी थी और जब दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछताच की जाएगी तो उससे कई ऐस जिसके जवाब एडी जानना चाहती है वो एडी को मिल सकते हैं। जिसके जवाब एडी को मिल सकते हैं। कैसे जेल से धड़ा-धड अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं। इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये। दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये। और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉर्जरी है, ये चिठियां जाली है, ये दिल्ली बे बैठकर यहीं बाहर बैठकर चिठियां निकाली जा रहे हैं। और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है। और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के उपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं, उनकी उपर कारवाई होनी चाहिए। मनिंदर सिर्सा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखी है और उन्हें एडी को भी चिठी लिखी है। तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है। देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी। उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें यह कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के व जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके ओपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन एडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है इडी ने अपनी जो जेसी के एप्लिकेशन के कविता के खलाब उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाज कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाज करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमिका की लगातार जाज कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नश्ट कर सकती हैं और मोजूदा जाच को प्रभावीत कर सकती हैं और एक ED jaar इंपोर्टेंट यहां लिखी है सोअरव कि आर्थिक अपरात की जाच सामान्य अपराद की जांच से जादा कटिन है क्योंकि आर्तिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जांच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आमादी पार्टी के नेताओं को दिये गए 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो E.D. जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे है ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन केज़िवाल जो E.D. के कस्टडी में है ये बहुत ही साधन संपन लोग है और ये जिनकी जाच करना बहुत ही बढ़ी ख़बर आपने बता दी कि इनकी जमानत की अर्जी भी खारेच हो गई है तो मैंने खुद ये कोश्चन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था वो जय तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर ये आरोप लगाए गए है जो एरेस्टिम की गई है वो इलीगल है वो इसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं ये कोश्चन मैंने उनसे के कविता से पूचा था कि क्या आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन अब जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूच्टाच की गई ये एडी ने कोट के अंदर भी का कि अर्विंद केजडिवाल को आपने सामने बिठाकर पूच्टाच की गई ये अभी ऑफिशली डिकलेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोट में बताया गया और नहीं एडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए स्वरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विंद केजडिवाल और के कविटा का आमना साफ होगा आतल बहुत शुक्रिया आपका पूरे अप्डेट के लिए के कविटा की जमानात की अर्जी खारिश के कविटा को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाव बनेंगी या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 एडी ने रिमान नहीं मांगी है या जब एडी जब बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में आपका राउल माजन जी हमारे साथ है राउल ओगावत स्वागत है समीर चौकांकर जी बी स्टुडियो में आपका बहुत स्वागत है सर पहले जब एड़ा सी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशन रिमान जनी जेल में अब के कविता अब उनसे पूछ ताammar को के 28 तारिक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगे गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे शा खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि भई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप K कविता की गिरफ्तारी क्यों हो रही है कि वह उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिली सरकार पर ये नीति और नीति के जरिए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किसने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बातचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा कि क्या वो कह रहें कि फोन ही गायब है क्या ED के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीजे हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद अब से ऐसा ही ब्योनी शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे ने पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गए हैं कई फोन टूट गए थे फोन बदल गए थे और फोन जो है या एलेक्ट्रॉनिक एविडेंस जो भी गैजट्स हैं वो बहुत कब बात हुई है वो दो नमबर को ट्रेस किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहा कहा हुआ ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारीां जो है अलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आपकी अगर पन जाया है जो इसका के जरिवादी बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वो जो है एविडेंस के तोर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अर्विन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बा अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीजे भी तो जाँच का दायरे में आ जाएंगी कि यसा क्या हूआ है कि यस पैसा आया है यही कारण है कि अर्विन केज़िवाल जब उनकी बात आईगी तो एडी दूवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एव होते हैं तो चलिए अपराधियों करने वाले शातिर अपराधियों जैसे बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 4455661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहां है अब ये मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को ये समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार-बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं लेकिन अगर ये प्रोसीड ऑफ क्राइम हमको ढूड़ना है हमको पूरी चेन है वो हमको पता लगानी है तो आम आद्मी पार्टी तो फिर कहेंगी कि हम तो शुरुआत से कह रहे हैं आपको पता ही नहीं कौन सा पैसा कहां का पैसा कहां गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव अग्राइबर की अग्राइब करेंटि कि यह पूरा केसी खुल खता मी हो गया पिर समझ लिए कि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने 100 करोड रुपए दिये दिली के दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया यह कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया यह एडी का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है उनको बनाने में काम्याब हो जाती है एडी तो फिर तो यह केस ब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित है मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक कि उनके कल जाकर कि क्या होता है यह कहना बड़ा मुश् ये जिक्र कर रहे थे कि गुवा के 15 जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लगएगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूबर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड जो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई द्वारा है ने और दूसरी दूसरी बात यदि वो एप्रूबर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजे परते खुल कर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट प्रवस्था जो है वो तिहाड़ी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि क के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजय नायर पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गई अर्विन के जरिवारों के कविता की बात हुई हां सबसे ब परिछ प्रमार्ज के गिरफ्तारी का खत्म होता है, period उनको गिरफ्तार कर लिया रहता है. तरह आप जो बात करें मैं बिल्कुल सहम होता हूँ, मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अप्रूवर बनेगी. अब भी अब दो ही तो अगर आपी देखे तो दो ही तो मुख्य आपी हैं, अर्विन केजरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये, दूसरे ने पॉलिसी बनाई? नहीं, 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 पैसा कहा से चला? थिए ठीक बाई, पैसा चला साउट से, आया आम आद्मी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमका थी, उसमें मनिष शुदिया भी है, ये भी है, तो मैं तो फ्यारा, उनसे उपर आपके जिरिवार होगा, न कोई जो बात हम लोग कर रहे है, अब देखे, कभी भी आपने, मुझे तो याद नहीं, बाकी लोग मुझसे ज़्यादा जानकारें बताएंगे, कोई ऐसा कोई केस हो, और ऐसा कोई कॉम्लिकेटेड केस हो, उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता है, खासकर कोई पॉल पॉलिटिकल लॉंडरिंग केस, और मुझे फसाया जा रहा है, यह मामला नहीं है, पॉलिटिकल लॉंडरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है, आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अर्विद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है, के कविता सबका ये मानना है, कि के कविता सुत्रधार हैं इसके, लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इसे इनका, क्योंकि देखे इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं, बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इसे मत स्विकार करिये, बाकि हम लोग कोट में देखने ह हैं, अगर कुछ गलत किया है, माननेघे तो राजनीती खतम, असलिकी अपनीहीं और बेर बाकkę ऌप लोग के लोग ऑरोप, समीर जी. देखे के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा एडी के लिए प्रूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महिंदरू बन चुका है देखे पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता और हव हवाला के पैसा हवा में उड़ती ही पूंजी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाद नहीं रहता वो सिवेक परची पैसा चलता है एडी को यह प्रूव करने के लिए कि हैधराबास से पैसा चला और यह मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने से गो हो जाता है तो अगर गोवा के जो मिद्वार आपके रहेंगार वो यह कहते ही कि हमें पैसा मिला है तो उन्हें यह प्रूव करना बहुत मिश्किल होगा है यह पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस पता नहीं चलेगा लेकिन पैसा खर्च होआ होगा तो पता चलेगा ना खर्च होगा लेकिन यह एडिक को इसक पैसा हावाला से आया ता कविड़ा कह सकते हैं समीर मेंदरों ने कह दिया और सरकारी गवाव बन चुके उन्होंने का मेरे एक करोड रूपया दिया है अभी पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है अब आधी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया उसने कह दिया अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अप्रूवल बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूव बन जाता है तो कई बार कोट में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वह यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट कि जाए कि 12% बच्छ देंगे तो रेवन्यू का काम है ना कि रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन है कि प्रोसीड ओफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो ने सही होगी कह रहे थे कि देखिए अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को जरूरी है तो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां बोला यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां हो पैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे कि चाहिए बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जिगा जुए में किसी और काम में औ और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो लेकिन साबित होगा नहीं यह जो सा CBI corruption के cases में पकड़ती है तो जान बूच के कोशिष करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए रिशवत लेते हुए रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर marking की जाती है उन नोटों पर जोके रिशवत की तोर पे दिये जा रहे होते हैं तो इसलि जब आपका intention दिखरा है, policy से सरकार की बजाए license लेने वाले को लाफ दिखरा है, जहां दुकान नहीं होनी चाहिए, वहां दुकान हो गई, यानि हवा में दुकान हो गई, अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती है, कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई, अब वो गड़बर इन्वाल रहता है, तो किसके किसके घर पर रूटिंग होती है, उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं, मनी सिसोधिया सीधे सीधे उस policy को बनाते हैं, और उस सब के ऊपर, जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है, आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं, विजे नाय उससे जब बात करके कहते हैं, अर्विन केजरिवाल, कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे बियाफ़ पर आप कोई भी monetary gain भी चाहिए, तो उन ले सकता है, तो ये सब क्या, मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता, circumstantial evidence कहलाएगा, क्या है सब? अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है ED, तो सभाविक है कि उसमें अर्विन केजरिवाल प्रूप है? इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया, लेकिन सौरब भार्दबाद जो की शिक्षा मंतरी भी हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है, और मुझे अर्विन केजरिवाल जी निये कहा है, कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दि चिंता होती लेकिन इस बग भी जेल में भी आईडी की कस्टेडी में भी अर्विन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है। पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए। यह सवाल इसलिए क्योंकि एडी ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राउज जबिनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा लेहाजा अब एडी को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकिलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती ED अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार ये बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन ED ने जो आध JC के एप्लिकेशन कोड के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है ED ने अपनी जो JC के एप्लिकेशन के कविता के खलाफ उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में ED जो आरोपी की भूमिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नश्ट कर सकती है और मोजूदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडिन इंपोर्टेंट लाइन यहां लिख्ये ए सौरव कि आर्थिक अपराथ की जाँच सामान्य अपराथ की जाँच से जादा कटिन है क्योंकि आर्थिक अपराथ करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली हैं। कि समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बेहद शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो क प्रभावशाली लोग है ये जो सीएम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाज कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केज़िवाल जो एडिके कस्टडी में है ये बहुत ही साधन संपन्न लोग है और ये जाज करना बहुत एक तो ये बड़ी ख़बर आपने आज जब के कवीता कोट रूम के अंदर पहुच रही तो मैंने खुद ये कोशन के कवीता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जैतलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर ये आरोप लगाए गया है जो एरेस्टिन की कष्टरी में क कवीता हार रही है और लोगों के आंमने सामने बिठाकर उंसे पूचाच की गई ये एडी ने कोट के अंदर भी का किạt अर्विंद केजरीवाल में नहीं किया गया है नहीं बताया गया ना सो कूट में बताया गया और ना ही एडी ने ओपिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए स्वरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विन केज़वाल और के कविता का आमना सब्सक्राइब आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानात की अरजी खारज के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाव बने अब देखना होगा के कविता कर सरकारी गवाव बनती है तो मतलब अर्विन के जिरिवाल को लेते हैं बहुत बुरी ख़बर होगी के आज की कहानी कुर्सी के मेहमानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर्श परदन तिरपाठी जी स्टूडियो में स्वागत है के जिरिवाल के 28 तारिक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फरदर कस्टडी मांगे जैसा के कविता के के इसमें दो बार कस्टडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केज्रिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा केकविता की जब गिरफतारी हुई थी तब ही ये कहा गया था कि बही इसका मतलब कुछ प्रमाळ पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप केकविता की गिरफतारी क्यों हो रही है केगविता की गिरफतारी इसलिए हो रही कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेंदिन हुआ उसका लेगन मूल कॉन है? मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बातचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा कि वो कह रहें कि फोन ही गायब है क्या एडी के पास वो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद एडी की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद ये खबर जो भाब बैसे आई है वो ये क रजेट्स हैं वो बहुत महत्पूर निस्सा है इस पूरी तफ्टीश करावजी इस पेसा जो है कहां से कहां गया या फिर ये पता चलता है कि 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 एक्सेंज हुए किस ने किससे बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार बात हुई है और नंबर का मेल किया जा जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है electronic evidence के तौर पर जो है सामने अभीता अगर बन जाएं प्रूबर तो इसका केजरी वाज़ी के लिए अभी देखिए यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वह जरूई नहीं है कि फोन अपने लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नो उन्हों ने एक बयान दिया कि उन्होंने दो Hundra14 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने आपको पैसा दिया अब यह कितना सुह है या बलत लेकिन यह इस सारी तो जांच के दाइरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान इन चीजों को उनसे पूछ संथ यह इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं कि जैसे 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 पूलिस फोड़ा एडवांस फोती जाती है वीसे अपराधी भी एडवांस होते है तो चलिए अपराधीयों का समझ आ है यह भष्टा चार करने वाले वह शातिर ही काम करते हैं कि पहले हम कोई आपराद होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीज़ें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि सब्सक्राइब के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी है वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बह कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जाश कर रहे हैं उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बाते आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए ये जो है ये बड़े कॉम्प्लि यह कि क्या K कविता अप्रूवर बने घेगा अब आप K कविता कि भूमिका प्रूवर बनती नो फिर तो यह पूरा केसी खटाम ही हो गया फिर समझ लिए क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने सौ करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया यह कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये ED का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामियाब हो जाती है ED तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ गार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोफ है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जय तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर कि क्या होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दिन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स ऑप क्राइम और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लएगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और यह उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट जो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई द्वराए नहीं है और दूसरी बात दूसरी बात यदि वो अप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीज़ें परते खुल करके बाह सब्सक्राइब करें सारोथ, हैं सबसे बडी बात यह चल रहा था कि के कविता को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया है? और वह सप्रीम कोट का उनके जो पैसला उनको घुमार्टै का उनको गेप्रतार नहीं कराभायार swoje सब्सक्राइब करते हैं, मुझे तो नहीं लगता कि कविता के कविता अपरूवर बनेंगी अगर आरोपी देखें तो दो यूत बकॉल एडी दो यूत मुख्या रोपी हैं अर्विन केजरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई पैसा कहां से चला? पैसा चला साउट से, आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमका थी, उसमें मनिश शिशोदिया भी है ये भी है, सारे लोग एडी ने क्या दिया ये मुख्य साधिश करता है वो सही बात है, वो सही बात है कभी भी आपने, मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझे जानकारें बताएंगे, कोई ऐसा कोई केस हो, उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता और खासकर कोई पलिटेशन वो कभी अप्रोवर नहीं बनता है, कभी सरकारी कभी एडविट नहीं करेगा कि हां मैंने ये किया था, और मैं सरकारी कभाप बन गया हूँ, मैं बाकी बात ही जोग आपको बता देगा है तो ये कभी अगी बात सुने देता हूँ पर आता हूँ तो क्ये कविता कह रही है मैंने कुछ किया नहीं है ये फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया चाहरा है ये मनी लॉंडरिंग का मामला नहीं है पोलिटिकल लॉंडरिंग का ये मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमड़ी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अर्विद केजरिवाल की कितनी मोटी चमड़ी है के कविता सबका ये मानना है सबका ये मानना है की के कविता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका, क्योंकि देखें इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं, बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इससे मत स्विकार करिये, बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं, अगर कुछ गलत किया है, मान लेंगे तो राज करने पड़ेगी, इनकों इनके ओपर भी दोश साबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपिये तो उनके ओपर भी, समीर जी, के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते हैं, तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा कि एधराबास ये पैसा चला और ये मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्हों ने से गोवा में इस्तमाल किया, इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और लिंक जोड़ना पड़ेगी, चुकि ये पैसा पूरा हवाला से आता है तो ब इस तरह के कैसस होते फानेशल क्राइम के, उसमें भारतिय कोई एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वो हवाला के जोड़ सके, ये जरूर पता कर लेते कि पैसा आया है, लेकिन वो कोड में पूरू नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था, इस माद्यम से आया, पैसों में इतने ज़्यादा इन्वाल्में पैसा हवाला का पैसा हवा में चलता है, पैसा आया कहां से, कैसे आया, ये तो पता नहीं चलेगा, लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना, खर्च होगा लेकिन ये एडी को स्टबिनिश करना कि ये पैसा हवाला से आया ता, कविदा कह सकती है, समिर मेंदरू ने कह दिया और सरकारी गवा बन चुके, उन्होंने का मैंने एक करोड रुपया दिया है, अभी तक उसकी लिंग स्टेबिनिश्ट नहीं हुपाई कि वो पैसा किस मादधम से कैसे डिलेवर हुआ है, तो जब पैसा चलता है तो इसके बहु अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाब ले सकता है, तो अप्रूवल बहुत बहुत ऑफंटिक रखती नहीं होता, जो आप आरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है, तो कई बार को यह भी माना जाता है, कि वो अपरादिय और अपने को बचाने के लिए इस सामने हैं, कि बहुत रेवनिव इकठा करने के लिए, तो आपको के कविता को बचाने करने के लिए, बिना पाड़न किये आप उसे अपरूवल नहीं बना सकते हैं, तो यानी के कविता को पहले आप पाडन करेंगे, पाडन से पहले वो गलती तो माने अपनी? पार्डन करेंगे उसके बाद वो अप्रूव बनेगी उसके बाद वो बयान देगी अब जो में सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अप्रूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है तो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि चाहिए बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जिगा जुए में किसी और काम में और क कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो लेकिन साबित होगा तो नहीं यह जो सा िए च spr AlsoU tip बिल्कुरब की केसिश समें पकड़ती है तो जानो बूच के कोशिश करती है कि अब यहां पणतूर्च की लार इचाय इसलिए को दो files अब weapons कि द्यौए में के का सच हैं लेकिन यह जो मामला आया ये आया हρι कर सह समझें जब आपका intention दिख रहा है, policy से सरकार की बजाए license लेने वाले को लाफ दिख रहा है, जहां दुकान नहीं होनी चाहिए, वहां दुकान हो गई, यानि हवा में दुकान हो गई, अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती है, कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई, अब वो गड़बर इन्वाल रहता है, तो किसके किसके घर पर भीटिंग होती है, उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं, मनी सिसोधिया सीधे सीधे उस policy को बनाते हैं, और उस सब के ऊपर, जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है, आम आदमी पार्टी के जिसको ये सारा management देते हैं, circumstantial evidence कहलाएगा, कहीं सब? अरे भाई, आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा? जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है ED, तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है? इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया, लेकिन सौरभ भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है, और मुझे अर्विंद केजरिवाल जी निये कहा है, कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को, टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं, इसको देखो, और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो, और उन्होंने कहां कि मेर लिए तो केरजरिवाल का आदेश भगवान के आदे बिल इस निकल रहे हैं, इस पर बीजे पी ने अब legit से शिकायत कर दिये, दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये, और कहा है कि ये फर्जी वारा है, फौजर्य है, ये चिठीया जाली है, ये दिल्ली बे बैट कर शिठीया निकाली जा रही है और ची इडी को भी चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठीया निकली है तो बताइए सच्चाई क्या है ऐसा नहीं है तो आप भी कारवाई कीजे इसकी उपर उसकी हम लोग बात करेंगे उनसे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ को दिल्ली के राजजेविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है लिहाजा अब एडी को कव पर जुड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस अवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अपरेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी की जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई ग जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वह सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजूदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इंपोर्टेंट यहां लिखिए सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामान्य अपराद क की जाच से जादा खटिन है क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो की कोटाले से के कवीता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो सिएम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन केजिवाल जो इडी की बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोर्ट रूम के अंदर पहुच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगारा बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर यह आरोप लगाए गया है जो एरेस्टिंग की गई है वो इसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कविता से पूचा था कि क्या आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन आप जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती ह और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूच्टाच की गई यह अर्विंद केजडिवाल को आपने सामने बिठाकर पूच्टाच की गई यह अभी ऑफि जुकरे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं यह कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अकसर यही हुआ है कि जब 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 एडी ने र स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर्ष हर्षबरधन दिरपार्टी जी स्टूडियो में स्वागत है हर्षबरधन जी आपका राहूल माजन जी हमारे साथ है राहूल की स्वागत है प्रपेशर संगीत रागी हमारे साथ है सर स्वागत आपका समीर चौकांकर जी बी दो दिनों के बाद, तो आप ये मुमकिन है उनको भी जेल हो या इडी जो है उनकी आगे हो सकता एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी, लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज ये है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें न है कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दार दिखाने के और, खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तब ही ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाढ़ पक्का वाला मिल गया है क्यों कि आप के कविटा की गिरफ्तारी क्यों हो रही ए कि उस लॉबि का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमान तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बाचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों वो कह रहें कि फो नहीं गायब है क्या ED के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगी और जो गवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमान जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे यह यह चीजे हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद यह खबर जो बाब बैसे आई है वो यह कि उनसे मांगा गया और फोन जो है यह यह एलेक्टर निक एविडिनस जो भी गैजट्स हैं वो बहुत महत्पून इस्स्स आ है इस पूरी तफ्तीश ख़राउल जी लेक्जेर यह होता है यह दो इसकाessment में ऑफ्ps तो ये सारी जानकारियां जो हैं electronic evidence के तौर पर जो है सामने आगी अब कविता अगर बन जाएं approver तो इसका केजरी वाज़ी के लिए अभी भी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें बाकी है आप उसकी application देखिए एडी की जो अभी आपके समवाधता बता रहे थे इडी अभी भी कह रहा है कि उसे proceed of crime जो है उसको ढूनना बाकी है तो proceed of crime इस मामले में बहुत जादा बड़ा evidence है उसको इडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग है अब देखे आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वो जरूई नहीं है कि फोन अपने destroy कर दे तो वो जो है evidence के तौर पर सामने आए electronic gadget evidence के तौर पर सामने आते हैं खालिस्तानी आतंकी है उन्हों उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014-2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्हों या इन चीज़ों को उनसे पूछ सकी इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं कि जैसे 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 पूलिस थोड़ा एडवांस होती जाती हो ऐसे वैसे अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिए अपराधियों का समझ जाते हैं यह भरष्टा हम देखते हैं कि पहले हम कोई आपराध होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो वो पकड़ेगा कहां से मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिखने है लादेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजह हुए है वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है तो ज़रा समझेगा और अगर यह हो जाता है के कविता अप्रूबर बनती है तो फिर तो यह पूरा केसी खुल खतम ही हो गया पिर समझेगे क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने सौ करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में काम्याब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिल्कुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्य क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरि और दो-तीन दीन पहले हम लोग चला भी रहे थे कि सायद वह एप्रूवर बन जाया दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रूशीट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो आम आदमी पार्टी के जो उन्ह को ने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वह गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट चो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें कोई द्वारा है ने और दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजे नायर पकड़े गये अमुक व्यक्ति पकड़े गये अमुक व्यक्ति पकड़े गये अमुक व्यक्ति पक पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती है इसके कारण हो जैसे यह तेरह मार्च की गिरफतारी का खत्म होता है पीरियड उनको गिरफतार कर लिया रहता है अगर आरोपी देखे तो दो यूट बकॉल एडी दो यूट मुख्या रोपी है अर्विन केजरिवाल और केकविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई ने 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 पैसा कहां से चला थिक पैसा चला है हैदराबाद से ने ने पैसा चला साउट से आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमका थी उसमें मनिश शोधिया भी है यह बहुत कर रहे हैं अब देखे कभी भी आपने मुझे तो यादनी बाकी लोग मुझसे जादा जानकारें बताएंगे कोई ऐसा कोई केस हो और ऐसा कोई कोई केस हो उसमें कभी कोई आरोपी जो होता है और खासकर कोई पॉलिटेशन वोगभी अप्रूबर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़विट नहीं करेंगा कि हां मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूं मैं बाकी बात इन जो आपको बता देए और सब्सक्राइब आपको बता तो के कभीता कह रही है मैंने कुछ किया नहीं है यह फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है यह मनी लॉंटरिंग का मामला नहीं है प्रिटिकल लॉंटरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है, आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है, के कविता, सब बड़े बड़े वकीली मिलते है, बड़े बड़े के वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इसे मत सुकार करिए, बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं, अगर कुछ गलत क्या है, मान लेंगे तो राजनीति ख़तम, उनकी एनकी राजनीति तो कुछ नहीं है, इनकी और बाकी लोग आरोपी हैं तो उनकी उपर भी समीर जी देखे के कवीता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा एडी के लिए प्रूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महिंद्रू बन चुका ह देखे पूरा जो मांळा है पैसा हवाला का रहता है हवाला का रहता है हवाला के क्या हवा talking हौए पुल्ची है पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के इंडिया के इस तरह के कैसे फानेशल क्राइन के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह वाला के जोड़ सके यह जरूर पता कर लेदी कि पैसा आया है लेकिन वो कोड में प्रू नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माद्यम से आया वो पैसों में इतने ज्यादा इंवाल्में आप कहने हवाला का पैसा हवा में चलता है मैं पैसा आया कहां से कैसे आया ये तो पता नहीं चलेगा लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता प्रिवल अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अपरूल बहुत बहुत अथन्टिक रखती नहीं होता तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है जो सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को 5-5% कि जाएगे 12% प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं किसली दिया वो आमादे रेवनियू इकठा करने के लिए होलसेलर को हम दुगना प्रॉफिट देंगे बेसितरी ये तो रेवनियू का काम है कि रेवनियू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन है कि प्रोसीड ओफ क्राइम आए आप अप्रॉवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अप्रॉवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अप्रूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहा बोला बोला लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि चाहिए बताई कोई दो और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप द्यान दीजिए जब CBI corruption के cases में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की त जब आपका intention दिखरा है पॉलिसी से सरकार की बजाए license लेने वाले को लाफ दिखरा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लॉबी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं वो पैसा कहां कहां जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल रहत उससे जब बात करके कहते हैं अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे बियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है। आधार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आधार पर प्रूफ होता है। कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात चीज़ के बात कहा जाए, प्रूसीट सब्द क्राइम, कि आप किसी कहां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में जेल से सरकार चलाने पर आमादा हैं, और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया, हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने जहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को, टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं, इसको देखो, और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो, और उनकी बात मैं आपको सु पाधर अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये, दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये, और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉर्जरी है, ये चिठियां जाली है, ये दिल्ली बे बैठक ये बाहर बैठकर चिठियां निकाली जा रहे हैं, और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है, और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए, और मंत्रियों के उपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं, उनकी उपर कारवाई होनी चाहिए, मनिंदर सिरसा बीजेपी के नेता, उन्होंने ये चिठी लिखिये और उन्हें ओर इडी को भी चिठी लिखिये। के कविता को दिल्ली के राउजविनी कोर्ट में पेच किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है लिहाजा अब एडी को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है जिस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें यह कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकिलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक regular बेल पर सुनवाई नहीं होती ED अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार ये बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन ED ने जो आध JC के application code के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत important है ED ने अपनी जो JC के application के कविता के खलाफ उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाज कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाज करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में ED जो आरोपी की भूमिका की लगातार जाज कर रही है और अप्राद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अप्राद से आय से जुड़े हों हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नश्ट कर सकती है और मोजुदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडिने इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराद की जांच सामान्य अपराद की जांच से जादा कटिन है क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है और 100 करोड रुपे आम आद्वी पार्टी के नेताओं को दिये गए जो 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो ED जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाज कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो CM की बेटी है के क कविता जो जिनकी जाज कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो ED के कस्टडी में है ये बहुत ही साधन संपन लोग है और ये जो जाज करना बहुत है कि इनकी जमानत की अर्जी भी खारेच हो गई है इनको जूडिशल कस्टडी में यानि जेल भ पूछा तो अभी जो उनकी टॉन थी अभी उनका कहना था जैतलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके ओपर यह आरोप लगाए गया है जो एरेस्टिम की गई है वो इसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कविता से कि आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन अब जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूछताच की गई यह एडी ने कोट के अंदर भी का क्या अरविंद केज़िवाल को आमने सामने बिठाकर पूछताच की गई यह अभी ऑफिशली डिक्लेयर नहीं किया गया है न परनेंगे या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वह अक्सर यही हुआ है कि जब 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 जो है इडी ने रिमांड नहीं मांगी है या जब एडी जो है बेल को अपोस्ट नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में होगा तो ऐस साथ है राउल की स्वागत है प्रफेजर संगीत रागी हमारे साथ है सरस्वागत आपका समीर चौकांकर जीबी स्टूडियो में आपका बहुत स्वागत है सर पहले जरा इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशल रिमांड यानी जेल में अब के कविता अब उ स्टेड़ी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है यह बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ अब आगे शायद गई हो गाई यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप केक कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांड तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बाचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों वो कह रहें कि फो नहीं गायब है क्या एडी के पास तो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाँ हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगे और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाँ बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांड जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली ख़बर के बाद का जो उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिन के जिवाल जी की तरफ से ऐसा ही व्योनी शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे में पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गए हैं कई फोन टूट गए थे फोन बदल गए थे और फोन जो है या किसे कितनी बार कब बात हुई है जाटा है फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और यही जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहा कहा ट्रेफल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है एलेक्ट्रोनिक ऐविडेंस के तौर पर जो है सामने आपगी अगर बन जाएं अप्रूवर तो इसका केजरी वाज़ी के लिए अभी भी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें बाकिया आप उसकी अप्लिकेशन देखिए एडी की जो अभी आपके समवाधता बता रहे थे आपके एडी अभी भी किया रहा है कि उसे प्रूसीड राइम जो ऐसको इुझना बागी है अगर आब बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नू उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीज़े भी तो जांच के दाइरे में आ जाएंगी कै ऐसा क्या हुआ है क्या पैसा आया है ये सब चीज़े जो है इडि जो है सबकी जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो एडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सकी पूलीष फूरा एडवांस होते हैं तो चलिए फरादियों का भात निश्वांगेगी तो इसको आप मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीज़ें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि सब्सक्राइब करें दिख रहे हैं तो पैसा कहा गया जिसको बार-बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुड़ते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं लेकिन अगर यह अगर यह भी कह रही कि प्रोसीड कि छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा महादेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहाँ पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर मार्क तबदीर किया गया, यह सारी चीजे होती है और यह मुश्किल होती है जाना। और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामियाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित है मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर के क्या होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जा है दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गवा के पंद्रह जो जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त ल दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूबर की भूमिका में नहीं नहीं है और यह उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोंट चू कर पा रहे हैं वह हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें कोई द्वारा है नहीं दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप् मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजे परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्ता जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिकत और कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से कविता की बात कया रहते हैं की वीजे नायर पकड़े गए अमंग वेकति पकड़े गे अमुक वेकति पकड़े गए अमू मुक बात हुई है सबसे बड़ी बात थी ये जिकर ही चल रहा था कि के कविता को गिरफतार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रीम कोट का उनके जो फैसला सुप्रीम कोट का जो एक उन पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती इसके कारण हो मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता परूवर बनेंगी अभी अगर आरोपी देखें तो दो यूट बकॉल एडी दो यूट मुख्या रोपी है अर्विन केजिरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई नहीं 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 पैसा चला साउट से आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी उसमें मनिश शोदिया भी है यह बहुत है यह पॉलिटिकल लॉंडरिंग का केस है वही जो बात हम लोग कर रहे हैं अब देखे कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुस्से जादा जानकारें बताएंगे कोई ऐसा कोई केस हो और ऐसा यह इतना ऐसा कोई रॉपी जो खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रूबर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एडविट नहीं करेंगा कि हा ने यह किया था और मैं सरकारी कभा बन गया हूं मैं बाकी बातें जो आपको बता जेंदें इसा कभी होता नहीं सवारे कभी झेपिता की बात स तो के कविता कह रही हैं मैंने कुछ किया नहीं है यह फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया चा रहा है यह money laundering का मामला नहीं है political laundering का यह मामला देखाई दे रहा है सौरव एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह criminal से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविटा सब का यह मानना है सब का यह मानना है कि के कविटा सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप सापी से इलवा क्योंकि इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं उप इसँसे अर नेता लोग हैं हैं हैंगर कुछ गलλλब किया मान लेंगे तो राजनीती खतब हो जाएगी इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनकी जेरिवाल और बाकी जरीवाल कारोपि इनकी उपर बहुत जाती है लगता कि बहुत आसां नहीं होगा इडि के परुव और बंजुके इसके अंदर समीर महंदरू बन चुका है देखिए पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता है और हवाला के पैसों के लिए कहा जाता है कि हवाला के पैसा हवा में उड़ते ही पुंजी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाद नहीं रहता है वो सिवेक परची पे पैसा चलता और पैसा को एर्वीन केजीवाल नहीं होगा हवाला का पैसा संदेश की माधधиum से आता है संदेश की माधधिum से डिलवर हो जाता है तो अगर गोवा के जो मिदवार आपके रहांगर वो कहते ही है कि हमें पैसा मिला थे तो उन्हें ये प्रू करना बहुत मिश्किल होगा है, ये पैसा आपको हवाला के माध्यम से आया है, मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे होते है फानेशल क्राइम के, उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं ह कि वो हवाला के लिंग जोड सके ये जगरुर पता कर लेधी कि पैसा आया है लेकिन वो कोड में पूर नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माध्यम से आया, पैसों में इतने ज्यादा इन्वाल्में Watch पैसा आया कहां से, कैसे आया यह तो पता नी चलेगा। लेकिन पैसा कर्च हुआ ओक तो पता चलेगा। कोड के अंदर भी अप्रूवल अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अप्रूवल बहुत बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यूँ आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट किजेगे बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं कि बारा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किये आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो अपरूवर बनेगी उसके बाद वो बयान देगी इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि चाहिए बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जा क्या है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो लेकिन साबित होगा तव ना यह जो साबित है पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वह बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे-सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसन्स दे र हुए रंगे हाथों वेक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पर दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि एविडेंस किसी भी चीज में वह पुखता एविडेंस की ज़रूरत बहुत है आप कुछ करते हैं ने मैं वही कह रहा हूं यह बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन यह जो एडी का मामला आया यह आया ही इसलिए है आप इसको समझे जब आपका इंटेंशन दिखरा है पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वा भी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती है वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल्व रहता है तो किसके किसके घर पर होती है उसमें संजे सिधे उस policy को बनाते हैं और उस सब के ऊपर जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है, आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं, विजय नायर, उससे जब बात करके कहते हैं, अर्विन केजरिवाल, कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी monetary gain भी चाहिए, तो उन ले सकता है, तो ये सब क्या, मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता, circumstantial evidence कहला हैगा, क्या है सब, देखे, जो criminal matter होता है, मैं जो मुझे बहुत ज़्यादा legal जानकारी नहीं है, लेकिन collaborative evidence के तहद, जो है, criminal offense म काम होता है, उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आधार पर proof होता है, कोई आवस्यक नहीं है, कि जो money trail की बात, चीज के बाद में काया जाए, proceeds of the crime, कि आप किसी कहां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई, आज की दिन में वो कैसे कार चलाने पर आमादा हैं, और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया, हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो मुझे अरविन केजरिवाल जी ने कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को, टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं, इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हों और उनने का कि मेर लिए तो केजरिवाल का आदेश भगवान के आदेश के समाने और वो कह रहे हैं कि कोई भी और विक्ती होता उसको किसकी चिंता होती अपनी चिंता होती लेकिन इसमग भी जेल में भी आईडी की कस्टिडी में भी अरविन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है। जनता की चिंता होनी चाहिए। पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। फोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राउजविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ इडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है। लहाजा अब एडी को कविता की रिमान्ड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाईक हिरासत ने भीजा जा सकता है मतलब उनको जेल भीजा जा सकता है। इसके बाद के कविता के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है। अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है। रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है। उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है। लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है। और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है। जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है। अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नष्ट कर सकती है और मोजुदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडिन इंपोर्टेंट यहा लिखी है सोरव कि आर्थिक अपराथ की जाच सामान्य अपराथ की जाच से ज़्यादा खटिन है जो कि पूरी JC की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपय की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आम आधी पार्टी के नेताओं को दिये गए 292.8 करोड रुपय जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो ED जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन क कर कोई जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है ये बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुंच रही तो मैंने कुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना तो जै तेलंगा ना बोल रह आता कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूच्ताच की गई यह अर्विंद केजडिवाल को आमने सामने बिठाकर पूच कि जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं यह कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 जो है एडी ने रिमान नहीं मांगिये या जब एडी जो है बेल को पोस्ट नहीं करती है कभी वँआ अगे अगर के कविता की केस में होगा तो ऐसे लोग जो है वो बाद में सरकारी कवाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाब बंती है तो मखले फब महलेंन तो समीर चौकांकर जी वी इस स्टूडियो में आपका बहुत स्वागत है सर पहले जरह इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशल रिमांड जैल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज ये है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप केक कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा क्या इडी के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगे और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल आएं और ये सब जाच करने के लिए रिमान जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद एडी की तरफ से प्रेस प्रेसारी गवाब बनने वाली ख़बर के लाए ये खबर जो बाब बैसे आई है वो यह कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिन के जेवाल जी की तरफ से ऐसा ही ब्योनी शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे एविडेंस से ये पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या फिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है उन नंबर का मेल किया जाता है फिर उन नंबरों को ट्रेस क किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है प्रोइड आफ क्राइम जो है उसको ढूनना बाफी है तो प्रोसीड आफ प्राइम इस मामले में बहुत ज्यादा बड़ा एविडेंस है उसको आप अपराधी होता है तो फोन अपने डिस्ट्रॉई कर दे तो वह जो है एविडेंस के तॉर पर सामने आ आते हैं अगर आप डिस्ट्रॉइ कर रहे हैं अगर आपकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अर्विन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नो उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो अब यह कितना सही या कितना गलत लेकिन यह सारी चीजरी वाल जब उनकी बात आगेगी तो Once को या इन चीजों को उनले पूछ संकिरे जैसे खीशी कहते हैं Amazon कि जैसे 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 पूलिस तो चलिए अपराधि यह ब्रश्टा चार करने वाले शातिर अपराधि यह सब बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 4455661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं रादेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से इलजे अवहें वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं। उन्होंने अब जो पता चलड़ा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर मारकेट में लगा दिए यह जो है यह बड़े कॉंप्लिकेटिट क्राइम होते हैं और complicated crimes के लिए ही ये agency बनाई गई है ये इतने complicated crime होते हैं कि किस तहां से पैसा, किस तहां से move हुआ उसे किस तहां से black से white में तबदील किया गया ये सारी चीज़े होती है और ये मुश्किल होती है जाना कि उसने 100 करोड रुपय दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस policy को बनवाने में उसका हाथ है और इस policy के जरीए उसने तो माल कमाया ये कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये ED का इल्जाम है और South Lobby की मुख्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामयाब हो जाती है ED तो फिर तो ये case बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूझा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे ले ना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तिलंगना की बात की तो इससे अभी तक कि उनके कल जाकर कि क्या होता है यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दिन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रूशिट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लएगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और यह उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट जो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें को अभी द्वार है नहीं है तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुलकर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विंद केजरिवाल का पर्मानेंट बवस् नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजय नायर पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया इन सारु के कविता की बात हुई हा सबसे बड़ी बात थी यह जिकर ही चल रहा था कि के कविता को गिरफतार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रीम कोट का उनके जो फैसला सुप्रीम कोट का जो एक उन पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती इसके कारण हो जैसे ही वो 13 मार्च के किरफतारी का वो खत्म होता है पीरियड उनको गिरफतार कर लिया रहता है मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अपरूवर बनेंगी अभी अगर आरोपी देखें तो दो यूत बकॉल एडी दो यूत मुख्या रोपी है अर्विन केजिरिवाल और के कविता एक पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई नहीं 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 पैसा चला साओ से आया आम आद्मी पार्टी नहीं किन किन लोगों की भूमी का थी उसमें मनीष शषोदिया भी है यह भी अबुके उसमें अपके जिरिवाल हो गाना इडी ने क्या दिया यह मुखे साधेश करत वो सही बात है, वो सही बात है, वो सही बात है, लोग बात करेंगे, आपके कवीता कह रही है, money laundering का case नहीं है ये, ये political laundering का case है, वो ही जो बात हम लोग कर रहे हैं, अब देखे, कभी भी आपने, मुझे तो याद नी, बाकी लोग मुझे जादा जानकारें बताएंगे, कभी एड़िट नहीं करेंगा, कि हाँ मैंने ये किया था, और मैं सरकारी कवाब बन गया हूँ, मैं बाकी बात हैं जो आपको बता रहे हैं, कभी होता नहीं है, ये कवीता की बात सुनवा देता हूं सर, फिर आता हूँ तो कवीता के रही हैं, मैंने कुछ किया नहीं है, ये फ्रॉड केस है, फर्जी केस है और मुझे फसाया चारा है, ये money laundering का मामला नहीं है political laundering का ये मामला दिखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखें अर्विद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका ये मानना है कि के कविता सुत्रधार हैं इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप सापी से इनका क्योंकि देखें इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं दूसरा यह नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम अब इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर दूर तक को इरादा है अब इडी को मेहनत करने पड़ेगी इनके ओपर भी दोश साबित करने के लिए और फर्दर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपिये तो उनकी ओपर भी अप्रूवर बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा इडी के लिए प्रूवर करना पहले भी साथ लोग अप्रूवर बन चुके इसके अंदर समीर महंदुरू बन चुका है देखिए पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता और हवाला के पैसों के लिए कहा जाता है कि हवाला के पैसा हवा में उड़ती ही पुंजी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाब नहीं रहता वो सिवेक परची पे पैसा चलता है ED को ये प्रूव करने के लिए कि हैधराबास से ये पैसा चला और ये मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने इसे गोवा में इस्तिमाल किया इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि ये पैसा पुरा हवाला से आता है तो बहुत मुश्किल है और पैसा को अरविन केजीवाल ने हाथ में लिया नहीं होगा हवाला का पैसा संदेश की माद्धम से आता है अगर गोवा के जो मिदवार आपके रहाएंगार वो ये कहते हैं कि हमें पैसा मिला है तो उन्हें ये प्रू करना बहुत मिश्किल हो गए ये पैसा आपको हवाला के माध्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% चो इस तरह के कैसा जोते है उसमें बारतिय कोई बेजैंस ये इतनी एक्सपर्ड नहीं है कि हवाला के जोड़ सके ये जरूर पता कर ले थे कि पैसा आया ये वहाला का पैसा युथ हुआ इसने कह दिया उसने कहा उस पर बेस्ट है और कोड के अंदर भी अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अप्रूवल बहुत बहुत अथन्टिक रखती नहीं होता कि जो अरोपी अगर वो अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वो अपरादी और अपने को बचाने के लिए इसनों सामने वाले का नाम लिए इसर एडी के पास जो सबसे बड़ा प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट के जाए के बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तोर पर हम कह सकते है किसली दिया वो और रेवनियू इकठा करने के लिए वो नीती होलसेलर को हम दुगना पर प्रॉफिट देंगे तो यह तो रेवनियू का काम है ना कि रेवनियू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखिए अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप्रूब बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिल पाड़ना बेहत जरूरी है तो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां बोलाब लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं के चाहिए बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जिगा जूए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर यह जो साबित हैं पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब सीबी आई करूप्शन के केसिस में पकड़ती ह तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तोर पे दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं यह कह जब आपका intention दिख रहा है, policy से सरकार की बजाए license लेने वाले को लाफ दिख रहा है, जहां दुकान नहीं होनी चाहिए, वहां दुकान हो गई, यानि हवा में दुकान हो गई, अब ये सारी चीजे मिलाकर दिखाती है, कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई, अब वो गड़बर ह तो कहा हुई, तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लाभी है, जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है, और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती है, वो पैसा कहा कहा जाता है, पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है, कौन-कौन उसमें इन्वाल जिसको यह सारा मानेजमेंट देते है, विजय नायर, उससे जब बात करके कहते है, अर्विन केजरिवाल, कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे वियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए, तो वो ले सकता है तो यह सब क्या, मैं तो कानूनी भाचता नहीं जानता, सरकम्सेंचल एविडेंस कहलाएगा, क्या है यह सब, देखे, जो क्रिमिनल मैटर होता है, मैं जो मुझे बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है, लेकिन क्रिमिनल ओफिंस में काम होता है, उसके आधार पर पर आवस्यक नहीं है, कि जो मनी ट्रेल की बात, चीज के बाद में काया जाए, प्रुसीट सब्द क्राइम, कि आप किसी कहां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई, आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है, एडी, तो सभाविक है कि उसमें अर्विंद केजरिवाल प्रूप है, दिल्ली में अभी भी अर्विंद केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है, और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया, हाला कि इस बार उन स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा कि इस बार निरदेश मुझे आया है, और मुझे अर्विंद केजरिवाल जी निये कहा है कि दिल्ली के अंदर महुला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही है, लोगों को टेस टाइम से नहीं हो रहे हैं इसको देखो और यह सुनिश्चित करो कि यह सब चीज़ें ठीक से हो और उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा और कैसे जेल से धड़ा-धड़ अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये दिल्ली के उपराजयपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि यह फर्जी बाड़ा है, फॉर्जरी है, यह चिछिठियां जाली है, यह दिल्ली बे बैटकर यहीं बाहर बैटकर चिछिठियां निकाली जा रहे हैं और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग कि चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठीया निकली है तो बताइए सच्चाई क्या है और ऐसा नहीं है तो आप भी कारवाई कीजे इस क्यों पर उसकी हम लोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी थुड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के रावज़ेविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है कि देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस वेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रह उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के अप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है इडी ने अपनी जो जेसी के अप्लिकेशन के कविता के खलाफ उसम के उन्होंने साफ साफ लिखा कि यह जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी की जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है और अ एक इडीन इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामान्य अपराद की जाच से जादा कटिन है क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बाद भी पार्टी के नेताओं को दिये गए 292.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कवीता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कवीता जो जिनकी जा सरकारी गवाव बनने को लेकर कोई जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कवीता कोर्ट रूम के अंदर पहुच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कवीता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगारा बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कवीता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूचताच की गई यह अर्विंद केज़िवाल को आपने सामने बिठाकर पूच के कवीता की जमानत की अर्जी खारिश के कवीता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं यह कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 जो है एडी ने रिमान नहीं मांगी है या जब एडी जो ह में मानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर परदी स्टूडियो में आपका पहले जब बात कर लें के कविता को जूडिशन rays यानी जेल में की कविता अब उनसे पूचताच पूरी हो गया है पहले जरा इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशल रिमांट जैनी जेल में अब के कविता अब उनसे पूचताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अं पहँं सकता है एक बार फिर फरदर कस्टडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टडी मांगी गई थी लेकिन जो कूछ हो रहा है यह बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तब ही ये कहा गया था कि भैई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरीए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर ले देन देने हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा शराब नीती किस ने बनाई, मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई, मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी, जो ED सबसे जादा जो मुश्किल काम है, क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बातचीत हुई, उसका जो चुनाओ लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं, क्या वो सामने आएंगे, उनका कुछ चेन मिल रहा है, और ये सब जाच करने के लिए रिमांट जादा पुक्ता आधार बनता है, और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं, तो इसका सीधा सा मतलब हुआ, कि अगली कहा असर दिखा, कौन-कौन उसके लिंक में था, शायर अब वो भी आएगा, विशेश करके के कविता के सरकारी गवाह बनने वाली ख़बर के बादा. यह पता है, यह पता चलता है, कि पैसा जो है, कहां से कहां गया, या फिर यह पता चलता है, कि क्या मैसेजेश एक्सचेंज हुए, किसने किस से बात की, फिर पैटन देखे जाते हैं, किस से कितनी बार कब बात हुई है, और नमबर को ट्रेस किया जाता है, और यह भी जानक प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढूनना बाकी है तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग है अब हमने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कही न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अ अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीजे भी तो जांच के दायरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है क्या पैसा आया है ये सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अरविन केज़िवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके कर देखें तो सामान निव्यक्ति को ये समझ में आएगा जैसे शातिर अपराधी काम करते हैं हम वेव सिरी हम डेखते हैं कि पहले हम कोई अपराद होता हुआ रिखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो पकड़ेगा कहां से मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार-बार आमाद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुड पड़ा है आजी सब कुछ पताचल जाएगा तो आप थेम स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलज्चे हुए हैं वहाँ पर कहां कहां से बातें आरही हैं उन्होंने अब पताचल रहा है कि उन्होंने पैसा जो हँए शेर मारकेट में लगा दिया लेखिये यह बड नियुक्ताइब दियां अब आपके कविता के भूमिका को जरा समझेगा और अगर यह नहीं को बनीजिये फिर तो पूरे के से खुल खताम ही हो गया पिर समझेगे और साउथ लोबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में काम्याब हुजाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित है मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं हैं आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर किया होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जा है दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प जहाथा कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नही नहीं है और ये उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोट जो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई द्वार है नहीं और दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो कविता ही वो सुत्रधारा जिनके बारे में हम लोग सुरु से बात किया रहे थे की विजह नयर पकड़े गया अमुख वेक्ति पकड़े के रहे हैं जैसे ही वो तेरह मार्ज के गिरफतारी का खत्म होता है, period उनको गिरफतार कर लिया जाता है। आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी, उसमें मनिश शोधिया भी है। अजिए प्रवतार का खत्म होता है। तो के कविता कह रही है, मैंने कुछ किया नहीं है, यह फ्रॉड केस है, फर्जी केस है, और मुझे फसाया जा रहा है, यह money laundering का मामला नहीं है, political laundering का यह मामला देखाई दे रहा है. सौरफ एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है, आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है, के कविता, पुत्रधार हैं इसके, लेकिन जो भासा है उनकी, वो साफ साफ इसे इनका, क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं, बड़े-वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इससे मत स्विकार करिये, बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं, अगर कुछ गलत कि इनकी राजनीती खतम हुझाएं, इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है, इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर धूर तक कोई रादा है, अब इडी को मेहनत करनी पड़ेगी, इनको इनकी ओपर भी दोश थाबित करने के लिए, और फरदर अगर और हवाला करेता है, तो मेंलेन का धूर लगता है, और प्रदरेफार नहीं लुकुत होगा पड़ेगी, इनकी यहांवाला कि पैसे प्रवर करने के लिए ने का जना, इनकी पशय प्रूरez कोपे पोड़ेगा देखने होगार देखना प Nejऊ म्हों。 यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है nuestros ожидawin trainer और यह पैसा को हवाला के माध्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के इंदर 90 % के कैसे से होते Z unexpected क्राःब के उसमें भारतिय कोई भी बी अजनसी इतनी एक्सपर नहीं है कि वो हवाला के लिंग जोड़ सके यह जरूर पता कर लेती कि पैसा आया है लेकिन वो कोड में पूरू नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माद्धियम से आया वो पैसों में इतने ज़्यादा इन्वाव में चलता है पैसा आया कहां से कैसे आया यह तो पता नहीं करना कि यह पैसा हवाला से आए तक कविदा कह सकते समिर मेंदरू ने कह दिया और सरकारी गवा बन चुके उन्होंने का मैं एक करोड रुपया दिया है अभी तक उसकी लिए कि पैसा किसमादम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होत क्योंकि कोड मानके भी चलता है कि अप्रूवल अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाब ले सकता है तो अप्रूवल बहुत मतला बहुत आथंटिक रक्ति नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वह अ करने के लिए इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पा पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अपरूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है तो कहां से मिलेगा जार पैसा कहा है यही तो कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नही प्र也可以 जान दीजिए में उसे सक्वांगि समय करते हैं कि रिविक्ति दी ऻिए जान बूँज के कोशिश करी रंगे लेकिन ये जो ED का मामला आया, ये आया ही इसलिए है, आप इसको समझेए, जब आपका intention दिखरा है, पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वाले को लाफ दिखरा है, जहां दुकान नहीं होनी चाहिए, वहां दुकान हो गई, यानि हवा में दुकान हो गई, अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती है, कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई, अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई, तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लावी है, जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है, और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं, वो प पार्टी के जिसको यह सारा मानेजमेंट देते हैं, विजय नायर, उससे जब बात करके कहते हैं, अर्विन केजरिवाल, कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे बियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए, तो ले सकता है, तो यह सब क्या, मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता, circumstantial evidence कहलाएगा, क्या है सब, देखे, जो criminal matter होता है, मुझे बहुत ज़्यादा legal जानकारी नहीं है, लेकिन collaborative evidence के तहद जो है, criminal offense में काम होता है, उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आदार प proceeds of the crime, कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई, आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है ED, तो सभाविक है कि उसमें, उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है जैसे पिछली बार मंतरी आई थी, आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी, जिसमें उपर लिखा था, सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi, ये सारी बातें, इस बार वो कागज उन्होंने नहीं दिखाया, लेकिन सौरभ भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी अर्विन केजरिवाल जी नैये कहा है, और उन्होंने कहा है, कि मेरली का आदेश, भगवान के आदेश के समाने, और वो कह रहे हैं कि कोई बी और परवेक्ती होता उसको किसकी चिंता होती अपनी चिंता होती लेकिन इस बग भी जेल में भी आईडी की कस्टेडी में भी अरविन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है। दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए। सरकारी गबाह बनाने की तैयारी चल रही है ऐसा लग रहा है। ये सवाल इसलिए क्योंकि एडी ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राउज जबनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा च है जिस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज़ दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का यह कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इस को कि जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी जो आरोपी की भूमिएका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए ह क्योंकि आर्तिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो सीएम की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो एडी के कस्टेडी में ह ये बहुत ही साधन संपन्द लोग है और ये जाज करना बहुत है अब क्या इनके सरकारी गवाह बनने को लेकर कोई जानकारी मिल रही है आपको? मुम्किन है ये? बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुच रही थी तो मैंने खुद ये कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर य था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूचताच की गई ये अर्विंद केजडिवाल को आमने सामने बिठाकर बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाव बनेंगे या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो है वो बाद में सरकारी कवाव बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाव बनती है तो मलब अर्विंद के जिरिवाल को लेते हैं बहुत बुरी खाबर होगी कि आज की कहानी कुर्सी के मेमानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर्षपरधन तिरपाठी जी स्टूडियो में स्वागत है हर्षपरधन जी आपका राहुल माजन जी हमारे साथ है राहुल की स्वागत है प्रफेशर संगीत रागी हमारे साथ हैं सर स्वागत आपका समीर चौकांकर जीबी स्टूडियो में आपका बहुत स्वागत है सर पहले जरा इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जूडिशल रिमांड जैल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फरदर कस्टेड़ी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेड़ी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज ये है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप केक कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किसने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांड तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे जादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बाचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा कि अब वो कह रहें कि फोन ही गायब है क्या एडी के पास वो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंग हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद एडी की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीज़े प्रेस बारे में कोई सब्सक्राइब नहीं आया अगिन के जिवाल जी की तरफ से ऐसा ही विए शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे में पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गये हैं कई फोन टूट गये थे फोन बदल गये थे और फोन जो है या प्रेस किया जाता है और ये जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहा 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 ट्रेवल हुए तो ये सारी जानकारियां जो है इलेक्रोनिक एविडेस के तौर पर जो है सामने आप जाता है प्रूबर तो इसका केजरी वागी के लिए अभी भी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें बाकिया आप इसकी एप्लिकेशन देखिए एडी की जो अभी आपके साम वाधता बता रहे थे एडी अभी भी कह रहा है कि उसे प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढूनना बा अगर ऑटने डिस्ट्रॉए कर दे तो वो जो है वीडन सामने आएटानिक गैजटिट गैजजट अवीडेंस के तोर पर सामने ऑटे हैं अगर आप away आप ектив चीजेखें तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया दूसरी और देखे अर्विंद केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आत प्रविंद केज़िवाल जब उनकी बात आएगी तो दुबारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वह इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सकी अब प्रवेसा इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे जैसे पूलिस थोड़ा एडवांस होती ज चलिए अपराधियों का समझ आता है यह भरष्टा चार करने वाले भी शातिर अपराधियों जैसे बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के चार चार पांच पांच छे शे दस दस फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हो पूरी तरह से पता ही नही लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उस जी चड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आझी सब कुछ पता चल जाएगा तसक्राइज है इसका माहदेव कितने तार कहां से उलगे हुह नहीं आप जो पता चल रहा है कि पैसा जो है शेर माकिट में लगा दिया देखिए यह बड़े कॉंप्लिकेटेड क्रा देगे अब यह जो सवाल गयों कि क्या के कविता अप्रूवर बरेंगे अब क्या कि कलोड कि मुक्यों क्तला कविता अप्रूबर बन जाती है उनको बनाने में कामियाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वारब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उन रहे थी कि जो प्रुशीट्स ऑफ क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गवा के 15 जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लएगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड जो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजे परते खुल कर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट प्रवस्ता जो है वो तिहाड़ी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजे नायर पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गई मुझे तो नहीं लगता कि के कविटा प्रूवर बनेगी अभी अगर आरोपी देखे तो दोई इडी बकॉल एडी दोई तो मुख्या रोपी हैं अर्विन केजिरिवाल और के कविटा एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई नहीं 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 पैसा कहां से च लोग केजरिवार होगा है? यह मुख्या साधेश करता है. आपको LOOK कह लिगा कै नहीं है, यह परिटिकल कभी होता नहीं कि बात सुनवा देता हूं सर फिर हाता हूं तो के कविता कह रही है मैंने कुछ ग्या नहीं है ये फरॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है, यह money laundering का मामला नहीं है, political laundering का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, यह criminal से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अरविद केजरीवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका यह मानना है, कि के कविता सुत्रधार हैं इसके लेकिन जो भासा है उनकी, वो साप साप इससे इनका, क्योंकि देखे इनको बड़े बड़े वकील ही मिलते हैं, बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये, बाकी हम लोग कोट में देखने हैं दूसरा ये नेता लोग हैं, अगर कुछ गलत किया है, मान लेंगे तो राजनीती खतम, इनकी अपनी नहीं नहीं पिताजी की में राजनीती खतम हो जाएगी इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है, इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर धूर तक कोई रादा है, अब एडी को मेहनत करनी पड़ेगी, इनकी ओपर भी दोश थाबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आर हवा में उड़ते ही पुझी है, जो किसी के हाथ में नहीं आती, उसका कोई इसाब नहीं रहता है, वो सिवेक परची पर पैसा चलता है, इडी को ये प्रूव करने के लिए कि हैधराबास से ये पैसा चला और ये मामादी पार्टी के पास आया पहुचा और इन्होंने इस हमें पैसा मिला है, तो उन्हें ये प्रूव करना बहुत मिश्किल होगा है, ये पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है, मुझे लग रहा है, और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे होते हैं फानेशल क्राइम के, उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है, कि हवाला के लिंक जोड़ सके, ये जरूर पता कर ल ஏ थी कि पैसा आया है, लेकिन वो जरूर्व कोड में प्रूर नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा ता इस माद्यम से आया, प्षा में इतने ज्यादा हमाना.. पैसा हवाला का पैसा हवाला है। के तौर पर कुछ निये किसी के पास कोड के अंदर भी अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अप्रूवल बहुत बहुत आफंटिक रखती नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वह पाँच परसंट किजेगे बारा परसंट प्रूविट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं किसली दिया वह आमार दिया वह अप्रूवल बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किये आप उसे पाड़न करेंगे उसके बाद वो अप्रूव बनेगी उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप्रूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि चाहिए बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर देए और पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उस और वह बहुत जबरदस है आप किसी भी जगापर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसनस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब CBI करप्शन के केसिस में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति बहुत है आप कुछ करते हैं ने मैं वही कह रहा हूँ यह बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन यह जो एडी का मामला आया यह आया ही इसलिए है आप इसको समझेए जब आपका इंटेंशन दिखरा है पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइस लेने वाले को लाफ दिखरा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब यह सारी चीजे मिलाखर दिखाती है कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ में आते हैं मनी सिसोधिया सीधे सीधे उस policy को बनाते हैं और उस सब के ऊपर जो इनका media management PR management वाला आदमी रहता है आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं विजय नायर उससे जब बात करके कहते हैं अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है भरोसे का आदमी है इसके साथ क्रिमिनल मैटर होता है मैं मुझे बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है लेकिन collaborative evidence के तहद जो है criminal offense में काम होता है उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं उसी आदार पर पूफ होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात चीज़ के बाद में कहा जाए प्रूसी तक पहुंच जाती है ED तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी party ने वो आदेश की copy दिखाई नहीं जैसे पिछली ब पारतवार जो कि सवास्त मंतरी इन दि diabetic उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे अर्षकली वाल जी निये कहा है कि दिल्ली के अंदर मोला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर नहीं भिल रहीं हैं टाइम को टेस् PCR से नहीं हो रह लेकिन इसमग भी जेल में भी आईडी की कस्टेडी में भी अर्विन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है। लोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए। यह सवाल इसलिए क्योंकि ED ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के रावजेविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ ED ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जुड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस वेन्यू कोर्ट ने खारिज कर दिया है और 9 अपरेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का यह कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जा कि यह जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी की जो आरोपी की भूमियिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई ग जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजूदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडीन इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामा बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और यह बताया गया कि सौ करोड़ रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और सौ करोड़ रुपया आमाभी पार्टी के नेताओं को दिये गए 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर प्रणकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह करते हैं जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की E.D. कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूछताच की गई ये E.D. ने कोट के अंदर भी का क्या अर्विंद केजडिवाल को आमने सामने बिठाकर पूछताच की गई ये अभी ऑफिशली डिकलेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोट में बताया गया और नहीं E.D. ने ऑफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरव थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विंद केजरिवाल और के कविता का आमना सामने बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारज के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अकसर यही हुआ है कि जब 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 जो है इडी ने रिमान नहीं मांगिये या जब इडी जो है बेल को अपोस्ट नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी कवाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाब बनती है तो मलब अरविंद के जिरिवाल को लेते हैं बहुत बुरी ख़बर होगी के आज की कहान ई कुर्सी के मेमानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हरुषभर्धन दिरपाठीडी स्टूडियो में स्वागत है, हरुषभर्धन जी आपका हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टरी मांगे जैसा के कविता के से दो बार कस्टरी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि एरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा केक कविता की जब गिरफ्तारी होई थी तभी ये कहा गया था कि वैसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविटा की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेंदेने हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा उसका record अब निकल पाएगा कि अब वो कह रहें कि फो नहीं गायब है क्या ED के पास वो जो chain की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगी और जो गवा के election में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकत हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ chain मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांड जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत लिंक में था शायर अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के लिए खबर जो भाब बैसे आई है वो ये कि जो उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नीती बनाई थी वो फोन कहा है तो उसके बारे में क हुआ ध्मोर्ण इस्सा है इस पोरी तफ्टीश, भरावल जी होता ही, ये होता ही, ये विइबिदन्स ए पदाचलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या पिर ये पदाचलता है कि क्या मैसिजिस एक्सचेंज हुए पिर पैटन देखे जाते हैं किसे कितनी बार कब बात हुई है उन नमबर का या जाता है फिर अन wymber तives क dal के वह जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती आप कहान कहा है प्कोर आपिसल कर देखा रहे थे ऑप प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढूनना बाकी है तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब दे जादा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अर्विंद केजडिवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो आद जो खालिस्तानी आतंकी है पन्नू उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीज़े भी तो जाँच के दाएरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐ ये सब चीज़े जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीज़ों को उनसे पूछ सके पूछ यह ब्रश्टा चार करने वाले शातिर अपराधी हो जैसा बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के चार चार पांच पांच छे चे दस दस फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जु है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो इसका माहा देव स्कैम देखिये उसमें कितने तार कहां से इलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है बर शेर-फोक्त में लगा दिया देगे ये गरंख पूरा केसी खता मी हो गया फिर समझेगे क्ये कविता उस साउथ लोबी को रिप्रेजंट कर रही है SayaИ गिस पर हम आःओस कि उसने सौ करोरा रुपए दिये डिली के दिली में आम आदनी पार्टीwest इस policy को बनवाने में उसका हाथ है और इस policy के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये ED का इल्जाम है और साउथ लोबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामयाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनके पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप हैं वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे ले ना देना नहीं है आज भी उन्होंने जय तेलंगाना की बात की तो इससे अभी तक कि उनके कल जाकर कि क्या होता है यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रूशीट सब्काइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गोवा के 15 जो आम आदमी पाटी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड चो कर पा रहे हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई द्वारा है ने और दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती है तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजे परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्था जो है वो तिहारी होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहते कि विजे नायर पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गए कर्विन के जिरिवारों के कविता की बात हुई सबसे बड़ी बात थी ये जिक्र ही चल रहा था कि के कविता को गिरफतार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रीम कोट का उनके जो फैसला सुप्रीम कोट का जो एक उन पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती इसके कारण हो जैसे ही वो तेरह मार्च की गिरफतारी का खत्म होता है पीरियड उनको गिरफतार कर लिया जाता है आप जो बात की मैं बिल्कुत सह्म होता हूँ आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी उसमें मनिश शोधिया भी है। बड़ा आरोपी जो होता है और खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रूवर नहीं बनता है। कभी वो सरकारी कभी एड़िट नहीं करेंगा कि हां मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूं मैं बाकी बातें जो आपको बता लेकार कभी होता नहीं है। कभी तो के कभी ता कह रही हैं मैंने कुछ किया नहीं है, यह फ्रॉड केस है, फर्जी केस है, और मुझे फसाया जा रहा है। Money laundering का मामला नहीं है, political laundering का ये मामला दिखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए आप देखे अरविंद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका ये मानना है, सबका ये मानना है कि के कविता सुत्रधार हैं इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इसे इनका क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं बड़े बड़े के वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोट में देखने हैं दूसरा ये नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवल बनने का दूर दूर तक कोई रादा है अब इडी को मेहनत करने पड़ेगी इनकों पर भी दोश थाबित करने के लिए और फरदर अगर और अर्विन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपी हैं तो उनकी ओपर भी समीर जी लिए उन्हें पैसो का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है और पैसा को अर्विन केजिवाल ने हाथ में लिया नहीं होगा और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे होते है फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वो हवाला के जोड़ सके यह जरूल पता कर लेते कि पैसा आया है करना कि यह पैसा हवाला से आया तक कविदा कह सकते हैं समेर मेंद्रों ने कह दिया और सरकारी कावा बन चुके उन्होंने का मैं एक करोड रुपया दिया है सकता तो अप्रूवल बहुत मतला बहुत ऑथन्टिक रक्ति नहीं होता कि जो अरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब क कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट किजेगे बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती नीती तोर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया वो आमार्द रेवनियू इकठा करने के लिए वो नीती होलस को काटन करना पड़ेगा बिना पाडन किया अप उसे अप्रूवर नहीं कि तो यानी के कविता को पहले आप पाडन करेंगे उसके बाद बाद बनेगी उसके बाद वो बैयान देगी अब जो ने सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अपरूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहा यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं चाहिए यह बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे उपैसे सब गाइब हो जाए और कल को पता चले जिए उसने दो नमबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हूँ लेकिन साबित होगा तबना ये जो साबित है पहला क्या है Policy Intention और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगापर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या जिसको लाइसेस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब CBI करप्शन के केसिस में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ती पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ती पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जो के रिश्वत की तौर पे दिये जा रहे होते है तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि एविडेंस किसी भी चीज़ में वो पुखता एविडेंस की ज़रूरत बहुत है आप उसको करते हैं मैं वही कह रहा हूँ ये बिल्कुल ठीक बात है का काम के कविता करती है वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन कौन उसमें इन्वाल रहता है तो किसके किस के घर को रहती है उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं मनी सिसो दिया सीधे-सीधे उस policy को बनाते है और उस सब के उपर जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है, आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं विजे नायर, उससे जब बात करके कहते हैं, Арwin केजरिवाल, कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे भियाद पर आप बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है लेकिन कॉराबरेटिव एविडेंस के तहद जो है क्रिमिनल ओफिंस में काम होता है उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं उसी आधार पर पूफ होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए 20 करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है एडी तो सभाविक है कि उसमें उसमें अर्मिन केजरीवाल प्रोफ दिल्ली में अभी भी अर्मिन केजरीवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हाला कि इस बार उनके मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश Office of Chief Minister of Delhi ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी नी है दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे अर्विन केजरिवाल जी ने कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रहे हैं लोगों को, टेस्क टाइम से नहीं हो रहे हैं, इसको देखो, और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो, और उनने कहां कि मेर लिए तो केरजलीवाल का आदेश भगवान के आदेश के समान हैं, और वो कह रहे हैं कि कोई भी और व कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉर्जरी है, ये चिठियां जाली है, ये दिल्ली बे बैठकर चिठियां निकाली जा रही हैं, और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है, और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए, और मंत्रियों के ओपर जो ये आ किजे इस क्यूपर, उसकी हम लोग बात करेंगे, उससे पहले, दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है, वो मैं आपको बता दूँ, के कविता, जो की बियरस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है, उनको शराब घोटाले में सरकारी कवाह बनाने की तैयारी चल रही है, ऐसा लग रहा है, इस सवाल इसलिए, क्यूंकि एडी ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई, और उनको कोर्ट में पेश किया गया, तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी, थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के रावज जेव के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है, इस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जोड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कव कर about out अतुल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को, य beasts के अ acres पूसनी बेटे के कविता लागा थातंज अतुड़ आई को इडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है इडी ने अपनी जो जेसी के एप्लिकेशन है के अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजुदा जाच को प्रभावित कर सकती ह और एक एड़ी ने इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराच की जाँच सामान्य अपराच की जाँच से ज़्यादा कटिन है क्योंकि आर्थिक अपराच करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली हैं इनकी समाज में गहरी पैट होती है, अपरात की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई, इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है, जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया, कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो बहुत ही प्रभावशाली लोग है, जो CM की बेटी है के कवीता, जो जिनकी जाज कर रहे है, वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो EDK कस्टेडी में है, ये बहुत ही साधन संपन लोग है, और ये जाज करना बहुत है, एक तो ये बड़ी खबर आपने ब पहुच रही थी, तो मैंने खुद ये कोशन के कवीता से पूचा, तो अभी जो उनकी टोन थी, अभी उनका कहना था, जै तेलंगाना बोल रही थी, लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर ये आरोप लगाए गया है, जो एरेस्टिन की गई है, वो इसके लिए खाए रही है, कई लोगों के आमने सामने बठाकर उनसे पूच्ताच की गई, ये ED ने कोट के अंदर भी एका, जै किय है brauchen को आमने केजिवाल और कर पूच्ताच की गई, यह अभी ऑफीशली, डिकलेर नहीं किया गया है, नहीं बताया गया है, नहीं बताया गया है, और इडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विन केज़िवाल और के कविता का आमना सब्सक्राइब आतुल बहुत शुक्रिया आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खा उत्मान पूरे लोगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी कवाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अAgर सरकारी कवाब बन ती तो अर्विन के जिरुवाल को लेा के बहुत बुरी खाबर होगी कि Almost. पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे शा खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरीए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेंदेन हुआ उसका लेगिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांड तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे जादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बाचीत हुई क्या एडी के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगे और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांड जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद का जो उसके बारे में कुछ पश जवाब नहीं आया बिन के जिवाल जी की तरफ से ऐसा ही विशेश सोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे में पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गए कई फोन तूट गये थे फोन बदल गये थे और फोन जो है या या अलेक्ट्रॉनिक एविडेंस जो भी ग्याजट्स है वो बहुत महत्वून इस्सा इस पूरी तफ्तीश कर हावल जी तेखिए यह होता अब कविता अगर बन जाएं प्रूबर तो इसका केजरी वागी के लिए अभी भी देखिए एडी को बहुत काम करना इसमें बाकिया आप उसकी अप्लिकेशन देखिए एडी की जो अभी आपके साम वाधता बता रहे थे इडी अभी भी के रहा है कि उसे प्रोसीड ओफ क्राइम जो है उसको ढूनना बाकि है तो फोसीड ओफ क्राइम इस मामले में बहुत ज्यादा बड़ा एविडेटी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो के रहे हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अरविन केज़िवाल की मुश्क्रे एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नु उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीजे भी तो जांच के दाइरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है क्या पैसा आया है ये सब चीजे जो है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो जुबारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वह इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके रहे हैं जैसे जैसे पूलिस थोड़ा एडवांस होती जाती है वैसे वैसे अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिए अपराधियों का समझ जाता है यह भरष्टा चा तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं हम वेब सीरी जो गयर हम देखते हैं कि पहले हम कोई अपराध होता हुआ रिखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो वो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ कीजिए इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज से आया पैसा कहां गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव एजनसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांच कर रहे हैं उसमें कितने तार कहां से उल्जे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बातें आ ऐसे दीड किया गया यह सारी चीज़े और यह मुश्किल होती है जाना बेगे अब यह जो सवाल यह कि क्या के कविता अपरूबर बरेंगे अब के कविता के भूमिका को जरा समझेएगा और अगर यह हो जाता है के कविता अपर बनती नो फिर तो यह पूरा केसी खुल खतम ही हो गया फिर समझ लिए क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरोफ है कि उसने सौ करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया आम आदनी पार्टी को उसने सौ करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में काम्याब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फि नहीं है तो देखे सौरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे ले दो-तीन दिन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गवा के पंद्रह जो आम आदमी पार्टी के जो उन्हो ने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में न लंबे जेल में रहे हैं दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुलकर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्ता जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक कि बात हुई चल रहा था कि क्य कविता को घिरफतार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रिम कोट खुर्ची जुए था कि आप 13 मार्च तक उनको घरफतार नहीं कर सकती है इसके कारन योई तो मुख्या रोपी हैं अर्विन केजरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पालीसी बनाई नहीं नहीं जात्मेड में बान नहीं में पैसा कहां से चला है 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 इधराबाद से नहीं पैसा चला साउट से आया आंम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमकाति उसमें मनिश्य शोधिया भी है ये भी है तो फ्यारा मुझे उपर आप के जिरिवार होगा है ना इडिया ने क्या दिया ये मुख्य साधिश करता है वो सही बात है वो सही बात है कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझे जादा जानकारें बताएंगे कोई भी ऐसा कोई केस हो और ऐसा कोई कॉम्प्लिकेटेड केस हो उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता और खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रूबर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़िट नहीं करेंगा कि हां मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभा बन गया हूँ मैं बाकी बातें जो आपको बता लिए कभी होता नहीं है के कवीता की बात सुनवा देता हूं सर फिर आता हूं तो के कवीता कह रही है मैंने कुछ या नहीं है यह फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है यह money laundering का मामला नहीं है political laundering का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अर्विद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका यह मानना है कि के कविता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका क्योंकि देखे इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोट में देखने हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी आपिनी नहीं पिताजी की में राजनीती खतम हो जाएंगी इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है, इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर धूर तक कोई राधा है, अब E.D. को मेहनत करने पड़ेगी, इनकी ओपर भी दोश्च थाबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविंद के जिरिवाल और बाकी लोग हवा में उड़ते ही पूंजी है, जो किसी के हाथ में नहीं आती, उसका कोई इसाब नहीं रहता, वो सिवेक परची पर पैसा चलता है, E.D. को ये प्रूव करने के लिए कि हधराबास से ये पैसा चला और ये मामादी पार्टी के पास आया पहुचा और इन्होंने इसे ग तो अगर गोवा के जो मिद्वार आपके रहेंगार वो ये कहते ही कि हमें पैसा मिला है, तो उन्हें ये प्रूव करना बहुत मिश्किल हुआ है, ये पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है, मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के आया, ये तो पता नहीं चलेगा, लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना? पता नहीं से नहीं चलेगा, क्योंकि कोड मान की चलता है कि अपरूवल अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है, तो अपरूवल बहुत बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता, कि जो आप आरोपी अगर वह अपरूवल बन जाता है, तो कई बार को ये भी मा ये अपरूवल बने इसके बाद के इवा अपरूवल बने की इसके बाद वह बयान देगी, अब जो तो में सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप्रूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं। इसलिए जो प्रोसीड आफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है हो कहां जहाँ परादि करणा पाड़न हो Means के पाड़न को पैसे और बॉप बाता चले हैं तो कया जहां पैसा गया है यह प्याब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो लेकिन साबित होगा ने ने ये जो साबित है पहला क्या है Policy Intention और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या जिसको लाइसेंस दे रहे हैं इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पर दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि evidence किसी भी चीज में वो पुखता evidence की ज़रूरत बहुत है आप उसके रहे हैं मैं वही कह रहा हूँ ये बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन ये जो ED का मामला आया ये आया ही इसलिए है आप इसको समझेए जब आपका intention दिखरा है policy से सरकार की बजाए license लेने वाले को लाफ दिखरा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती है कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई उपर जो इनका media management PR management वाला आदमी रहता है आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं विजय नायर उससे जब बात करके कहते हैं अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते है यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी monetary gain भी चाहिए तो वो ले सकता है तो ये सब क्या सरक्मसेंचल एविडेंस कहलाएगा क्या है इसब देखे जो criminal matter होता है सर्ब ब्रेक लना पड़ेगा शॉर्ट प्रुसीट सब्द क्राइम कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए 20 करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यह वहां तक पहुंच जाती है दिल्ली में अभी भी अर्विंद केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आएं थी आतिशी सामने और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, ओफिस अफ चीफ मिनिस्टर अफ दिल्ली ये सारी बातें इस बार वो कागज उन्होंने नहीं दिखाया और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो और उन्होंने काँ कि मेर लिए तो केरजली वाल का आदेश भगवान के आदेश के समाने और वो कह रहे हैं कि कोई भी और वेक्ती होता उसको किस की चिंता होती अपनी चिंता होती लेकिन इस बगभी जेल में भी आईडी की कस्टिडी में भी अरविन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा और कैसे जेल से धड़ा-धड अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है फॉर्जरी ये चिठिया जाली है ये दिल्ली बे बैठकर यहीं बाहर बैठकर चिठिया निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के उपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं उनकी पर उसकी हम लोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दूँ के कविता जो की बियारेस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैया कारी चल रही है ऐसा लग रहा है सवाल इसलिए क्योंकि एडी ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी फूरे देर पहले के कविता को दिल्ली के रावजजेविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लहाजा अब एडी को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाई खिरा के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जोड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाक और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि की अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गए थी उसमें यह कहा था कि जो रेगूलर बेल उस से लगाई गए थि उसमें एपश्य और आपी उपक यदिने और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है इडी ने अपनी जो जेसी के एप्लिकेशन के कविता के खलाफ उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी जो आरोपी की भूमियिका की लगातार जाच कर रही है और अपरा कि आर्थिक अपरात की जाच सामान्य अपरात की जाच से जादा खटिन है क्योंकि आर्थिक अपरात करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपरात की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे कई बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिख है और यह बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आमाधी पार्टी के नेताओं को दिये गए 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्व लेकिन है यह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुंच रही तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उपर यह आरोप लगाए गया है जो एरेस्टिंग की गई है वो इसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कविता से पूचा था कि क्या आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन आप जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ है कई लोगों काया ने और q लोगों के ने विटा कर उनसे पूचण की अरजी खारज के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाव बनेंगे या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 जो है एडी ने रिमान नहीं मांगी है या जब एडी जो है बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो है वो बाद में सरकारी कवाव बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाव बनती है तो बहुत बुरी ख़बर होगी कि आज की कहानी कुरसी के मेहमारों का स्वागत करना चाहेंग अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है यह बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि भई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप केक कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किसने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांड तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे जादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बातचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों वो कह रहें कि फोन ही गायब है क्या एडी के पास वो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंग हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद एडी की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीजे ही तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद यह खबर जो भाब बैसे आहिए वो यह कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब न देखे यह होता हिए है Unloom जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहा कहा ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है Unloom अब कविता अगर बन जाएं अप्रूवर तो इसका केजरिवाजी के लिए अभी भी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें बाकिया आप उसकी अप्लिकेशन देखिए एडी की जो अभी आपके समवाधता बता रहे थे इडी अभी भी कह रहा है कि उसे प्रोसीड अफ क्राइम जो है उसको ढूनना बाकिया तो प्रोसीड अफ क्राइम इस मामने में बहुत जदा बड़ा एविडेंस है उसको इडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वो जो है एविडेंस के तोर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉई कर रहे हैं अगर आप सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेक लेकिन यह सारी चीजे भी तो जांच के दाएरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजिरिवाल जब उनकी बात आएगी तो ईडी कोड़ा एडवांस होती जाती है वैसे वैसे अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिए अपराधियों करते हैं यह ब्रश्टाचार करने वाले भी शातिर अपराधी हो जैसे अब बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के पहले हम कोई अपराध होता हुआ रिखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो पकड़ेगा कहां से मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूर अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुड़ते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं लेकिन महादेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहाँ पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चला रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए ये बड़े कॉम्प्लिकेटेड क्राइम होते हैं और कॉम् कविता अप्रोवर में आप कहीर बंगाया में आपकॉट गोजाएं और की对ा को सब्सक्र snatch है उसने wanna with इसने नी को उसका आधनी पॉलिसी को पॉस्थ बनिवाने में उसका है और सब्सक्राइब जाए कपाया तो ईसना तो फिर तो ये केस बिल्कुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो कही गविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरिथ हैं मेरा कोई इस से लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगणा की बात की तो इस से अभी तक कि उनके कल जाकर की क्या होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दिन पहल है थे कि गोवा के 15 जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख है कि के कविता अभी एक पूवर की भूमिका में नहीं है नहीं है और यह उनकी बात शित और उनकी भासा से हम Богभी तक ंडिकोट यो कर पा रहे हैं वो वो तिहाड़ी होगा, उसके लिटरिक थो और कुछ नहीं होगा, क्योंकि K.K.Wita ही वो सुत्रधार है, जिनके बारे में हम लोग सुरु से बात किया रहे थे, कि विजय नायर पकड़े गए, अमुक व्यक्ति पकड़े गए, अमुक व्यक्ति पकड़े गए, अमुक व्यक्त तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती, इसके कारण हो जैसे ही तिरह मार्ज की गिरफतारी का खत्म होता है, पीरियड उनको गिरफतार कर लिया जाता है. आप जो बात के मैं बिल्कुल सहम होता हूँ, मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अपरूवर बनेगी. अब अब ही, अगर आरूपी देखें तो दो यूट बकॉल एडी, दो यूट व मुख्या आरूपी हैं, अर्विन केजरिवाल और के कविता, एक ने पैसे दिये, दूसरे ने पॉलिसी बनाई, नहीं, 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 पैसा कहां से चला, पैसा जा है है हैदरावाद से, नहीं आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी, उसमें मनिष्च शोदिया भी है, ये भी हिने, सारे लोग, उससे उपर आपके जरिवाल होगा है, ना, इडी ने कहा दिया, ये मुख्य साधिश करता है, वो सही बात है, वो सही बात है, लोग बात करने हैं, देख में कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता है, खासकर कोई पॉलिटेशन, वो कभी अप्रोवर नहीं बनता है, कभी वो सरकारी, कभी एडबिट नहीं करेंगा कि हां मैंने ये किया था, और मैं सरकारी कभाब बन गया हूँ, मैं बाकी बात हैं जो आपको बता जो आपको बता तो के कभी ता कह रही हैं, मैंने कुछ किया नहीं है, ये फ्रॉड केस है, फर्जी केस है, और मुझे फ़साया जा रहा है, ये money laundering का मामला नहीं है, political laundering का ये मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमड़ी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमड़ी है के कविता सबका ओनाना है कि के कविता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप सापी सें member क्योंकि देखिए इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं, बड़े-बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इसे मत स्विकार करिये, बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं, दूसरा यह नेता लोग हैं, अगर कुछ गलत किया है, मान लेंगे तो राजनीती खतम, इनकी राजनीती खतम हो जाएगी, इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है, इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवल बनने का दूर दूर तक कोई रादा है, अब एडी को मेहनत करने पड़ेगी, इनके ओपर भी दोश साबित करने के लिए और फरदर अगर और अर्विन के इनकी राजनीग राजनीत्य और इनकी राजनीती तो मुझे बननने केया चाँद्नीत्य राजनीत्यत्य कि अलब ये करने पड़ेगी, इनकी दोश स्सालतिक पंडिन आलरूर भी दोख जूरोनें ही मॉझे ड़ेगी. संदेश की बादम से डिल्वर हो जाता है तो अगर गोवा के जो मिदवार आपके रहेंगार वो यह कहते भी कि हमें पैसा मिला है तो उन्हें यह प्रू करना बहुत मिश्किल होगा है यह पैसा आपको हवाला के माध्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इं कहां से कैसे आया यह तो पता नी चलेगा लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा न खर्च होगा लेकिन यह एड़ी को क्रना कि यह पैसा हवाला से आया है तक अवी आपी बाति हैं आपने पालिसी बदली क्यों आपने हौलशिलर को 54 परसंट कि ज़ेगे 12 परसंट्रीच प्रॉफिट लिए रेवनियु इकठा करने के लिए। यह तो रेवनियु का काम है ना कि ravenue कमाने के लिए आपने चाहिए। इसमें बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ओफ क्राइम आप अप्रूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़िन करना पड़ेगा बिना पाडन किया आप उसे अप्रूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाडन करेंगे उसके बाद वो भुष बनेगी उसके बाद बायान देगी इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि चाहिए बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगाए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्श कर देव और कल को पता चले कि उसने दो नमबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायभ हुआ है वो नहीं मिला इसलिए अप रादि नहीं होगा हूँ लेकिन साबित होगा तब ना ये जो साबित है पहला क्या है policy intention और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगापर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका license दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप जिहान दीजिए जब CBI corruption के cases में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर marking की जाती है उन नोटों पर जो कि रिश्वत की तोर पे दिये जा रहे होते तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि एविडेंस किसी भी चीज में वह पुखता एविडेंस की जरूरत बहुत है आप कुछ करते हैं ने मैं वही कह रहा हूं यह बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वह एकदम सच है लेकिन यह जो एडी का मामला आया यह आया ही इसल में आता है कि एक साउथ लॉभी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल्व रहता है तो किसके किसके घ तो यह सब क्या सर्क्राइब बात करके कहते हैं, अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे बिहाब पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए, तो वो ले सकता है. मैं तो कानूनी भाचता नहीं जानता, सर्कम्सेंचल एविडेंस कहलाएगा, क्या है सब? उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आदार पर पूफ होता है, कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात चीज़ के बाद में कहा जाए, प्रूसीट सब्द क्राइम, कि आप किसी कहां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज क आदेश जारी कर दिया, हला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतीशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी, जिसमें उपर लिखा था, सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of द दिली, ये सारी बातें, इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया, लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिली के, उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है, और मुझे अरविंद केजिरिवाल जी ने ये कहा है, कि दिली के अंदर म अरविंद केजिरिवाल को दिली की जनता की चिंता हो रही है, उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा, और कैसे जेल से धड़ाधर अरविंद केजिरिवाल के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये, दिली के उपरा जपाल से कानूनी रोग किया जा रहा है, और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए, और मंत्रियों के ओपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं, उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए, मनिंदर सिर्सा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखी है, और उन्हें एडी को भी चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठी निकली है, तो बताइए सचाई क्या है, और उसकी हम लोग बात करेंगे, उनसे पहले, दिल्ली के शराब घोटाले से जूड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है, वो मैं आपको बता दूँ, के कविता, जो की बियार को दिल्ली के राज जेविनी कोर्ट में पेश किया गया था, और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है, जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे, वो सब हो चुके हैं, और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है, लिहाज़ा अब अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस अवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अपरेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय क का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आई से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वह सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजूदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडीन इंपोर्टेंट करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराथ की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो कि पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और यह बता कोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कवीता ने कमाए तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो सीम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाच कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी कि बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कवीता कोर्ट रूम के अंदर पहुंच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कवीता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जय तेलंगा ना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनक लेकिन ऐसा नहीं हुआ, 10 दिन की एडी कस्टेडी में के कवीता रही है, कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूच्ताच की गई, यह एडी ने कोट के अंदर भी का, चैक अरविंद केजरिवाल को आमने सामने बिठाकर पूच्ताच की गई, यह अभी उफिशिली डिक्लेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोर्ट में बताया गया और ना ही E.D. ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा किया अर्विंद केजरिवाल और के कविता का आमना साब अतुल बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अरजी खारज के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं यह कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अकसर यही हुआ है कि जब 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 जो है इडी ने रिमान नहीं मांगिये या जब इडी जो है बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के के केस में होगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी कभाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कभाब बनती है तो मतलब अरविंद के जिरिवाल को लेते हैं बहुत बुरी खबर होगी के आज की कहानी कुर्सी के महमानों का स्वागत करना चाहेंगे के कविता को जुडिशल रेमांट यानि जेल में अब के कविता अब उन से पूछताच पुरी हो गही है इसका मतलब अर्विन केजरिवाल के 28 तारिक को जब रेमांट पुरी हो जायेगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज ये है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दार दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के गविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका لेगन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ द पाजचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों को नहीं गायब है क्या ED के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगे और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो ल शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद यह खबर जो भाब बैसे आई है वो यह कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नहीं थी बनाई थी वो फोन कहा है तो उसके बारे में कुछ पश जवाब नहीं आया बिनके पर जाता है क्या मैसेज़े एक्सचेंज हुए किस ने किस से बात की पैटन देखे जाते हैं तो इसका केज्रिवाग देखे अब भी देखे ऑब बन देखे काम करना इसमें बाकी है आप इसकी अप्लिकेशन देखिए एडी की जो अभी आपके सम वादता बता रहे थे एडी अभी भी कह रहा है कि उसे प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढूनना बाकी है तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वो जो है एविडेंस के तौर पर सामने आए अगर आप फोन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देख लेकिन यह सारी चीजे भी तो जांच के दाएरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है क्या ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अरविन केज़िवाल जब उनकी बात आएगी तो एडी दुवारा उनकी जो रिमान तो चलिए अपराधियों का समझ वहाता है यह भष्टा चार करने वाले शातिर अपराधियों जैसा बरताओ कर रहे हैं यह नि मंत्री के 44556661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं हम वेब सीरी जो गयर हम देखते हैं कि पहले हम कोई अपराध होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका evidence खतम कर दो वो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उ उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिखने हैं लेकिन अगर यह idea भी कह रही है कि procedure of crime हमको ढूड़ना है हमको पूरी chain है वो हमको पता लगानी है तो आम आदी पार्टी तो फिर कहीगी कि हम तो शुरूआत से कह रहे हैं आपको पता ही नहीं कौन सा पैसा कहा क कहां से बाते आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है बार शेर मारकेट में लगा दिया दिखेज है यह बड़े complicated crime होते हैं और complicated crimes के लिए ही यह agency बनाई गय और नहीं कि अपने complicated crime होते हैं कि किस तहाँ से पैसा किस तहाँ से मूव वहा उसे और यह हो जाता है के कविता अप्रूबर बनती है तो फिर तो यह पूरा केसी खुल खतम ही हो गया फिर समझ लिए क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने सौ करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुख्या के कविता तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है उनको बनाने में काम्याब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिल्कुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्य वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर कि क्या होता है मैं ये कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दिन पहले हम लोग ये चला भी रहे थे कि सायद वो बन जाए दूसरी बात हम लोग ये भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स ऑफ क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग ये जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खूलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक ड प्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खूल कर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्था जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजे नायर पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया इंसारों के कविता की बात हुई हाँ सबसे बड़ी बात थी ये जिकर ही चल रहा था कि के कविता को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रीम कोट का उप प्रूंस के जो फैसला फैसला्इ सुप्रीम कोट का उन कर णा सबस्तार 법 dil बहिएुग तो फैसलाइन को घ्रफ्तार नहीं कर सकती इसके कारण वार मुझ видим कलो मुझे ने अगर आरोपी देखें तो दो यूत बकॉल एडी, दो यूत मुख्या आरोपी हैं, अर्विन केजरिवाल और केकविता, एक ने पैसे दिये, दूसरे ने पॉलिसी बनाई, ने, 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 पैसा कहा से चला, पैसा चला है है हैदराबाद से, ने, पैसा चला साउट से, आया आ आदमी पाटी में किन-किन लोगों की भूमकाथी, उसमें मनिश शोदिया भी है, यह भी है, यह पुलिटिकल लॉंडरिंग का केस है, वही जो बात हम लोग कर रहे है, अब देखे, कभी भी आपने, मुझे तो यादनी बाकी लोग मुझसे जादा जानकारें बताएंगे, कोई भी ऐसा कोई केस हो, और ऐसा कोई कंप्लिकेटेड केस हो, उसमें कभी कोई बड़ा लॉपी जो होता है, खासकर कोई पॉलिटेशन, वो कभी अप्रूबर नहीं बनता है, कभी वह सरकारी, कभी एट नहीं करेंगा, कि हाम मैंने यह यह किया था, और मैं सर्कारी कभी होता नहीं है कवीता की बात सुन्वा देता हूं सर फिर आता हूं तो के कवीता कह रही है मैंने कुछ गया नहीं है यह फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है यह money laundering का मामला नहीं है political laundering का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका यह मानना है कि के कविता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं बड़े-बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं दूसरा यह नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का दूर दूर तक कोई रादा है अब इडी को मेहनत करने पड़ेगी इनकों पर भी दोश साबित करने के लिए अगर और लोग कर्विन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपी हैं तो उनके उपर भी समीर जी के कविता अगर अप्रूवर बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा इडी के लिए प्रूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवर बन चुके इसके अंदर समीर महिंद्रू बन चुका है देखिये पूरा जो मामला है पैसा हमाला का रहता और प् with आयए पहँच और इन्हों निस नाष्म इसतमाल क्या इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेकर ठीक डेखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि ये पैसा पूरा हवाला से आता है तो बहुत मिश्किल है और पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90 परशंट जो इस तरह के कैसे होते फानेशल कराइन के उसमें भारतिय कोई इजन से इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह वाला के जोड़ सके यह जरूर पता कर ले थी कि पैसा आया है लेकिन वह कोड में प्रू नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माद्यम से आया पैसों में इतने ज्यादा इन्वालमें करोड रुपया दिया है अभी तक उसकी लिए इस्टेबिश नहीं हो पाई कि वह पैसा किस माद्यम से और कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है आप अग्भी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया फ़लाने ने कह दि कि रखते नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूल बन जाता है तो कई बार कोट में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वह यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने ह होलसेलर को पांच-5% के जैए कि 12% प्रॉफिट दिया किस बात वह तो नीती तोर पर हम कहा सकते हैं किसली दिया वो आमार्द देखे तो रेवनियू का काम है ना कि रेवनियू कमाने के लिए आपने क्या किया देखे इसमें बड़ा इंपॉर्टन है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किये आ आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत ज़रूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां बोला यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां हो पैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं कि चाहिए बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने द किसी इंटेंशन है में चीज़ और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप देहान दीजिए जब CBI करप्शन के केसिस में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पे दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि एविडेंस किस बाइससेंस लेने वाले को लाव दिख़ भए जहान दुकान नहीं होनी चाहिए वहाँ दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती कहिन की कुछ गरबर होई अब वो गर्बड हुई तो कहा हुई तो पकड में आता है कि एक South Lobby है जिसका शराब बेचने वाला वो यहाँ आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल रहता है तो किसके-किसके घर पर रुटिंग होती है उसमें संजय सिंग भी पकड़ में आते हैं मनी शिसोदिया सीधे-सीधे उस पॉलिसी को बनाते है और उस सब के ऊपर जो कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है। कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है एडी, तो सभाविक है कि उसमें अर्विंद केजरिवाल प्रूप है। जारी की थी जिसमें उपर लिखा था, सरकारी आदेश, ओफिस अफ चीफ मिनिस्टर अफ दिल्ली, ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया। लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है। और मुझे अर्विन केजरिवाल जी नहीं कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को, टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें जनता की चिंता हो रही हैं उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा और कैसे जेल से धड़ाधर अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं इस पर बीजेपी ने अब लजी से शिकायत कर दिये दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि ये परजरी है ये शिघ्टिया जाली है ये दिल्ली पे बैठकर यहीं बाहर बैठकर सरका चिछिटिया निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयो किया जा रहा है और इस पर तुरंद रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के उपर जो ये आदेश पर उसके हम लोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त किये वो मैं आपको बता दू के कविता जो की बियारेस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैयारी च कोट में पेच किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लहाजा अब एडी को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता के कविता ने बेटे की परिक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे कि इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है कि देखे सुरव आभी की बड़ी खबर ये है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अपरेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगूलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें ये इडी यह कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का यह कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोड के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत दूमिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजुदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इलिए ने इल्इप ओर्टिन यहां लिखे सौर्फ कि आर्थिक अपराथ की जाच सामान्यपराथ की जाच से जादा कटिन है क्योंकि आर्थिकशित करने वाले साधन संपन्य और प्रभावशाली इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और यह बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपे आम आदी पार्टी के नेताओं को दिये गए जो 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो ED जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाज कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग हैं यह जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाज कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो ED के कस्टडी में है यह बहुत ही साधन संपन लोग है और यह जो जाज करना बहुत है इक तो यह बड़ी ख़बर आपने बता दी कि इनकी जमानत की अर के कविता से पूछा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जय तैलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके ओपर यह आरोप लगाए गया है जो एरेस्टिम की गई है वो इसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कविता से पूछा था कि क्या सरकारी गवा बनेंगी लेकिन अब जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ अतुल बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवा बनेंगी या नहीं यह कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 इडी ने रिमान नहीं मांगी है या जब इडी जो है बेल को अपोस्ट नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो है वो बाद में सरकारी कवाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाब बनती है तो मलब अरविं पहले ज़रा इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशल रिमांड यानी जेल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या इडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवा कर रहे हैं और जो दिखाना चाहरे थे अब उसका फर्क कम हो यह यानि एक तरह से कहना कि हासी के अधाथ ऑफ्तारी वुए थी तब ही कहल गया था कि इसका मतलब रहे हैं कई कविता कि गिरफतार 요즘 क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने डिली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिए लाइसेंस उसलोगिकी सकत है दिल्ली सरकार में हुआ, शराबनीती किस ने बनाई, मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो E.D. सबसे जादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बाचीत हुई, उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्या वो कह रहें कि फोन ही गायब है क्या E.D. के पास वो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो E.D. के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद E.D. की तरब से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीजे हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली ख़बर के बाद से ऐसा ही विशेसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे ने पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गए हैं कई फोन टूट गए थे फोन बदल गए थे और फोन जो है यह या एलेक्ट्रोनिक एविडेंस जो भी गैजट्स हैं वो बहुत महत्पून इस् पर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है इलेक्ट्रोनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आपी अगर बन जाएं प्रूवर तो इसका केजरी वाज़ी के बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरो किसी पर लगते हैं तो वह जरू दूसरी और देखिए अर्विन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देखिए एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नो उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच म आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीज़े भी तो जांच के दाएरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है ये सब चीज़े जो है इस सब की जांच कर रही होगी और ये ही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीज़ों को उनसे पूछ सकी आप प्रवेश जाते हैं ना कि जैसे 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 पुलिस थोड़ा आइडवांश होते जाती ऐसे इत नहीं की कहा है अब यह मतलब इसको किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को लिए आएगा जैसे शातिर अपराद ही काम करते हैं कि पहले हम कोई अपराद होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिख रहे है तो नादेव स्केम देखिये उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए है वहाँ पे कहां कहां से बाते आरही है उनोंने अब जो पता चल रहा है कि उनोंने पैसा फिर मार्किट में लगा दिया यह जो है बड़े यह गाई और ओध これ क्राइम होते हैं और उस अहीर के कविता अप्रूवर बनेंगे अब आप के कविता की भूमिंगा को जरा समझेगा और अगर ये हो जाता है के कविता अप्रूवर बनती है तो फिर तो ये पूरा केसी खुल खताम ही हो गया पिर समझेगे क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने सौ करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया यह कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये ED का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामियाब हो जाती है ED तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ पूझा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेडित हैं मेरा कोई इसामें इससले ना देना नहीं है आज भी उन्होंने जैयत आलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर के क्या होता है मैं कहना बड़ा मुछिकिल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग ये चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग ये भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स अफ क्राइम्स के अंदर हम लोग ये जिक्र कर रहे थे कि गुआ के पंद्रह जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी अप्रूबर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड चो कर पा रहे हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई द्वारा है नहीं और दूसरी बात यदि वो अप्रूबर बन जाती है तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजे परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्वनेंट ब्रवस्ता जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजे नायर पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गए अमुक व्यक्ति पकड़े गए सबसे बड़ी बात थी यह जिकर ही चल रहा था कि के कविता को गिरफतार क्यों नहीं किया गया है और वो Supreme Court का उनके जो फैसला प्यास प्सक्राइब करें तो हुआ है सब्सक्राइब पैसा चला साउट से आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी उसमें मनिश शुदिया भी है यह भी है यह भी है यह पुलिटिकल लॉंडरिंग का केस है वही जो बात हम लोग कर रहे हैं अब कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझे जादा जानकारें बताएंगे कोई ऐसा कोई केस हो और ऐसा यह इतना ऐसा कोई काई बड़ा आरूपी जो होता और खासकर कोई पॉलिटेशन वह कभी अप्रूवर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़्मिट नहीं करेंगा कि हां मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूं मैं बाकी बात इन जो आपको बता जेता है और उसा कभी होता के कभीता की बात सुन्वा देता हूं सर फिर आता हूं प्रिटिकल ओंटरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमड़ी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमड़ी है के कभीता सबका यह मानना है सबका यह मानना है कि के कभीता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका क्योंकि देखें इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं बड़े वकीलों की सलाह इनको यह होती है आप इससे मत स्विकार करिए बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर धूर तक को इरादा है अब इडी को मेहनत करने पड़ेगी इनको इनको इनकी ओपर भी दोश साबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपिये तो उनकी ओपर भी सम जी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाब नहीं रहता है वो सिवेक परची पर पैसा चलता है इडी को ये प्रूव करने के लिए कि हैधराबास ये पैसा चला और यह मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने से गोवा में इस्तमाल किया इसके लिए पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि ये पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है और पैसा को एर्विन केजिवाल ने हात में लिया नहीं होगा हवाला का पैसा संदेश की माद्धम से आता है संदेश की म जोड़ सके ये जरूर पता कर लेते कि पैसा आया है लेकिन वो कोड में पूरू नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माद्धम से आया वो पैसों में इतने ज्यादा इन्वाल्में चलता है मैं पैसा आया कहां से कैसे आया ये तो पता नीच चलेगा लेकिन पैसा मुश्किल होता है अब आगी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया उसने कह दिया फ़लाने ने कह दिया आपका केस सारा जो है किसने क्या कहा उस पर बेज़्ड है था पर कुछ निये किसी के पास कोड के अंदर भी अप्रूवल अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अप्रूवल बहुत बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट किजेगे 12% प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया बचाने के लिए होलसेलर को हम दुगना पर प्रॉफिट देंगे यह तो रेवन्यू का काम है ना कि रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अप्रूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गल्ती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो में सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अप्रूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहद जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां बोलाब यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं कि चाहिए बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए किसी बी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक्स सब में खर्च कर दोई वो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले गि उसने दो नमबर से कमाँ वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला आप किसी भी जगापर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब CBI करप्शन के केसे में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते ह यह बिल्कुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन यह जो एडी का मामला आया यह आया ही इसलिए है आप इसको समझे जब आपका इंटेंशन दिखरा है पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वाले को लाफ दिखरा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहाँ दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब यह सारी चीजें मिलाखर दिखाती है कहिन कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहा हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लॉबी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां का आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं। यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है। कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा। जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है एडी, तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है। और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया, हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं। जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतीशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, ओफिस अफ चीफ मिनिस्टर अफ दिल्ली, ये सारी बातें इस बार वो कागज उन्होंने नहीं दिखाया। तो केरजलीवाल का आदेश भगवान के आदेश के समान हैं। निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर, सिरसा, बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखे है और उन्हें एडी को भी चिठी लिखेए ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठिया निकली है तो बताइए सच्चाई क्या है और ऐसा नहीं है तो आप भी कारवाई कीजे इसक्यूपर उसकी हम लोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दूँ के कविता जो की बियारेस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है ऐसा लग रहा है और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है लिहाज़ा अब E.D. को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाएक खिरासत ने भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस अवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के अप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वह सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजूदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडीन इंपोर्टेंट यहां लिखिए सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामान्य अपराद की जाच से जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिख्था है और यह बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आम आधी पार्टी के नेताओं को दिये गए 292.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर कर कोई जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जैतलंगा ना बोल रही थी लेकिन उनका कहना साखती है और उसके बाद फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की E.D. कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उसे पूछताच की गई ये E.D. ने कोट के अंदर भी का क्या अर्विंद केज़िवाल को आमने सामने बिठाकर पूछताच की गई ये अभी ऑफिशली डिकलेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोट में बताया गया और नहीं E.D. ने ऑफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरव थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा क्या अर्विंद केजरिवाल और के कविता का आमना सामने बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अकसर यही हुआ है कि जब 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 जो है E.D. ने रिमांड नहीं मांगी है या जब E.D. जब बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगए अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी कभाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कभाब बनती है तो मतलब अरविंद के जिरिवाल को लेते हैं बहुत बुरी ख़बर होगी कि आज की कहानी कुर्सी के मेमानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर्षः हर्षबाधन दिरपाठी जी इस्टूडियो में इस्वागत है राहुल माझन जी हमारे साथ है, राहुल की बात रेमांट है, इसका मतलब अर्विन केजरिवाल के 28 तारीक को जब रेमांट पूरी हो जाएगी, और उनको पेश किया आएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा प्रवाइब निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बाचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा कि अब वो कह रहे हैं कि फो नहीं गायब है और ये सब जाच करने के लिए रिमान ज़्यादा पुखता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो E.D. के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद E.D. की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीजे हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बादा ऐसा ही विशेश सोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे ने पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गया है कि क्या मैसेजेश एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है उन नंबर का मेल किया जाता है फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और ये भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो ये सारी जानकारियां जो हैं electronic evidence के तौर पर जो है सामने आपकी है अभी भी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें बागी है आप इसकी application देखिए एडी की जो अभी आपके समवाधता बता रहे थे इडी अभी भी कह रहा है कि उसे proceed of crime जो है उसको ढूनना बाकी है तो proceed of crime इस मामले में बहुत जादा बड़ा evidence है उसको इडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपर कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अर्विन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखिए एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नु उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीज़े भी तो जांच के दायरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन पराद ही हो जैसा बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 44556661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराद ही काम करते हैं हम वेब सिरी जो गयर हम देखते हैं कि पहले हम कोई अपराद होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो वो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिखने है अगर ये प्रोसीड आफ क्राइम हमको ढूड़ना है वो पूरी चेन है वो हमको पता लगानी है तो आम आद्मी पार्टी तो फिर कहीगी कि हम तो शुरूरात से कह रहे हैं आपको पता ही नहीं कौन सा पैसा कहां का पैसा कहां गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव एजनसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांस कर रहे हैं उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब पता च देए सारी चीज़े हौती है और यह बंढ़ेंगे अब आगर फररा की सी खुल खता मी हो गया पर σमझा चोंगी० की के सौक्ण करोड़ रुपई दिये दिल्ली के दिल्ली में आम-ादनी पार्टि को इस पॉलिशीं के जरीए उसने नहीं आ चामाया आम-ादनी कविता तो अगर आप कविता अप्रूबर बन जाती हिंगा उनको बनाने में काम्याब हो जाती है इडी तो फिर तो यह केस बिलकुल खुल गया पिर तो सब आज भी उन्होंने जय तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर किया होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जा है दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो को पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और यह उ दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्था जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजें नायर पकड़े गए अमुक वेक्थी पकड़े गए अमुक वेक्थी पकड़े गई के कविता की बात हुई कॉल ईडी दो यू तो मुख्या रूपी हैं अर्विन केजरिवाल और केकविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई ने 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 पैसा कहां से चला है थिक बाद से ने पैसा चला साउथ से आया आम आदमी पार्टी ने आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगो उसमें मनिश शोदिया भी है यह भी है यह भी है यह पॉलिटिकल लॉंडरिंग का केस है वही जो बात हम लोग कर रहे हैं अब देखे कभी भी आपने मुझे तो याद नि बाकी लोग मुझसे जादा जानकारें बताएंगे कोई बी ऐसा कोई केस हो और ऐसा ये इतना ऐसा कोई कॉम्प्लिकेटिट केस हो उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता और खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रूबर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़िट नहीं करेगा कि हा मैंने ये किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूं मैं बाकी बात है जो मैंने कुछ किया नहीं है ये फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है ये मनी लॉंटरिंग का मामला नहीं है प्रिटिकल लॉंटरिंग का ये मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका य है ऐनकी मिलते हैं बड़ेगे वकीलों की सलाह इनको यह होती है नेतालोग है अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी अपनी नहीं पिताजी की में राजनीती खतम हो जाएगी इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवल बनने का धूर धूर तक कोई रादा है अब एडी को मेहनत करने कुछ थाबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग कर्विन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपी है तो उनके उपर भी समीर जी के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा एडी के लिए परूव करना पहले भी साथ लो पहुचा और इन्होंने से गोवा में इस्तेमाल किया इसके लिए उन्हें पैसो का ट्रेक रेकॉर्ड डेखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है और पैसा को एरविन केजीवाल ने हाथ में लि लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसा होते फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह हवाला के लिंक जोड़ सके यह जरूर पता कर लेती कि पैसा आया है लेकिन वह कोड में प्रू नहीं क आया है तक अभी तक कह सकते हैं समेर मेंदरू नहीं कह दिया और सरकारी कावा बन चुके उन्होंने का मैं एक करोड रुपया दिया है अभी तक उसकी लिंक स्टेबिश्ट नहीं हुआ है कि वह पैसा किस मादधम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मिश्किल होता है आभागी पैस यही तो कह रहिए है आप इस ने कह दिया उसने कह दिया प्लाने ने कह दिया अपका केस सारा जो है उसने क्या कहा उस पर पैस理 Cambodia ईसी के पास अपरादि हो नहीं होता कि अपरादि एधा तो को कोट में यह भी माना जाता है कि वो अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यूं आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट कि जाए के 12% प्रॉफिट दिया किस बात के लि कि रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप प्रूवर बनाते हैं तो वो संशे तो त सबसे बड़ा सवाल है कहा है उपैसा ये सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि अच्छा ये बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गा गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए अप राधी नहीं होगा हो देखे ज़िए ये जो साबित होगा है पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वह बहुत जबर्दस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसक पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तोर पे दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि एविडेंस किसी भी चीज में वह पुखता जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन यह जो एडी का मामला आया यह आया ही इसलिए है आप इसको समझेए जब आपका इंटेंशन दिखरा है पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वाले को लाफ दिखरा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दु इसलिएटर का काम के कविता करती हैं वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाव में जाता है। कौन कौन उसमें involved रहता है तो किसके किसके घर पर meeting होती है उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं मनी सिसोधिया सीधे सीधे उस policy को बनाते हैं और उस सब के ऊपर जो इनका media management PR management वाला आदमी रहता है आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं विजय नायर उससे जब ब evidence कहलाएगा कहीं सब देखे जो criminal matter होता है मैं मुझे बहुत ज्यादा लीगल जानकारी नहीं है लेकिन collaborative evidence के तहद जो है criminal offense में काम होता है उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं उसी आधार पर proof होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात चीज के बाद में काज़ा है proceeds of the crime कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए 20 करोड पकड़ा जाए और भाई आज की दिन में कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है ED तो सभाविक है कि उसमें उसमें अर्बिंद केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आम उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi ये सारी बाते इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की शिक्षा स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निर और वो कह रहे हैं कि कोई भी और व्यक्ति होता उसको किसकी चिंता होती अपनी चिंता होती लेकिन इस बगभी जेल में भी आईडी की कस्टिडी में भी अर्विन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही हैं उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा और कैसे जेल से बाहर बैटकर सरका चिठिया निकाली जा रही है और जीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए पर उसकी हम लोग बात करेंगे उससे पहले बिल्ली के शराब घोटाले से जूड़ी जो बड़ी खवर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दू के कविता जो की बियारेस के चीफ चंदशेकर राओ की बेटी है उनको शराब घोटाले में सरकारी गबाह बनाने की तयारी चल र गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राउजिविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ E.D. ने कहा कि के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है। लहाज़ा अब E.D. को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है। उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता ह इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है। अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ हुआ अतुल ब ज्युह दिया गया है के कविता को यानि की याप जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से उंतरिम जमानत लगाई ति उसमें यह कहा घैना था कि जब तक रेगूलर बेल नहीं नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के अप्लिकेशन कोड के अंदर लगाई थी सौरव वो अपने उन्होंने साफ साफ लिखा कि यह जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी की जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है और अप इडी ने इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामान्य अपराद की जाच से जादा खटिन है क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश आप भी पार्टी के नेताओं को दिये गए 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन के जिवाल जो एडी के कस्टेडी में है यह बहुत ही साधन संपन लोग है और यह जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुच रही थी तो मैंने कुछ यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जय तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर यह आरोप लगाए गया है जो एसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कविता से पूचा था कि क्या आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन अब जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री ह नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोट में बताया गया और नहीं एडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सवरव थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विन केज़वाल और के कविता का आमना साब अतुल बहुत शुक्रिया इडी ने रिमान नहीं मांगिया या जब इडी बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगयागर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी कवा बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवा बनती है तो मतलब अरविंद के जरीवाल को लेते हैं बहुत बुरी ख़बर होगी के आज की कहानी कुर्सी के मेहमानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर्षपरधन धिरपाठी जी स्टूडियो में स्वा हो गई है इसका मतलब अरविंद के जरीवाल के 28 तारीक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या इडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फरदर कस्ट हमेगी इडी मांगि गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्वंद के जरीवाल के साथ भी आगे शायद गहीं होगा तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि भई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकर आप केकविता की गिरफितारी क्यों हो रही है कि वह उस लॉभी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर यह नीती और नीती के जरिए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देने हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांड तो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगी और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब पूसता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीजे हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाह बनने वाली ख़बर के बा तो उसके बारे में कोई सपस्ट जवाब नहीं आया बिन के जिवाल जी की तरफ से ऐसा ही ब्योनी शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे ने पूछा गया तो पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या फिर यह पता चलता है कि क्या मैसेजेश एक कब बात हुई है उनमबर का बेल किया जाता है फिर उन नमबरों को ट्रेस किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है जो है steeds गर बन जा आप बापर तो इसались कीजरी वांब करना इसमें बाद कि या आप उसकी application देखिए एडी की जो अभी आपके समवाधता बता रहे थे एडी अभी भी कह रहा है कि उसे proceed of crime जो है उसको ढूनना बाकी है तो proceed of crime इस मामले में बहुत जादा बड़ा evidence है उसको एडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग है अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वो जो है evidence के तोर पर सामने आते हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कही न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नू उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही है रूच अब कितना गलत लेकिन यह साड़ी चीज भी तो जांच के दायरे में आ जाएंगी किती क्या आईशा पैसा आया है ये सब चीजे जो है मit织 लगता है जांच干 सहरी होगत है और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो एडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सकी आड़ा प्रवेज सामिस में एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे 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 पुलिस थोड़ा एड्वांस होती जाती हूँ से पराधी अपराधी भी आध मांगे जाते हैं मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीज़ें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार-बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं अजिसकेटिव एजनसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांच कर रहे हैं महादेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहाँ पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए ये बड़े कॉम्प्लिकेटिड क्राइम होते हैं और के कविता अप्रूवर बनेंगे hell, के कविता के भूमिका को चारा समस्जेए और अगर ये हो जाता है के कविता अप्रूवर बनती इनो पिर तो ये पूरा오 केसी खताम ही फिर समझेए क्योंकि के कविता उ साउथ लॉबी को represent कर रही हैं जिस पर आरोफ है कि उसने 100 करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और साउथ लोबी की मुक्या के कविता है तो यह दि हम बयान पिछले दिनों का ले लें, कोट से बाहर निकलते हुए, तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा, मेरे खिलाफ जो भी आरोप है, वो राजनीती से प्रेरित हैं, मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है, आज भी उन्होंन पर बन जाए, दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी, कि जो प्रुशिट्स अफ कायम्स के अंदर जो है, हम लोग यह जिक्र कर रहे थे, कि गोआ के 15 जो आम आदमी पाटी के जो उन्होंने कहा, उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं, और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं, तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे, लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा, अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूबर की भूमिका में नहीं है, और यह उनकी बातचीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड जो कर पा रहे हैं, वो हैं, कल जाकर के हो जाएं, तो इसमें कोई दोरा हैं नहीं है, और दूसरी बात, यदि वो अप्रूबर बन जाती हैं, तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुल करके बाहर आ जाएगी, तब फिर अर्विन केज कर रहे थे, कि विजे नायर पकड़े गया, अमुक व्यक्ति पकड़े गया, अमुक व्यक्ति पकड़े गया, अमुक व्यक्ति पकड़े गया, इन सारुक के कविता की बात हुई, हां, सबसे बड़ी बात थी, ये जिक्र ही चल रहा था कि के कविता को गिरफतार क्यों नही कि कविता के कविता प्रूबर बनेंगी अभी अगर आरोपी देखे तो दो फिटी बकॉल फिर औरे रोपी हैं अर्वीन केजरीवाल इडी ने क्या दिया यह मुख्य साधिश करता है वो सही बात है वो सही बात है लोग बात करने हैं आपके कविता क्या रही है Money Laundering का केस नहीं है यह यह Political Laundering का केस है वो ही जो बात हम लोग कर रहे है कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझे जानकारें बताएंगे कोई भी ऐसा कोई केस हो और ऐसा ये इतना ऐसा कोई complicated केस हो उसमें कभी कोई बड़ा रोपी जो होता है और खासकर कोई politician वो कभी approver नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़िट नहीं करेगा कि हाँ मैंने ये किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूँ मैं बाकी बात हैं जो आपको बता लिए कभी होता नहीं है कभी ता की बात सुनवा देता हूं सर फिर आता हूँ बिजेपी और फिर अठीड बीजेपी ये वो देता हूँ कभी ता कह रही है मैंने कुछ या नहीं है ये फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है ये पर मनी लॉंडरिंग का मामला नहीं है पोलिटिकल ओंटरिंग का ये मामला दिखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका ये मानना है कि के कविता सुत्रधार हैं इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इसे इनका क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं बड़े बकिलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत सुविकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं दूसरा यह नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी राजनीती खतम हो जाएगी पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता है और हवाला के पैसे के लिए कहा जाता है कि हवाला के पैसा हवा में उड़ती ही पूंजी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाद नहीं रहता है वो सिवेक परची पर पैसा चलता है इड़ी को ये प्रूब करने के लिए कि हैधराबास ये पैसा चला और ये मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने इसे गोवा में इस्तमाल किया इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि ये पैसा पूरा हवाला से आता है तो बहुत मिश्किल है और पैसा को अर्विन केजिवाल ने हाथ में लिया नहीं होगा हवाला का पैसा संदेश की माद्धम से आता है संदेश की माद्धम से डिल्वर हो जाता है तो अगर गोवा के जो मिदवार आपके राएंगार वो यह कहते भी है कि हमें पैसा मिला है तो उन्हें ये प्रू करना बहुत मिश्किल होगा है ये पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे होते है फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वो हवाला के जोड़ सके लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना खर्च होगा लेकिन ये एडी को स्टबरिश करना कि ये पैसा हवाला से आया तक अभी ता कह सकती है समेर मेंदरू ने कह दिया और सरकारी गवा बन चुके उन्होंने का मैंने एक करोड रुपया दिया है अभी तक उसकी लिंग स्टबरिश नी उपाई कि वो पैसा किस मादम से कैसे डिलेवर हुआ है माना जाता है कि वो अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यूं आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट कि जाए कि 12% प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने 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 रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत ज़रूरी है तो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उन पैसा यह सवाल लोगों के पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप जहान दीजिए जब सीबी आई करप्शन के क पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जो के रिश्वत की तोर पे दिये जा रहे होते तो इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि evidence किसी भी चीज में वो पुखता evidence की जरूरत बहुत है आप कुछ करते हैं ने ने मैं वही कह रहा हूं ये बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो अग्दम सच है लेकिन ये जो ED का मामला आया ये आया ही इसलिए है आप इसको समझे जब आप का intention दिख रहा है policy से सरकार की बजाए license लेने वाले को लाभ दिख रहा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब ये सारी चीजे मिलाकर दिखाती कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक South lobby है जिसका शराप बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती है कि हमारा आदमी है भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है तो यह सब क्या सरकमस्टेंचल एविडेंस कहलाएगा क्या है यह सब देखे जो क्रिमिनल मैटर होता है मैं जो मुझे बहुत ज्यादा लीगल जानकारी नहीं है लेकिन कोराबरेटिव एविडेंस के तहद जो है क्रिमिनल ओफिंस में काम होता है उसके आधार पर आप जेल जा सकते हूं उसी आधार पर पूफ होता है क्यों पैसा लेने वाला है यह वहां तक पहुंच जाती है एडी तो सभाविक है कि उसमें इसमें अर्बिन केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतीशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लेखा था सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi ये सारी बाते इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की शिक्षा स्वास्त मंतरी भी है दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे अर्विंद केजिरिवाल जी अर्विंद केजिरिवाल को दिल्ली की जनता की चिनता हो रही है उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा और कैसे जील से धड़ा धड़ अर्विंद केजिरिवाल के आदेश निकल रहे हैं इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी का वाई की दिकाल रहे हैं और जीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरूप्यों किया जा жा रही है और इस पर तुरंध रोग क लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर सिर्षा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखी है और उन्हें इडि को भी चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठीया निकली है तो बताईए सच्चाई क्या है और उसके हम नोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दूँ के कविता जो की ब्यारेस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है ऐसा लग रहा है और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लहाजा अब E.D. को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उन्हें अब नियाई की रासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी इसे उस सब्सक्राइब गई यह कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जैसी के एप्लिकेशन कोड के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत कर रहे हैं और अप्राद के जरिये कंवाई गई आयका पता लगाने की कोशिश क कर रही है जो लोग प्र Those से आई से जुड़े हुए हैं उनका पता लिगाने की कोशिश कषिश सकती है अगर उनको जबावेदा जांच को प्रभावित कर सकती है और एक इन इक असमाज के ए शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो कि पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिख और यह बताया गया कि 100 करोड रुपय की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आम आदी के कवीता जो जिनकी जाज कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो एट के कस्टडी में है यह बहुत ही साधन संपन लोग है और यह जो जाज करना बहुत है इनको जुडिशल कस्टडी में यानि जेल भीजने का आदिश कोट ने दिया है अब क् के सरकारी गवाब बनने को लेकर कुई जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुंच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उप करा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की E.D. कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूच्टाच की गई ये E.D. ने कोट के अंदर भी का अर्विन केजरिवाल और के कविता का आमने सामने बिठाकर उनके लिए अर्विन के पूच्टाच पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या E.D. जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किसने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बाचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा कि अब वो कह रहें कि फो नहीं गायब है क्या ED के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थी कि यह यह चीजे हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बादा इसा ही विए शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उन जब फोन के बारे ने पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गया है कि क्या मैसेजेश की इक्सचेंज हुए किस ने किस से बात किपर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है उन उनWe this ले तर नंबर को ट्रेसु की शा application देखिए एडी की जो अभी आपके समवादता बता रहे थे एडी अभी भी कह रहा है कि उसे proceed of crime जो है उसको ढूनना बाकी है तो proceed of crime इस मामले में बहुत जादा बड़ा evidence है उसको एडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पे आ रोप किसी पर लगते हैं तो भए जों कि फोन अपने Dry करते तो वह जो है Ab praising की तूर पर सामने आते हैं अगर आप फोन कर रहे हैं अगर आप की सब पन्नू पन्नू उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने दोजार चौदा से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना गलत लेकिन ये सारी चीज़े भी तो जांच के दाएरे में आ जाएंगी कि ऐ पैसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है ये सब चीज़े जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजिरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या शातिर अपराधी हो जैसा बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 44556661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आमाद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा ता है यह सब कुछ पता चल जाएगा तो इसका माहदेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उल्जे हुआ कहां से बाते आरही हैं उन्होंने अब जो पता चला रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए ये जो है ये बड़े complicated crime होते हैं और complicated crimes के लिए ही ये ऐज ledности बनाई गई है ये इतने complicated crime होते हैं कि किस तहां से पैसा किस तहां से मुव वह उसे किस तहां से black प्रफिया और अगर यह हो जाता है कि कविता अप्रूबर बनती है तो फिर तो यह पूरा केसी खुल खताम ही हो गया पिर समझें विख्या और अगर आप ऑपके कविता अप्र बनाने में रिफ इसी के सब्सकत करेंगे और समझेंट बनाने में कामियाब हुजाती है यह हुआ तो फिर तो यह केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे सौरब जो कही गविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगाना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर के क्या होता है यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रूशीट सब क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट जो कर पा रहे हैं हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई दोरा है नहीं और दूसरी बात दूसरी बात यदि वह एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजे परते खुल कर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्रवस्ता जो है वो तिहाड़ी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे की विजय नैयर पकड़े गया, अमुक वेक्ति पकड़े गया, अमुक वेक्ति पकड़े गया और वो सुप्रिम कोट का उनके उन पर था कि भई आप 13 मार्च तक उनको गिरफ्तार नहीं कर सकती इसके कारण वा जैसे ही वो तेरह मार्ज की गरफतारी का वो खत्म होता है पीरियड उनको गरफतार कर लिया जाता है मुझे तो नहीं लगता कि कविता के कविता अप्रूवर बनेगी अगर आरोपी देखे तो दो यूट एडी दो यूट मुख्या आरोपी है अर्विन केजरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई ने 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 पैसा कहां से चला जाए हैधरावाद से ने ने पैसा चला साओट से आया आम आदमी पार्टी ने आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमकाती उसमें मनिष शुदिया भी है यह भी है यह पुलिटिकल लॉंडरिंग का केस है वही जो बात हम लोग कर रहे हैं अब देखे कभी भी आपने मुझे तो यादनी बाकी लोग मुझसे जाधा जानकारें बताएंगे को और खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रूबर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़िट नहीं करेंगा कि हां मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूं मैं बाकी बात इन जो आपको बता जाए तो यह कभी होता नहीं है कि कभीता की बात सुनवा देत हूं सर फिर आता हूं मामला देखाई दे रहा है वकीलों की सलाह इनको यह होती है आप इसे मत सुिकार करिए बाकी हम लोग sleep दूसरा ये नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनिती खतम उतनी अपनी पृता जीरीवाल और बाकी लोग आरोपी एं तो इंके उपर भी समिय जी देखे के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा एडी के लिए प्रूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महिंदरू बन चुका है देखे पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता है और ह मामाधी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने से गोवा में इस्तेमाल किया इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड डेखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है और पैसा को एरविन के माध्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90 परशंट जो इस तरह के कैसे होते फानेशल क्राइन के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह हवाला के लिंग जोड़ सके यह जरूर पता कर लिए कि पैसा आय से आये तक अभी तक उसकी लिंग स्टेमिनिशनी उपाई कि वह पैसा किस माध्यम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है अब आधी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया उसने कह दिया फ़लाने ने कह दिया आपका बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो अरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोट में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए इस तो सांदेवाले का दिया ने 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 वह तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया व कुल्सिलर को हम दुगना प्रॉफिट देंगे तो रेवन्यू का काम है ना कि रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पाड़न करके एक विक्ति को आप अपरूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत ज़रूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहा है यही त उसके शौक हो सब में खर्च कर दे वो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो देखें लेकिन साबित होगा तबना देखे देखे पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप देहान दीजिए जब सीबी आई करप्शन के केसिस में पकड़ती है तो जान तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि एविडेंस किसी भी चीज में वो पुखता एविडेंस की ज़रूरत बहुत है आप कुछ करते हैं ने ने मैं वही कह रहा हूं यह बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन यह जो एडी का मामला आया यह आय जंदमीन की कुछ गड़बर हूई आप वह गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लौबी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करते हैं वो पैसा कहा कहां जाता है पंजाब और ग विजय नायर उससे जब बात करके कहते है अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है। उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आधार पर प्रूफ होता है। कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात चाहिए प्रूसीट सब्द क्राइम कि आप किसी कहां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में वो कैसे आधा हैं और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया, हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को, टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं, इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़े ठीक से हो, और उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा, और कैसे जेल से धड़ा-धड अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये, दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये, और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉरजरी है, ये चिठियां जाली है, और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है, और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए, और मंत्रियों के ओपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं, उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए, मनिंदर सिरसा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठ्थी लिख की है, ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठ्थिया निकली है, तो बताइए सच्चाई क्या है, और ऐसा नहीं है, तो आप भी कारवाई कीजे इसक्यूपर, उसकी हम लोग बात करेंगे, उनसे पहले, दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया, तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी, थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के रावज जेविनी कोर्ट में पेश किया गया था, और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है, जो भी उनसे सवाल पू कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है, देखे सुरव आभी की बड़ी खबर य जहेंगी, जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी, उसमें ये कहा गया था कि जो रेगूलर बेल जो के कविता के वक्किलों की तरफ से लगाई गई थी, उसमें ये एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए, जोकि रेगुलर बेल लगाई इस पर के कविता के वकीलों का यह कहना था कि जब तक रेगुलर वेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी करके सुनाओं कि इस मामले में इडी चो आरोपी की भूमिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई है का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग कि अपराद की जांत सामान्य अपराद की जांत से जादा कटिन है क्योंकि आर्तिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कटिन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिके सब्सक्राइब रही है इसलिए में गवाले से कविता ने कमाई तो पूरा जो इडिजो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो सीएम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्व बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुच रही तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर यह आ कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूच्ताच की गई यह एडी ने कोट के अंदर भी का क्या अर्विंद केजडिवाल को आपने सामने बिठाकर पूच्ताच की गई यह अभी ऑफिशली डिक्लेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया और नहीं एडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विन केज़बाल और के कविता का आपनेट के लिए के कविता की जमानात की अर्जी खारज के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी अर्विन केजरिवाल के बहुत बरी खबर होगी के कविता के का इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशन रिमान जयानी जेल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अर्विंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुमकिन है कि उनको भी जेल हो या इडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक भार फिर फरदर कस्टड़ी माँगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्ट़डी माँगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें न कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि भई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे जादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बातचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्या वो कह रहें कि फो नहीं गायब है क्या ED के पास तो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगी और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े व बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद यह खबर जो भाब बैसे आई है वो यह कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नीती बनाई थी उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिनके जेवाल ज देखें यह होता ही एलेक्ट्रोनिक एविडेंस से यह पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या फिर यह पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है उन नंबर का मेल किया पिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है उसको ढूनना बाकी है तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिसफे आरोप किसी नहीं पी אלहीं जो को जो है अगर जो फोननी नीए है और और सब्कसिदे कर रहे हैं तो गलतों को देखिए और की मुश्क्रे आप और बंबडने वाइग अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पुन्णोव, उन्हों ने एक बयान दिया कि उन्हों ने चौधा से निज्mission आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्हों ने आपको पैसा दिया अब ये कितना सही या कितना लेकिन यह सारी चीजें भी तो जाँच के दाइरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है यह सब चीजें जो है इस सब की जाँच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान तो चलिए अपराधियों करने वाले शातिर अपराधियों जैसे बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 4455661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं हम वेब सिरी जो गयर हम देखते हैं कि पहले हम कोई अपराध होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो वो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख र अब यह भी कहरी है कि प्रोसीड ओफ क्राइम हमको ढूडना है हमको पूरी चेन है वो हमको पता लगानी है तो आदि पार्टी तो फिर कहीगी कि हम तो शुरुआत से कहरे हैं आपको पता ही निए कौन सा पैसा कहा का पैसा का गया पैसा इंवेस्टिकेटिव एजनसी कोई जादू की चड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो धो साल से जांच कर रही है पादेव स्कैम देखिए, उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं, वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं, उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया, देखें ये जो है बड़े कॉंप्लिकेटेड क्राइम होते हैं, और क क्या करोड रुपया दिया कि इड्ली अम आदनी पारटी को बन्वाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीब उसने तो माल कमाया ही कमाया малень amiga को उसने सो करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुख्या के कविता तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामियाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हु है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कुई इसमें इससे लेना मुश्किल है और दो-तीन दिन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रुशीट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो आम आदमी पार करने में वक्त लाएगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं नहीं है और यह उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड चो कर पा रहे हैं वह हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें को परते खुल करके बाहर आजाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट प्रवस्ता जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विजय नायर पक हैसला सुप्रिम कोट का जो एक उन पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती इसके कारण हो जैसे ही वो 13 मार्च के गिरफतारी का खत्म होता है पीरियड उनको गिरफतार कर लिया रहा आप जो बात कि मैं बिल्कुल सह्म होता है मुझे तो नहीं लग इसा चला साउथ से आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों कि भूंका थी उसमें मनीष्च शोधिया भी दो तो थे रहां और आपके जिरिवार होगा है ना इडिय ने क्या दियार ये मुख्य साजिश करता है वो सही बात है वो सही बात है ये आपके कवीथा क्यारी और ऐसा कोई कॉम्प्लिकेटेड केस हो, उसमें कभी कोई बड़ा रोपी जो होता हूँ, खासकर कोई पॉलिटेशन, वो कभी अप्रूवर नहीं बनता है। कभी वो सरकारी कभी एड़िट नहीं करेंगा कि हां मैंने ये किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूँ, मैं बाकी बात हैं जो आपको बता देंगा हूँ, खासकर कभी होता नहीं है। मैंने कुछ किया नहीं है, ये फ्रॉड केस है, फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है, ये मनी लॉंटरिंग का मामला नहीं है, प्रिटिकल लॉंटरिंग का ये मामला देखाई दे रहा है। सौरण एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है। आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है, के कविता, सबका ये मानना है, कि के कविता सुत्रधार हैं इसके, लेकिन जो भासा है उनकी, वो साप साप इसे इनका, क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़ वकीली मिलते हैं, बड़े-बखेर वकीलों की सलाह इनको ये ही होती है, आप इसे मत्विकार करिये बाकी हम लोग कर्थे, डूसरा ये नेता लोग हैं, अगर कुछ गलत किया है, मान लेंगे तो तो राजनीती खतम, इनकी ईनकी राजनीती तो कुछ नहीं है पिताजी की खतर बिल्कुल खतर हो जाएगी तो इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर दूर तक कोई रादा है अब एडी को मेहनत करने पड़ेगी इनके ओपर भी दोश थाबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी ल हवा में उड़ती ही पुझी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाब नहीं रहता वो सिवेक परची पर पैसा चलता है एडी को यह प्रूव करने के लिए कि हैधराबास से पैसा चला और यह मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने से गोवा में इस्त हमें पैसा मिला है तो उन्हें यह प्रूव करना बहुत मिश्किल होगा है यह पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसा होते फानेशल क्राइन के उसमें बाहरतिया कोई भी एजैंसी इतनी आया यह तो पता नहीं चलेगा लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना खर्च होगा लेकिन यह इडि को स्टबिनिश करना कि यह पैसा हवाला से आया तक अभी तक उसकी लिंग स्टबिनिश नहीं हो पाई कि वह पैसा किस माद्दम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है। सबसे बड़ा स्प्रमाण है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ हैं। कि आपने पॉलिसी बदली क्यों? आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट की जाएगे, बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए? ने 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 वो तो नीती तौर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया कि बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ओफ क्राइम आए। आप अप्रॉवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा। बिना पाड़न किया आप उसे अप्रॉवर नहीं बना सकते हैं। तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे। पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी? इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहद जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो क्या जहां पैसा गया है गयब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हूँ लेकिन साबित होगा तवना यह जो साबित है पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगापर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब सीबी आई करप्शन के केसिस में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ति पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जो के रिश्वत की तौर पर दिये जा रहे होते है तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि एविडेंस किसी भी चीज में वो पुक्ता एविडेंस की जरूरत बहुत है ने ने मैं वही कह रहा हूँ ये बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है अब ये सारी चीजे मिलाखर दिखाती है कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लावी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती है वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल रहता है तो किसके किसके घर पर बीटिंग होती है उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं यानि हमारे ब्याव पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता circumstantial evidence कहलाएगा क्या है यह सब देखे जो criminal matter होता है criminal matter होता है मैं जो मुझे बहुत ज़्यादा legal जानकारी नहीं है लेकिन collaborative evidence के तहद criminal offense में काम होता है उसके आधार पर आप jail जा सकते हैं उसी आधार पर proof होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात proceeds of the crime कि आप किसी के हाँ से 10 करोड पकड़ा जाए 20 करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है ED तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है दिल्ली में अभी भी अर्बिंद केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे अर्विन केजरिवाल जी नहीं कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को अर्विन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है उनकी बात मैं आपको सुमाऊंगा और कैसे जेल से धड़ाधर अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है फोरजरी है ये चिठिया जाली है ये दिल्ली बे बैटकर यही बाहर बैटकर चिठिया निकाली जा रहे हैं और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरूपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंध रोक लगनी चाहिए और मंतरियों के उपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर सिर्सा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखी है और उन्हें एडी को भी चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठीया निकली है तो बताइए सच्चाई क क्या है ऐसा नहीं है तो आप भी कारवाई कीजे इस क्यों पर उसकी हम लोग बात करेंगे उनसे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दू के कविता जो की ब्यारस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है उ और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लिहाजा अब एडी को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता के कविता ने बेटे की परिक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर ये है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस अवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज़ दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कवि कोड के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है इडी ने अपनी जो जेसी के अप्लिकेशन के कविता के खलाफ उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि यह जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच क लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपरात से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिशकर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वह सबूतों को नश्ट कर सकती है और मोजुदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडी ने इंपोर्टेंट या लाइन लिखिये सौरव कि आर्थिक अपराद की जांच सामानिया अपराद की जांच से ज्यादा कटिन है क्योंकि आरतिक करने वाले साधन संपन्द और प्रभावशाली इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपरात की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो कि पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और यह बताया गया कि 100 करोड रुपय की रिश्वत जो है व बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो सीएम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाज कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो एट के कस्टडी में है यह बहुत ही साधन संपन लोग है और यह जो जाज करना बहुत है इक तो यह बड़ी खबर है सोरब और हमने आज जब के कवीता कोर्ट रूम के अंदर पहुंच रही तो मैंने कुछन के कवीता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना तो जय तैलंगा ना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर यह आरोप लगाए गया है जो एर अहीं हुआ दस दिन की E.D. कस्टरी में के कवीता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उसे पूच्टाज की गई यह E.D. ने कोर्ट के अंदर भी का क्या अरविंद केजडिवाल को आपने सामने बिठाकर पूच्टाज की गई यह अभी ऑफिशली डिकलेयर नही किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोर्ट में बताया गया और नहीं एडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विन केज़वाल और के कविता का आमना साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देख अर्विन के जिरिवाल को लें बहुत बुरी over होगी के कविता को जुडियो में वह तुडियो में स्वागाते है के कविता को जुडियो में यानि जेल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टरडी मांगे जैसा केकविता के केस में दो बार कस्टरडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज ये है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें न कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लौबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से ब लवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांट जादा पुखता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के प सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बार ये खबर जो बाब बैसे आई है वो ये कि जो उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नीती बनाई थी वो फोन कहा है तो उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिन के जेवाल जी की तरफ से ऐसा ही ब पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या फिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है वो नंबर का मेल किया जाता है फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और य उसकी application देखिए एडी की जो अभी आपके समवादता बता रहे थे एडी अभी भी कह रहा है कि उसे proceed of crime जो है उसको ढूनना बाकी है तो proceed of crime इस मामले में बहुत जादा बड़ा evidence है उसको एडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं क electronic gadget evidence के तोर पर सामने आते हैं अगर आप phone destroy कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी है पन्नो उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंέ दोसरा चौदा से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठिन है खालिस्तानी उन्होंगे आपको पैसा दिया अब ये कितना या कितना गलत लेकिन यह सारी चीजे भी तो जांच के दाइरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो एडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके अधर प्रवेसर इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं कि जैसे जैसे पूलिस थोड़ा अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिये अपराधियों का समझ जाते हैं यह भरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आमाद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिखने है लेकिन अगर ये प्रोसीड आफ क्राइम हमको ढूडना है हम पूरी चेन है वो हमको पता लगानी है तो आमाद्मी पार्टी तो फिर कहेंगी कि हम तो शुरूरात से कह रहे हैं आपको पता ही नहीं कौन सा पैसा कहां का पैसा कहां गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव एजनसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांस कर रहे हैं उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब पता च दील किया गया यह सारी चीज़े होती है और यह मुश्किल होती है जाना देखे अब यह जो सवाल यह कि क्या के कविता अप्रूवर बरेंगे अब आप के कविता के भूमिका को जरा समझेगा और अगर यह हो जाता है के कविता अप्रूवर बनती है तो फिर तो यह पूरा और साउथ लॉबी की मुख्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है उनको बनाने में काम्याब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिल्कुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित है मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर किया होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जा है दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और यह उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट चो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें कोई द्वार है ने और दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते जो है वो तिहाडी होगा उसके थिरिक्ता और कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे की विजे नायरalımक वेक्ति पकड़े गया अंक वेक्ति पकड़े गयाई उन पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती है। जैसे इसटेरा मारच की गिरफतारी का खत्म होता है, पीरियड उनको गिरफतार कर लिए जाता है। मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अपरूवर बनेंगी अभी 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 तो अगर आरोपी देखे तो दोई एडी बकॉल एडी दोई तो मुख्या आरोपी हैं अर्विन केजरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये दूसरे ने पॉलिसी बनाई पैसा कहां से चला? पैसा चला है हैदराबाद से पैसा चला साउट से आया आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी उसमें मनिश शोदिया भी है तो मैं तो फ्यारा हूँ उसे उपर आप के जरिवार होगा इडी ने कहा दिया यह मुख्य साधिश करता है वो सही बात है वो सही बात है आपके कविता कह रही है money laundering का case नहीं है यह यह political laundering का case है वही जो बात हम लोग कर रहे है कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझे ज़्यादा जानकारें बताएंगे कोई भी ऐसा कोई केस हो और ऐसा यह इतना ऐसा कोई complicated case हो उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता है और खासकर कोई politician वो कभी approver नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एडबिट नहीं करेगा कि हाँ मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभा बन गया हूँ मैं बागी बात हैं जो आपको बता यह कभी होता नहीं है क्या कभीता कह रही है मैंने कुछ किया नहीं है यह fraud case है फर्जी case है और मुझे फसाया चा रहा है यह money laundering का मामला नहीं है political laundering का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह criminal से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगडते रहिए रगडते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका यह मानना है कि के कविता सुतरधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साफ साफ इससे हैं कि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं बड़े बड़े के वकिलों की सलाह इनको यही होती है आप इसे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं दूसरा यह नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का दूर दूर तक कोई रादा है अब E.D. को मेहनत करने पड़ेगी इनकी ओपर भी दोश थाबित करने के लिए अब फर्दार अगर और कर्विन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपी है तो उनकी ओपर भी समीर जी देखे के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा पैसा चलता है इडी को यह प्रूव करने के लिए कि हधराबास से पैसा चला और यह मामादी पार्टी के पास पहुंचा और इन्होंने इसे गोवा में इस्तमाल किया इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड डेखना पड़ेगा और वह लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मुझकिल है और पैसा को एरविन केजीवाल ने हाथ में लिया नहीं होगा हवाला का पैसा संदेश के माद्ध हम से डिलिवर हो जाता है तो बारतिय कोई बेशन सी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वहाला की लिंग जोड़ सके यह जरूर पता कर लेंगा थी कि पैसा आया है लेकिन वह कोड में प्रूह नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माध्यम से आया पैसों में इतने ज्यूदा इन्वाव जलता है पैसा आया कि वो पैसा किस मादधम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है आप अग्भी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया उसने कह दिया फ़लाने ने कह दिया आपका केस सारा जो है किसने क्या कहा उस पर based है सबूत के तौर पर कुछ नहीं किसी के पास कोड के अंदर भी approval को बहुत आसानी से नहीं लिए आता क्योंकि कोड मान की भी चलता है कि approval अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो approval मतला बहुत authentic रक्ति नहीं होता कि जो आप आरोपी अगर वो approval बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वो अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने policy बदली क्यों आपने wholesaler को पांच-पांच परसंट के जाएगे बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तौर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया वो आमार दिया रेवनियू इकठा करने के लिए wholesaler को हम दुगना प्रॉफिट देंगे देखे बेसिली यह तो रेवनियू का काम है कि रेवनियू कमाने के लिए आपने क्या किया देखे इसमें बड़ा important है कि proceed of crime आए आप approver बन जाएंगे तो आपको के कविता को pardon करना पड़ेगा बिना pardon किये आप उसे approver नहीं बना सकते तो यानि के कविता को पहले आप pardon करेंगे पाड़न से पहले वो गलती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो अप्रॉवर बनेगी उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप अप्रॉवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत ज़रूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां यही तो सबसे बड़ा सवाल है कहां है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं कि चाहिए बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नमबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए अप राधी नहीं होगा हो लेकिन साबित होगा ने ने ये जो साबित है पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे जिसको लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब सीबी आई करप्शन के केसिस में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ती पकड़ा जाए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ती पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पे दिये जा रहे होते है तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि एविडेंस किसी भी चीज़ में वो पुखता एविडेंस की ज़रूरत बहुत है यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती है वो पैसा कहां कहां जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल रहता है तो किसके किसके घर पर रिटिंग होती है उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं मनी सिसोधिया सीधे-सीधे उस policy को बनाते हैं और उस सब के ऊपर जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं विजय नायर उससे जब बात करके कहते हैं अर्विन केजरिवाल के हमारा आदमी है भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी monetary gain भी चाहिए तो ले सकता है तो ये सब क्या सरक्मस्टेंचनल एविडेंस कहलाएगा क्या है इसब क्रिमिनल मैटर होता है मुझे बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है लेकिन collaborative evidence के तहद criminal offense में काम होता है उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं उसी आदार पर पूफ होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात proceeds of the crime कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए 20 करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है ED तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनिया और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश ओफिस अफ चीफ मिनिस्टर अफ दिल्ली ये सारी बाते इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरभ भार्दबाद जो की इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे अरविन केजरिवाल जी नहीं कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं लोगों को टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो और उनने का कि मेर लिए तो केरजलीवाल का आदेश भगवान के आदेश के समान है और वो कह रहे हैं कि कोई भी और वेक्ती होता उसको किसकी चिंता होती अपनी चिंता होती दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है फॉर्जरी है ये चिठियां जाली है ये दिल्ली बे बैठकर यहीं बाहर बैठकर चिठियां निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर सिरसा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखी है और उन्हें एडी को भी चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठीया निकली है तो बताईए सच्चाई क्या है और ऐसा नहीं है सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है ऐसा लग रहा है यह सवाल इसलिए क्योंकि E.D. ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी फोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राउज जबनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहां E.D. ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके है और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लिहाज़ा अब E.D. को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाएक हिरासत ने भीजा जा सकता है मतलब उनको जेल भीजा जा सकता है इसके बाद के कविता के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है अब कि बड़ी खबार यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें यह कहा गया था कि जो रेगूलर बेल जो के कविता के वकीलों पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौर इडी ने अपनी जो जेसी के एप्लिकेशन के कमिता के खिलाफ उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि यह जिनकी हम जाज कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाज करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमिका की लगातार जाज कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को पराट की जांच, सामानिय अप्राट की जांच से जादा कटिन है, क्योंकि आर्थिक अप्राट करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है, इनकी समाज में गहरी पैट होती है, अप्राट की साजिश बहत शात्रियानत तरीके से की गई, इसलिए जांच को आगे बढ़ा काना कई बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिख और यह बताया गया कि 100 करोड रुपय की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आम आधी पार्टी के नेताओं को दिये गए 292.8 करोड रुपय जो है वो इ इडिके कस्टेडी में है यह बहुत ही साधन संपन्द लोग है और यह जो जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगाना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूचताच की गई यह अर्विंद केजडिवाल को आमने सामने बिठाकर पूच दसनाच की गई यह अभी उफिशली डिकलेयर नहीं किया गया नहीं बताया गया ना तो कोट में बताया गया और नाहीं एडी ने अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए स्वरव थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विंद केजडिवाल और के कविता का आ कर दो चाहिए कर लगा बहुत बुरी ख़बर ओगी के मेंने की कवीता को साथ में सवागत आपका राहूल मारजन जी हमारे साथ है, राहूल की वह स्वागत है, प्रफेजर संगीत रागी हमारे साथ है, सरस्वागत आपका, समीर चौकांकर जीबी स्टूडियो में आपका बहुत स्वागत है सर, पहले ज़रा इसी पर हम लोग बात कर लें, के कविता को जुडिशल जो है, उनकी आगे हो सकता है, एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे, जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी, लेकिन जो कुछ हो रहा है, ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा के कविता की जब गिरफ्तारी हुई थी, तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है, क्योंकि आप के कविता की गिरफ्तारी क्यों हो रही है, के कविता की गिरफ्तारी इसलिए हो रही है, कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी, जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरीये लाईसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराब नीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे जादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बाचीत हुई क्या ED के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगी और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांड जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो इडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद इडी की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वह उसके हिसाब से थे कि यह ये चीज़ें हुई अब हुई तो उसका कहां कहां असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वह भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद जो भी गाजट्स हैं वो बहुत महत्पूर इस्सा है इस पूरी तफिश कराउल जी देखे यह होता ही यह जो है कहां से कहां गया या फिर यह पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है इलेक्ट्रोनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आपके अगर बन जाएं प्रूबर तो इसका केजरी वाज़ी के लिए अभी भी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें ब बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वह जरूरी नहीं है कि फोन अपने डिस्ट्रॉई कर दें तो वह जो है एविडेंस के तौर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉई कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देखिए एक औ हफे और वैयां जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालीस्तानी आतंकी हैं पन्नुट पन्नुट उन्होंने एक बयांदिया है कि उन्होंने 2014 से 2282 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालीस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब यह कितना सही या कितना गलत लेकिन यह सारी चीजेंगी तो जाच के दायरे में आ जाईंगी कि ऐसा क्या हुए है कि ऐस पैसा आया है तो यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो एडी जुबारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके आप्रवे ऐसमें एक चीज और है कि जैसे कि जैसे जैसे पूलीस थोडा एडवास होती है विससे अपराधी भी एडवास होते हैं तो चले आपराधियों को मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हो पूरी तर से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराध ही काम करते हैं मुझे वह उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूर अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पुछते भी है वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं आदेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बाते आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए यह बड़े कॉंप्लिकेटेड क्राइम होते हैं और कॉंप्लिक को जरा समझेगा और अगर यह हो जाता है के कविता अप्रूबर बनती है तो फिर तो यह पूरा केसी खुल खतम ही हो गया पिर समझेगे किस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कह करके उनके कल जाकर कि क्या होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लाएगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और यह उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्वनेंट ब्वस्ता जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बार को गिरिफतार क्यों नहीं किया गया है और वह सुप्रिम कोट का उनक Dalais decisions को फेसला क्योंकि करे बाद के मिधे घ्वाल को पर नहीं कि देखेता म…! पकॉल ईडी, दो ही तो मुख्यारूपी हैं, अर्विन केजरीवाल और केकवी ता, एक ने पैसे दिये, दूसरे ने पॉलिसी बनाई, नहीं, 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 पैसा कहां से चला, पैसा चला है हैदराबाद से, नहीं, पैसा चला साउट से, आया आम आदमी पार्टी न से, आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमकाती, उसमें मनिश्य शोधिया भी हैं, ये भी ही हि नहीं, अदिके है कभी भी है, ये पुलिटिकल लॉंडरिंग का केस है, वही जो बात हम लोग कर रहे हैं, अब इक से कभी भी आपने, मुझे तो यादनी, वाकी ल होता है खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रूबर नहीं बनता है और मैं शर्कारी कभाप बन गया हूँ मैं बाकी बात नहीं नहीं आपको बता है कभी होता नहीं कि आगा कि यह कवी अब शुने देता हूं तो के कविता कह रही है, मैंने कुछ किया नहीं है, ये फ्रॉड केस है, फर्जी केस है, और मुझे फसाया जा रहा है, ये money laundering का मामला नहीं है, political laundering का ये मामला देखाई दे रहा है. सौरव, एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है, आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है, के कविता, स सुत्रधार हैं इसके, लेकिन जो भासा है उनकी, वो साफ साफ इसे इनका, क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं, बड़े-वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इससे मत स्विकार करिये, बाकी हम लोग कोट में देखने हैं, दूसरा ये नेता पर बनने का धूर धूर तक को इरादा है, अब एडी को मेहनत करने पड़ेगी, इनको इनके ओपर भी दोश साबित करने के लिए, और फर्दर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपिये तो उनके ओपर भी, समीर जी, के कविता अगर अप्रूवल बन जी है, जो किसे के हाथ में नहीं आती, उसका कोई इसाब नहीं रहता, वो सिवेक परची पर पैसा चलता है, इडी को ये प्रूव करने के लिए कि हैधराबास ती पैसा चला और यह मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने इस गोवा में इस्तमाल किया, इसके ल तो उन्हें ये प्रूव करना बहुत मिश्किल होगा है, ये पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है, मुझे लग रहा है, और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसस होते है, फानेशल क्राइम के, उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट के माद्यम से आया है आप कहा हवाला का पैसा हवा में छलता है पैसा हाया, ना कर्सक्र आवाला की इस तो पता चलेगा लेकिन पैसा खर्च चुआ खर्च हो बाहिए पैसा हवाला से रे उस में तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है आप अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है तो अप्रूवल बहुत मतला बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो आप अरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोट में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए इस तो सामने वाले का नाम लिए इडी के पास जो सबसे बड़ा प्रमाण है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट किज़ेंगे बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने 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 वो तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं किसली दिया वो आम आप रेवनियू इकठा करने के लिए वो नीती होलसेलर को हम दुगना पर प्रॉफिट देगे बेसली यह तो रेवनियू का काम है ना कि रेवनियू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टन है कि प्रोसीड ऑफ क्रा देगी अब जो में सही होगी कह रहे थे कि देखिए अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत प्रोसीड बनाते हैं और जाके कहीं किसी भी जगा जूए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर देए और पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब CBI करप्शन के केसे में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हाथों विक्ति पकड़ा ज ने ने मैं वही कहा रहा हूँ ये बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है लेकिन ये जो ED का मामला आया ये आया ही इसलिए है आप इसको समझेए जब आपका इंटेंशन दिखरा है पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वाले को लाफ रहे और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के-कविता करती है वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोई के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें इन्वाल रहता है तो इसको सारा मैईजमेंट देते हैं विजय नायर उससे जब बात करके कहते है अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो उन ले सकता है। उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आदार पर पूफ होता है। कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात चीज के बात कहा जाए, प्रूसीट सब्द क्राइम, कि आप किसी कहां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन मे जेल से सरकार चलाने पर आमादा हैं, और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया, हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने जहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी एस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही हैं टाइम, लोगों को, टेस्ट टाइम से नहीं हो रहा है, इसको देखो, और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो, और उनकी बात मैं पड़ाधर अर्विन केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब लजी से शिकायत कर दिये, दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये, और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉरजरी है, ये चिठियां जाली है, ये दिल्ली ब इडी को भी चिठिया निकली है, ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठिया निकली है, तो बताइए सच्चाई क्या है, और ऐसा नहीं है, तो आप भी कारवाई कीजे इस की उपर, उसकी हम लोग बात करेंगे, उससे पहले, दिल्ली के शराब घोटाले से जु कविता को दिल्ली के राजजेविनी कोर्ट में पेश किया गया था, और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है, जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे, वो सब हो चुके हैं, और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है, लिहाजा अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है, मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है, इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है, जिस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ, कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है? जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी, उसमें इडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए, जो कि regular bail लगाई गई है, इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक regular bail पर सुनवाई नहीं होती, इडी अपना जवाब जो है वो फ साफ साफ लिखा कि यह जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और अब मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में करने वाले साधन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपरात की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है जो की पूरी JC की अप्लिकेशन के इंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आम आद्वी पार्टी के नेताओं को दिये गए 292.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कवीता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाज कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कवीता जिनकी जाज कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल जो EDK कस्टेडी में है यह बहुत ही साधन संपन लोग है और यह जो जाज करना बहुत है लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर यह आरोप लगाए गया है वो इसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कवीता से पूछा था कि क्या आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन अब जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कवीता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूछताच की गई यह अर्विंद केजिवाल को आपने सामने बिठाकर पूछताच की गई यह उफिशली डिक्लेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना थो कोट में बताया गया और ना ही एडी ने उफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सोरव थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विंद केजिवाल और के कवीता का आपनेट के कैसे लोग उड़े ह में अगर के कविता कर लुट है। यानि जेल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारिक को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या आगे की चीज ये है कि अरविंद के जरिवाल जो कर रहे हैं और जो वो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तऱसे कहने कि जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दार T दिखाने के और, खाने के और, तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है, केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी, तभी ये कहा गया था, कि भई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है, क्योंकि आप केक कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है, केक कविता की गिरफता दिल्ली सरकार में हुआ, शराबनीती किस ने बनाई, मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई, मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी, जो ED सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है, क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बा बन सकते हैं, क्या वो सामने आएंगे, उनका कुछ चेन मिल रहा है, और ये सब जाच करने के लिए रिमांट जादा पुक्ता आधार बनता है, और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं, तो इसका सीधा सा मतलब हुआ, कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी, तो ED के पास आने के लिए बहुत कुछ होगा, शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए, क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी, वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई, अब हुई तो उसका कहां कहां असर दिखा, कौन-कौन उसके लिंक में था, शायद अब वो भी आएगा, विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली ख़बर के बाद. पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया, या फिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए, किसने किस से बात की, फिर पैटन देखे जाते हैं, किस से कितनी बार कब बात हुई है, वो नंबर का मेल किया जाता है, फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता ह और ये भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो ये सारी जानकारियां जो है इलेक्ट्रोनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आप अब कविता अगर बन जाएं अप्रूवर तो इसका केजरी वाजी के लिए अभी भी देखे एडी को पाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वह जरूरी नहीं है कि फोन अपने डिस्ट्रॉय कर दे तो वह जो है के तोर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखिए अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ परिस्तानी उन्होंने आपको पैसा दिया अब यह कितना सही या कितना गलत लेकिन यह सारी चीजे भी तो जांच के दायरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है कि ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अरविन अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिए अपराधियों का समझ जाते हैं यह ब्रश्टा चार करने वाले भी शातिर अपराधियों जैसा बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के चार चार पांच-पांच-छे-चे-दस-दस फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजे इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार-बार आम आद्मी पार्टी के कौन सा पैसा कहा का पैसा का गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव एजनसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांश करेंगे महादेव स्कैम देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहाँ पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए यह बड़े कॉम्प्लिकेटिट क्राइम होते हैं और कविता अप्रूबर बनेंगे अब के कविता की भूमिका को जरा समझेए गा और अगर यह हो जाता है के कविता अप्रूबर बनती हैं तो फिर तो यह पूरा केसी खुल खतम ही हो गया फिर समझे क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने सौ करोड रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये ED का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुक्या के कविता है तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामियाब हो जाती है ED तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है तो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगाना की बात की तो इससे अभी तक कि उनके कल जाकर कि क्या होता है ये कहना बड़ा मुश्किल है और दो-ती विए प्रोशीट्स आपक्राइम के अंदर जो है हम लोग ये जिक्र कर रहे थे कि गोवा के 15 जो आम आदमी पाटी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोल में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं नहीं है और ये उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोड चो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें कोई में रहे हैं दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीज़े परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्था जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कि के कविता ही वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विज़े नायर पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अमुक व्यक्ति पकड़े गया अर्विन केजरिवारों के कविता की बात हुई हाँ तियुक्त को गिरफ्तार कियु की सब्सक्राइब है इसके कारण वा जैसे ही वो तेरह मार्ज की गिरफतारी का वो खत्म होता है, पीरियड उनको गिरफतार कर लिया जाता है, मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अप्रूवर बनेंगी, अभी अगर आरोपी देखे तो दो यूत बकॉल एडी, दो यूत मुख्या रो पार्टी दे, आएम आद्मी पार्टी में किन-किन लोगों की भूमका थी, उसमें मनिष शोधिया भी है, यह भी ही है, सब्等reten पर आप में लोग के जिरिवार होगा ना, वो सही हो, ना दूरतां किया Tools, आपके कविता कहई रही है, ने हम लोगे कर रहे हैं, यह हम जोंग क यह कोई बी ऐसा कोई केस हो और एसा यह इतना ऐसा कोई इसा कोई को प्लिकेटिट केस हो उसमें कभी कोई बड़ा रॉपी जो होता और खासकर कोई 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 कविता के रही है मैंने कुछ किया नहीं है यह फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है यह मनी लॉंटरिंग का मामला नहीं है परिटिकल लॉंटरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह क्रिमिनल से कोई कम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगडते रहिए जो भासा है उनकी वो साफ साफ इसे इनका क्योंकि देखिए इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं बड़े-वकीलों की सलाह इनको यह होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम इनकी राजनीती खतम हुझाएगी इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवल बनने का दूर दूर तक कोई रादा है अब एडी को मेहनत करने पड़ेगी इनकों पर भी दोश साबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपी हैं तो उनकी ओपर भी समीर जी के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा एडी के लिए परूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महिंद्रू बन और यह मामाधी पार्टी के पाथ इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड डेखना पड़ेगा और लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है और पैसा को एरविन केजीवाल ने हाथ में लिया नहीं होगा हवाला है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे होते फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई बेजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह हवाला के लिंक जोड़ सके यह जरूर पता कर लेती कि पैसा आया है लेकिन वह कोड में प्रू नहीं कर पाते कि पैसा हवाला से आया था कविड़ा कह सकती है समेर मेंदरू ने कह दिया और सरकारी कावा बन चुके उन्होंने का मैं एक करोड रुपया दिया है अभी तक उसकी लिंक स्टेबिश्ट नहीं हुपाई कि वह पैसा किस माददम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता मतला बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो अरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए इस तो सामने वाले का नहीं है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदल करने के लिए वो होलसिलर को हम दुगना पर प्रॉफिट देंगे तो रेवन्यू का काम है ना कि रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपोर्टन है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न किया आप उसे अप्रूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे पाड़न से पहले वो गल्ती तो माने अपनी पाड़न करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अप्रूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है तो कहां से मिलेगा जर पैसा कहां बला लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि अच्छाई ये बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी बीजगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे उप इसे सब गायब और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि एविडेंस किसी भी चीज में वो पुखता एविडेंस की ज़रूरत बहुत है ने ने मैं वही कह रहा हूँ ये बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया है वो एकदम सच है लेकिन ये जो एडी का मामला आया ये आया ही इसलिए है आप इसको समझेए जब आपका इंटेंशन दिख रहा है पॉलिसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वाले को लाभ दिख रहा है जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती कहीं कुछ गड़बर हुई नहीं बज रहता है कौन कौन उसमें इंवाल हुण होती है उसमें सन्जेच सिंग भी पकड़ में आते हैं मनी सिसो दिया सीधे-सीधे उस जो क्रिमिनल मैटर होता है, मुझे बहुत ज्यादा लीगल जानकारी नहीं है, लेकिन क्रिमिनल ओफिंस में काम होता है, उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आधार पर पूफ होता है, कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात चीज के बाद में काया जाए, कि आप किसी के हां से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है, एडी, तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है, दिल्ली बाकाइदा वो चिठी जारी की थी, जिसमें उपर लेखा था, सरकारी आदेश, ओफिस अफ चीफ मिनिस्टर अफ दिल्ली, ये सारी बातें, इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया, लेकिन सौरभ भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी में हैं दिल्ली के, उन्हो बाकाइदा वो चिठी जारी जारी आदेश, इस बात में आपको सुमाओंगा, और कैसे जेल से धड़ाद़र अर्विन केजरी वाल के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब लजी से शिकायत कर दिये, दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये, और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉर्जरी है, ये चिठी जाली है, ये दिल्ली बे बैठकर यहीं बाहर बैठकर चिठी निकाली जा रहे हैं, और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है, और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए, और कारवाई कीजे इस क्यूपर, उसकी हम लोग बात करेंगे, उससे पहले, दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी खाबर इस वक्त किया वो मैं आपको बता दूँ, के कविता, जो की बियारेस के चीफ चंदशेकर राव की बेठी है, उनको शराब घोटाले मे सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है, ऐसा लग रहा है, इस सवाल इसलिए, क्योंकि E.D. ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई, और उनको कोर्ट में पेश किया गया, तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी, थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के रावज जा सकता है, मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है, इसके बाद के कविता ने बेटे की परिक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है, इस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमार राउ सवेन्यू कोर्ट ने खारिज कर दिया है, और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को, यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी, जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी, उसमें ये कहा गया था कि जो रेगूलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी, उसमें ये इडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए, जो की रेगूलर बेल लगाई गई है, इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगूलर बेल पर सुनवाई नहीं होती, इडी अपना जवा के छेने के कविता के खलाफ, उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं, ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है, इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है, और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमिरिक कर सकती है, और एक इडी ने इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामान्या अपराद की जाच से जादा कटिन है, क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है, इनकी समाज में गहरी पैट होती है, अब भी पार्टी के नेताओं को दिये गए, जो 92.8 करोड रुपे जो है, वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई, तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है, कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं, यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है, यह जो CM की बेटी है के कविता, जो जिनकी जाच कर रहे हैं, वो दिल्ली के मुख्यमंतरी, अर्विन केज़िवाल जो EDK कस्टेडी में है, यह बहुत ही साधन संपन लोग है, और यह जो जाच कर रहे हैं, अब क्या इनके सरकारी कवाव बनने को लेकर कोई जानकारी मिल रही है आपको, मुम्किन है यह? बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब, और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुच रही थी, तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा, तो अभी जो उनकी टोन थी, अभी उनका कहना थी, जै तेलंगाना बोल रही थी, लेकिन उनका कहना थी, वो जो उनके उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है, कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूच्टाच की गई, ये एडी ने कोट के अंदर भी का, क्या अरविंद केजडिवाल को आमने सामने बिठाकर बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए, के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल, और सरकारी गवाव बनें गया नहीं, ये कुछ वक्त में साफ होगा, लेकिन पहले जो हमने देखा है, वो अक्सर यही हुआ है, कि जब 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 इडी ने रिमान नहीं मांगिये या जब इडी जो है, बेल को अपोस्ट नहीं करती है कभी, वो आगे अगर के कविता के केस में होगा, तो ऐसे लोग जो है, वो बाद में सरकारी कवाव बन जाते हैं, अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाव बनती है, तो मलब के जिरिवाल को लेते हैं, बहुत बुरी ख़बर होगी, कि आज की कहानी कुर्सी के मेहमानों का स्वागत करना चाहेंगे, हमारे साथ हर्ष, हर्षपरधन दिरपाठी जी स्टूडियो में स्वागत है, हर्षपरधन जी आपका, राहुल माजण जी हमारे साथ है, प्रफे जी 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 आगे हो सकता है, फिर फर्दर कस्टेडी मांगे, जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी, लेकिन जो कुछ हो रहा है, यह बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज यह है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे, अब उसका फर्क कम हो रहा है, यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दात दिखाने के और, खाने के और, तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है, केक कविता की जब गिरफ्तारी हुई थी, तभी ये कहा गया था कि भैर इसका मतलब कुछ प्रमाण पक्का वाला मिल गया है, क्योंकि आप K-कविता की गिरफ्तारी क्यों हो रही हैं कि वो उस लॉबी का حिस्सा थी, जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बातचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों वो कह रहें कि फोन ही क्या एडी के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगे और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल और यह सब जाच करने के लिए रिमान जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद एडी की तरफ से प्रेस रिली बाब बनने वाली खबर के लिए खबर जो बाब बैसे आई है वो यह कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नहीं थी बनाई थी फोन कहा है तो उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिन के जेवाल जी की तरफ से ऐसा ही ब्योनी शिसोदि इविडेंस से ये पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या पिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेज сторон에 से ůइं बात खार होई है फिर पैंडन देखे जाते है किस्से कितनी बार कब बात हुई है और नमबर के लिए जाता है और यह भी जानकारी फून से हासिल हो जा जो अभी आपके साम वादबता रहे थे, ED अभी भी कह रहा है कि उसे प्रोसीड ओफ क्राइम जो है, उसको ढुनना बाकी है, तो प्रोसीड ओफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एविडेंस है, उसको ED तलाशने की कोशिश कर रही है, और इसी कारण यह जो बात गैजट एविडेंस के तोर पर सामने आते हैं, अगर आप फोन डिस्ट्रॉई कर रहे हैं, अगर आप बाकी सब चीज़े कर रहे हैं, तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने, क्या आपने सही किया या गलत किया है, दूसरी और, देखे, अरविन केज़िवाल की मुश्क गलत, लेकिन ये सारी चीज़े भी तो जांच के दाएरे में आ जाएंगी, कि ऐसा क्या हुआ है, क्या ऐसा पैसा आया है, ये सब चीज़े जो है, इडी जो है, इस सब की जांच कर रही होगी, और यही कारण है कि अरविन केज़िवाल जब उनकी बात आएगी, तो एडी दुबारा उनकी जो रिमान मांगेगी, ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीज़ों को उनसे पूछ सकी, इसमें एक चीज और है, कि जैसे हम कहते हैं, कि जैसे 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 पूलिस थोड़ा एडवांस होती जाती हो, ऐसे वैसे अपराधी भी एडवांस होते हैं, तो च अमान निव्यक्ति को ये समझ में आएगा, जैसे शातीर अपराध ही काम करते हैं, हम वेब सिरी जो गयर हम देखते हैं, कि पहले हम कोई अपराध होता हुआ रिखते हैं, तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो, वो पकड़ेगा कहा है, मुझे वो उस तरफ जाता हुआ और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें, इतने लिंक मिल रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है, निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें, तो पैसा कहा गया, जिसको बार-बार आम आद्मी पार्टी के परव कहा गया पैसा? ये सारी चीज़े होती है और ये मुश्किल होती है जाना। कि मुख्या के कविता तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती हैं या उनको बनाने में कामियाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का है यदि हम बयान पिछले दिनों का ले लें कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जय तेलंगाना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर कि क्या होता है मैं यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दिन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स ऑप क हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं नहीं है और यह उनकी बा दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुलकर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट प्रवस्ता जो है वो तिहारी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंकि के सबसे बड़ी बात थी यह जिकर ही चल रहा था कि के कविता को गिरफथार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रिम कोट का उनके जो जो फैसला सुप्रिम कोट का जो उनपर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफथार नहीं कर सकती इसके कारन जैसे ही वो तिरमार्ज के गिरफतारी का वो खत्म होता है, period उनको गिरफतार कर लिया रहता है। पार्टी में किन-किन लोगों की भूमकाथी उसमें मनिश्य शोधिया भी है। वो कभी अप्रोवर नहीं बनता है। कभी वो सरकारी का वो कभी एडबिट नहीं करेंगा कि हां मैंने ये किया था और मैं सरकारी कवाब बन गया हूं मैं बाकी बाते जो आपको बता देंगा। कभी होता नहीं है। कविता की बात सुनवा देता हूं सर फिर आता हूं। कभी तो कभी ता कह रही है। मैंने कुछ किया नहीं है। ये फ्रॉड केस है, फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है। ये मनी लॉंडरिंग का मामला नहीं है। प्रिटिकल उंडरिंग का मामला देखाई दे रहा है। एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है। आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए। आप देखें, अर्विद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है। के कविता सबका ये मानना है, कि के कविता सुत्रधार हैं इसके। लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका। क्योंकि देखें, इनको बड़े-बड़े वकील ही मिलते हैं, बड़े-बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है। आप इससे मत स्विकार करिए, बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं। और दूसरा यह नेता लोग हैं. अगर कुछ गलत किया है, मान लेंगे तो राजनिती खत्म, इनकी अपनी है नहीं पिटाजीगी में राजनिती खत्म हो जाएं की। तो इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का दूर दूर तक को इरादा है अब एडी को मेहनत करने पड़ेगी इनको इनके ओपर भी दोश थाबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग अर्विन के जिरिवाल और बाकी लोग अरोपिये तो उनके ओपर भी समी जी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाब नहीं रहता है वो सिवेक पर्ची पर पैसा चलता है इडी को ये प्रूव करने के लिए कि हैधराबास ये पैसा चला और यह मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने इसे गोवा में इस्तमाल किया इसके लि बुद्वार आपके रहेंगार वो ये कहते ही कि हमें पैसा मिला है तो उन्हें ये प्रूव करना बहुत मिश्किल होगा है ये पैसा आपको हवाला के माध्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के इंदर 90% चो इस तरह के कैसा होते फानेशल क्रा पैसा मिला पैसा आया कहां से कैसे आया ये तो पता नहीं चलेगा लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना खर्च होगा लेकिन ये एडि को स्टबिश करना कि ये पैसा हवाला से आया ता कविता कह सकते समेर मेंदरू ने कह दिया और सरकारी कावा बन चुके उन्होंने का मैंने एक करोड रुपय दिया है अभी तक उसकी लिंक इस्ट नहीं उपाई कि वो पैसा किस मादधम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है अब आदी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया उसने कह दिया है तो कई बार को यह भी माना जाता है कि वह अपरादी और अपने को बचाने के लिए सबसे बड़ा स्प्रमान है वह यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट कि जाए कि बारा परसंट देखेंगे बैसलिए यह तो रेवन्यू का काम है ना कि रेवन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया देखें इसमें बड़ा इंपॉर्टन्ट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन जाएंगे तो आपको के कविता को पाड़न करना पड़ेगा बिना पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अपरूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहा है यही तो शौक हो सब में खर्च कर दे वो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो लेकिन साबित होगा तबना यह जो साबित होगा पॉलिसी इंटेंशन और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब सीबी आई करप्शन की केसिस में पकड़ती है तो जानबूच के कोशिश करती ह है कि रंगे हाथों विक्ती पकड़ा जाए। रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों विक्ती पकड़ा जाए इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उननोटों पर जो कि रिश्वत की तर्व पे दिये जा रहे हो तो इσलिए मैं ये कह रहा हूं कि Empire इविडेंस किसी भी चीज में वो पुखता एविडेंस की जरूरत बहुत है। इविडेंस की जरूरत बहुत है। इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं। यानि हमारे वियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है। मैं तो कानूनी भाचता नहीं जानता। जाए, 20 करोड पकड़ा जाए। अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा। जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है एडी। तो सभाविक है कि उसमें उसमें अर्विंद केजरिवाल प्रूप है। और मुझे अर्विंद केजरिवाल जी नहीं कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही है लोगों को टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो और उन्हें का कि मेरली तो केरजरिवाल का आदेश भगवान के आदेश के समाने और वो कह रहे हैं कि कोई भी और विक्ती होता उसको किसकी चिंता होती अपनी चिंता होती दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है फॉरजरी है ये चिठियां जाली ये बाहर बैठकर चिठियां निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुप्योग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनके ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर सिरसा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठी लिखी है और उन्हें एडी को भी चिठी लिखी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठी निकली है तो बताइए सच्चाई क्या है और उसकी हम लोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दू के कविता जो की बियारेस के चीफ चंदशेकर राव की बेटी है उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है ऐसा लग रहा है के कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है गई थी उसको राउस वेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अपरेल तक जेल भेज़ दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कवि कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमियिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो तो वो सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजूदा जाच को प्रभावित कर सकती है और एक इडिन इंपोर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरव कि आर्थिक अपराद की जाच सामान्य अपराद की जाच से जादा खटिन है क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संप और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपरात की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुप लोग है ये जो सीएम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केज़िवाल जो एट के कस्टेडी में है ये बहुत ही साधन संपन लोग है और ये जाच करना बहुत एक तो ये बड़ी खबर आपने बता दी कि इनकी जमान रूम के अंदर पहुच रही थी तो मैंने कुछन के कवीता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना तो जै तेलंगा ना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर ये आरोप लगाए गया है जो एरेस्टीं की गई है वो इसके लिए लड़ ये एडी ने कोट के अंदर भी का क्या अर्विंद केजडिवाल को आमने सामने बिठा कर पूछताच की गई ये अभी ऑफिशली डिकलेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोट में बताया गया और नहीं एडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो और सरकारी गवाव बनेंगी या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 जो है एडी ने रिमान नहीं मांगी है या जब एडी जो है बेल को अपोस नहीं करती है कभी वो आगे अगर के कविता के केस में ह पूरी होगा तो ऐसे लोग जो है वो बाद में सरकारी कभाव बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता ऑगर सरकारी गवाव केजरिवाल के 28 तारिक को जब रिमांट पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टडी मांगे जैसा के कविता के केस म कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दात दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका लेकिन मूल कौन है? मूल तो दिल्ली सरकार है. घोटाला कहा हुआ? दिल्ली सरकार में हुआ. शराबनीती किस ने बनाई? मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई. मुझे लगता है कि रिमांड तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो ED सबसे जादा जो मुश्किल काम है? क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बातचीत हुई? उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों कि फोन ही गायब है? क्या ED के पास जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बने हैं? क्या वो सामने आएंगे? उनका कुछ चेन मिल रहा है? और ये सब जाच करने के लिए रिमांड जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद ये खबर जो भाब बैसे आई है वो ये कि जो उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नीती बनाई थी वो फोन कहा है तो उसके बारे में कोई सपश जवाब न तो इसा जबर कि पेर्ड़ा कि पात किज्वाएं पैसा जो है क्या मैसेडिये ख़ेंग है किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते बारे में किस्से की बार है किन र vine lately नमबर को ृइब है पिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढुनना बाकी है तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण यह जो बात वो कह रहे हैं कि यह बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब दे होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अर्विन केजडिवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो आद जो खालिस्तानी आतंकी है उन्हों प पैसा आया है यह सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजडिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ स रहे हैं यानि मंत्री के 4455661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैसे शातिर अपराद ही काम क प्लब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार-बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुडते ने लेकिन अगर ये प्रोसीड आफ क्राइम हमको ढूडना है हमको पूरी चेन है वो हमको पता लगानी है तो आम आद्मी पार्टी तो फिर कहीगी कि हम तो शुरुआत से कह रहे हैं आपको पता ही नहीं कौन सा पैसा कहां का पैसा कहां गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव अज़ेंसी कोई जादू की चड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो बहुत साल से जांच करेंगें तो यहां देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर माकेट में लगा दिया देखिए ये जो है ये बड़े complicated crime होते हैं और complicated crimes के लिए ही ये agency बनाई गई है ये इतने complicated crime होते हैं कि किस तहां से पैसा किस तहां से move हुआ उसे किस तहां से black से white में तबदील किया गया ये सारी केसी खुल खता मी हो गया फिर समझ लिए क्योंकि के कविता उस south lobby को represent कर रही है जिस पर आरूप है कि उसने 100 करोड़ रुपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस policy को बनवाने में उसका हाथ है और इस policy के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी को उसने 100 करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और south lobby की मुक्या के कविता तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में कामयाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये case बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अग उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगाना की बात की तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर कि क्या होता है ये कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग ये चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग ये भी चला रहे थी कि जो प्रुशीट सब क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग ये जिक्र कर रहे थे कि गोवा के 15 जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले ह हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीज़ें परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्था जो है वो तिहाड़ी होगा उसके अत्रिक तोर कुछ नहीं होगा क्योंक सबसे बड़ी बात थी यह जिकर ही चल रहा था कि के कविता को गिरफतार क्यों नहीं किया गया है और वो सुप्रिम कोट का उनके पर था कि भाई आप 13 मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती इसके कारण हो जैसे ही वो 13 मार्च के गिरफतारी का खत्म होता है पीरियड अब आप जो बात कि मैं बिल्कुल सेहम होता है मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अपरूबर बनेंगी अभी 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 देखे दो यह तो मुख्या रोपी हैं अर्विन केजरिवाल और के कविता एक ने पैसे दिये दूसरा ने पॉलिसी बनाई नहीं नहीं पैसा कहां से चला है है हैदराबाद से पैसा चला साउट से आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी उसमें मनिष शोधिया भी है यह तो मैं तो फ्यारा हम उपर आप के जिरिवार होगा है ना एडिय ने क्या दिया यह मुख्य साधिश करता है वो सही बात है वो सही बात है आपके कविता कहारी है है money laundering का case नहीं है यह political laundering का case है वो ही जो बात हम लोग कर करेंगा कि हां मैंने ये किया था और मैं सरकारी कवाब बन गया हूं मैं बाकी बात जो आपको बता लेक्व कभी होता नहीं है कविता की बात सुनवा देता हूं सर फिर आथा तो क्ये कविता कह रही है मैंने कुछ किया नहीं है ये फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है ये मनी लॉंटरिंग का मामला नहीं है परिटिकल लॉंटरिंग का ये मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमड़ी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमड़ी है के कविता सबका ये मानना है कि के कविता सुत्रधार हैं इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका क्योंकि देखे इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं अगर कुछ गल्ट किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम अब इनकी आप इनकी के जिरीवाल और बाकी लोग और ओरोपी है तो इंकी ओप भी समीर जी के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा एडी के लिए प्रूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महिंदरू बन चुका है देखिए पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता है और हवाल इसके लिए उन्हें पैसो का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता है तो बहुत मिश्किल है और पैसा को अर्विन केजिवाल ने हाथ में लिया नहीं होगा हवाला का पैसा संदेश की माध्धम से संदेश की माध्धम से डिल्वर हो जाता है तो अगर गोवा के जो मिदवार आपके रहेंगार वह कहते ही कि हमें पैसा मिला है तो उन्हें यह प्रू करना बहुत मिश्किल होगा है यह पैसा आपको हवाला के माध्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इं कैसे आया यह तो पता नहीं चलेगा तो पैसा खरच होगा तो पता चलेगा नशवर का कॉष्ज अब इस के लिए cum आपने बहुत आपने में बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है, तो आपने बाते पसक्ति हैं आपझे बासे की बाते हैं, आपने पॉलिसी बदली क्यूं, आपने होलसेलर को 5-5 परसंड कि जिये 12% प्राफिट दिया किस बात लिए, इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि प्रोसीड आफ प्राइम आप अप्रूवर बन जाएंगे तो आपको केक अवीता को पाडन करना पड़ेगा बिना पाडन किये आप उसे अपरूवर नहीं बना सकते हैं तो यानि के कविता को पहले आप पार्डन करेंगे पार्डन से पहले वो गलती तो माने अपनी पार्डन करेंगे उसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अप प्रूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा, कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं। इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है, उसका मिलना बेहत जरूरी है। वो कहां से मिलेगा जार पैसा कहां? यही तो सबसे बड़ा सवाल है, कहां है उपैसा? यह सवाल लोगों के आते हैं, तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं कि अचाहिए बताई कोई दो नमबर का पैसा कमाए है, और जाके कहीं किसी भी जगा, जुए में, किसी और काम में, और कोई उसके शौक हो, सब में खर्च कर दे हो, पैसे सब गायब हो जाएं। और कल को प और वो बहुत जबरदस है, आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसको लाइसेंस दे रहे हैं, उसका हित देखेंगे। आप कुछ करते हैं। बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं। वो पैसा कहा कहा जाता है, पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है। कौन कौन उसमें इन्वाल रहता है, तो किसके किसके घर पर रूटिंग होती है, उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं। मनी सिसो दिया सीधे सीधे उस पॉलिसी को बनाते हैं। और उस सब के ऊपर जो इनका मीडिया मेनेजमेंट, पियार मेनेजमेंट वाला आदमी रहता है, आम आदमी पार्टी के जिसको ये सारा मेनेजमेंट देते हैं। का विजय नायर उससे जब बात करके कहते हैं अर्विन केजरिवाल के हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं। यानि हमारे भियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए, तो ले सकता है। मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता, circumstantial evidence कहलाएगा। क्रिमिनल मैटर होता है, मुझे बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है, लेकिन collaborative evidence के तहद क्रिमिनल offense में काम होता है, उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं। उसी आदार पर proof होता है, कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात चीज के बाद में काया जाए, proceeds of the crime, कि आप किसी के हाँ से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां की पार्टी ने, वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार मंतरी आई थी, आतीशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी, जिसमें उपर लिखा था, सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi, ये सारी बातें, इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दि देखो, और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो, और उन्होंने का कि मेर लिए तो केरज लिवाल का आदेश भगवान के आदेश के समाने, और वो कह रहे हैं कि कोई भी और विक्ती होता, उसको किसकी चिंता होती, अपनी चिंता होती, लेकिन इस बगद भ चिंता है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉर्जरी है, ये चिठियां जाली है, ये दिल्ली बे बैठकर, यहीं बाहर बैठकर चिठियां निकाली जा रही है, और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है, और इस पर तुरंध रोग लगनी चाहिए, औ मंत्रियों के ओपर जो ये आदेश दिखा रहे है, उनके ओपर कारवाई होनी चाहिए, मनिंदर सिर्सा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिठियां लिखिये, और उन्हें एडी को भी चिठियां निकली है, ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठियां निकली है, उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है, ऐसा लग रहा है, ये सवाल इसलिए क्योंकि एडी ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया, तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी, थोड़े देर पहले के इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है, इस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ, कोर्ट में क्या-क्या हुआ अतुल बथा दिया है, और 9 अपरेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को, यानि कि अब जो तिहार जेल में क्या के कविता रहेंगी, जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी, उसमें ये कहा गया था कि जो regular bail जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कवीता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर वेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोड के अंदर अब मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमियिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोश है क्योंकि आर्तिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन कवीता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये बहुत फ्रभावशाली लोग है यह जो सी-एम की बेटी है के कवीता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन के जिवाल जो एडी की कस्टडी में है यह बह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुंच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जै तेलंगा ना बोल रही थी लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके उपर यह आरोप लगाए गया है जो एसके लिए लड़ रही है वो जुकेंगी नहीं यह कोशन मैंने उनसे के कविता से पूचा था कि क्या आप सरकारी गवा बनेंगी लेकिन आप जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री ह नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोर्ट में बताया गया और नहीं एडी ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौरव थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विन केश्ड़बाल और के कविता का आमनास आतुल बहुत शुक्रे आपका बहुत शुक्रे आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाव बनें गया नहीं यह कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 पहले नहीं करते हैhe ऐगर लोग इजो है को बाद में सरकारी कवाव बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाव बनती है तो अर्विंद के जरिवाल को लें दे बहुत बुरी खबर होगी कि आज की कहानी कुर्सी के मेमानों का स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ हर्षबर्धन दिरपार्टी जी स्टूडियो में स्वागत है हर्षबर्धन जी आपका राहूल माजन जी हमारे साथ है राहूल की स्वागत है प्रफेजर संगीत रागी हमारे साथ है स्वागत आपका समीर चौकांकर जीवी स्टूडियो में आपका बहुत स्वागत है सर पहले जरा इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशल रिमांड यानि जेल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद केजरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टरडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टरडी मांगे गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरिवाल के साथ भी आगे शाहएद गई होगा केक कविता की जब गिरफ्तारी हुई थी तब ही ये कहा गया था कि भैई इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविटा की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरीए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बा पाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांट जादा पुकता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ED के पास बतान सरकारी गवाब बनने वाली ख़बर के लिए खबर जो बाब बैसे आई है वो ये कि जो उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नहीं थी बनाई थी वो फोन कहा है तो उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिनके जेवाल जी की तरफ से ऐसा ह यह होता ही एलेक्ट्रोनिक एविडेंस से पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या फिर यह पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है नंबर का मेल किया जाता है फिर उन application देखिए एडी की जो अभी आपके समवादता बता रहे थे एडी अभी भी कह रहा है कि उसे proceed of crime जो है उसको ढूनना बाकी है तो proceed of crime इस मामले में बहुत जादा बड़ा evidence है उसको एडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वो जो है evidence के तौर पर सामने आए electronic gadget evidence के तौर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉई कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीजे कर रहे हैं तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है दूसरी और देखे अरविन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नो उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केज़िवाल जब उनकी बात आएगी तो दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके अधा प्रवेसर इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं कि जैसे पूलिस थोड़ा एडवांस होती जाती है वैसे अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिए अपराधियों का समझ जाते हैं यह भष्टा चार करने वाले भी शातिर अपराधियों जैसे आप बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 4455656101010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यम तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार-बार आम आधी पार्टी के प्रोक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार जुड़ते हुए बहुत साफ दिखने हैं लेकिन अगर यह प्रोसीडिया भी कह रही है कि प्रोसीड आफ क्राइम हमको धूड़ना है हमको पता लगानी है तो आम आधी पार देखिए उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बाते आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर मारकेट में लगा दिया देखिए यह बड़े कॉम्प्लिकेटेड क्राइम होते हैं और कॉम्प्लिकेटेड क्र अब आप के कविता की भूमिका को जरा समझेगा और अगर यह हो जाता है के कविता अप्रूबर बनती है तो फिर तो यह पूरा केसी खुल खता मी हो गया पिर समझेगे क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरुफ है कि उसने सौ करोड रुपे दिये दिली में आम आदनी पार्टी को इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरीए उसने तो माल कमाया ही कमाया आम आदनी पार्टी क तो उसने 100 करोड रुपया दिया ये एडी का इल्जाम है और साउथ लॉबी की मुख्या के कविता तो अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती है या उनको बनाने में काम्याब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिल्कुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्य क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वरब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरि है और दो-तीन दीन पहले हम लोग चला भी रहे थे कि सायद वह एप्रूवर बन जाया दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रूशीट्स आफ क्राइम के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गौवा के पंद्रह जो आम आदमी पार्टी के जो उन् को पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है और यह उनकी बात्चित और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट जो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाए तो इसमें कोई द्वार है ने और दूसरी बात दूसरी बात यदि वो अप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीज़ें परते खु और एक हम वस्ता जो है वो तिहाड़ी होगा उसके फिरिक तौर कुछ नहीं होगा क्योंकिבाता ही जिवो वो सुत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे कि विज्ए-णाय chops पकड़े गया अमु कुछ पकड़े गए अमुप benefits पकड़े गयी तेरह मार्च तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती के कारण हो जैसे फिरह मार्च की गिरफतारी का खत्म होता है, पीरियड उनको गिरफतार कर लिया जाता है। मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अप्रूवर बनेंगी। अगर आरोपी देखे तो दो ही तो मुख्य आरोपी हैं, अर्विन केजरिवाल और केकविता, एक ने पैसे दिये, दूसरे ने पॉलिसी बनाई पैसा कहा से चला, पैसा चला साउथ से, आया आम आदमी पार्टी में किन-किन लोगों की भूम का थी, उसमें मनिश शिशोधिया भी है, ये भी है, तो मैं तो फ्यारा, उससे उपर आप केजरिवार होगा, एडिय ने क्या दिया, ये मुख्य साधिश करता है, वो सही बात है वो सही बात है, वो सही बात है, आपके कविता कह रही है, money laundering का case नहीं है ये, ये political laundering का case है, वो ही जो बात हम लोग कर रहे हैं, अब देखे कभी भी आपने, मुझे तो याद नहीं बाकी लोग मुझसे जादा जानकारें बताएंगे, कोई भी ऐसा कोई case हो, और ऐसा कोई complicated case हो, उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता है, खासकर कोई politician, वो कभी approver नहीं बनता है, कभी वो सरकारी, वो कभी admit नहीं करेंगा, कि हाँ मैंने ये किया था, और मैं सरकारी कवाब बन गया हूँ, मैं बाकी बात हैं जो आपको बता जाएंगे, वसा कभी होता नहीं ह सुनवा देता हूँ सर, फिर आता हूँ ये मामला देखाई दे रहा है, सौरब एक चीज़ तो बड़ा साफ दिख रहा है, कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं, ये क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है, आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखे अर्विद केजरिवाल क कि कितनी मोटी चमडी है, के कृता सबका ये मानना है, सबका ये मानना है, की के कविटा सुत्रधार है इसके, लेकिन जो भासा है उनकी, वो साप साफ इसे इनका, क्योंकि देखिए इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं, बड़े-बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इससे मत स्विकार करिये, बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं अगर दूसरा ये नेता लोग हैं, अगर कुछ गलत किया है, मान लेंगे तो राजनीती खतम, इनकी राजनीती खतम हो जाएगी, इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है, इनकी राजनीती खतम हो जाएगी, इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का धूर धूर तक को पेसा के लिए पहुंचा जाता है कि हुआला कर दो नाजिए का अटमी यह एट चलता है इ। कि ये पैसा पूरा हवाला से आता है तो बहुत मिश्किल है और पैसा इर्विंट केज वाला ने हात में हनी होगा हवाला क्या पैसा संदेश के माधाvateल से डिलीवर हो जाता है तो अगर गोवा प्लिशी आरब बहुत मिश्किल होगा है ये पैसा आपको हवाला के माद्यम से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे जोते फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वो हवाला के लिंग जोड़ सके ये जरूल पता कर लेती कि पैसा आया है लेकिन वो कोड में प्रू नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था इस माद्यम से आया पैसों में इतने ज़्यादा इन्वाल्म आप कैने हवाला का पैसा हवा में चलता है पैसा आया कहां से कैसे आया ये तो पता नहीं चलेगा लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना खर्च होगा लेकिन ये एडी को अब अबी तक उसकी लेकिन पैसा किस मादधम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है आप अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाब ले सकता है तो approval मतला बहुत authentic रखती नहीं होता कि जो अरोपी अगर वो approval बन जाता है तो कई बार court में यह भी माना जाता है कि वो अपरादी और अपने को बचाने के लिए इस तो सांदेवाले का नाम दिया इडी के पास जो सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने policy बदली क्यूं आपने wholesaler को 5-5% कि जाए कि 12% profit दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तोर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया इसके बाद वो बयान देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप्रूव बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे वो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हो देखे लेकिन साबित होगा तब नहीं ये जो साबित है पहला क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वो बहुत जबरदस है आप किसी भी जगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब सीबी आई करप् की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पर दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि एविडेंस किसी भी चीज में वो पुखता एविडेंस की ज़रूरत बहुत है आप उसको समझे जब आपका इंटेंशन दिख रहा है जहां दुकान नहीं ह लहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई अब ये शारी चीज्यं मिलाकर दिखाती जाती हैं कहीन की कुछ घर बर हुई अब वो घर बर हुई तो कहां उइट हैंकिiyim जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती हैं पर आदमी है भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं यानि हमारे वियाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो ले सकता है मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता है सरकम्सेंचल एविडेंस कहलाएगा क्या है यह सब देखे जो क्रिमिनल मैटर होता है मुझे बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है लेकिन कोराबरेटिव एविडेंस के तहद जो है क्रिमिनल ऑफिंस में काम होता है उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं उसी आधार पर प्रूफ होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात चीज़ के बाद में कहा जाए कि आप किसी के हाँ से वो दस करोड पकड़ा जाए बीस करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है एडी तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूफ है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हाला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी इसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निरदेश मुझे आया है और मुझे अर्विंद केजरीवाल जी ने है कहा है कि दिल्ली के अंदर मौला कलिनिकों में दिल्ली के सरकारी असपतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही है आईडी की कस्टेडी में भी अर्विन केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है। जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए। एडी ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी। फोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राजजेविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है। जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है। लिहाज़ा अब एडी को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है। उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है। इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है। इस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है। रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी। उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है। उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि ये जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली है। ये लोगों की जाच करना आसान नहीं है। और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में एडी जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है। और अप्राद के जरिये कमाई गई आयका पता लगाने क कोषिश कर रही है जो लोग अप्राद से आयसे जुड़ हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है। अगर उनको जमानत दिगॉई तो सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजुदा जांच को प्रभावीत कर सकती है और एक Ig. 2 कि निर्टियी सॉरव शब्राम कि आर्थिक अपराद की जांच सॉमानिय अपराद की जांच से ज catching है क्योंकि आर्थिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के लिए बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आमादी पार्टी के नेताओं को दिये गए 292.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं यह बहुत ही प्रभावशाली लोग है यह जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर अंकारी मिल रही है आपको मुम्किन है यह बिल्कुल आगे हो सकता है सौरब और हमने आज जब के कविता कोट रूम के अंदर पहुंच रही थी तो मैंने खुद यह कोशन के कविता से पूचा तो अभी जो उनकी टोन थी अभी उनका कहना था जय तेलंगा ना बोल रही थ ताकि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूच्ताच की गई यह अर्विंद केजडिवाल को आपने सामने बिठाकर पूच्ताच की गई यह अभी ओफिशली डिकलेर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है नहीं तो कोट में बताया गया है और नहीं ईडी ने अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए सौब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विंद केजडिवाल और के क्बाद के कविता के सरकारी कवाव बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाव बनते हैं अरविंद के ज़री वाल को युदि बहूत बुरी ख़बर होगी कि आज सवागत, समीर चौकांकर जी बी स्टूडियो में आपका बहुत सवागत है, सर पहले जरा इसी पर हम लोग बात कर लें, के कविता को जुडिशल रिमांड जैल में अब के कविता, अब उनसे पूचताच पूरी हो गई है, इसका मतलब अरविन केजरिवाल के 28 तारीक को जब पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविन केजरीवाल के साथ भी आगे शायद गही होगा यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरीए लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ शराबनीती किस ने बनाई मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी जो एडी सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बा पाह बन सकते हैं क्या वो सामने आएंगे उनका कुछ चेन मिल रहा है और ये सब जाच करने के लिए रिमांट जादा पुक्ता आधार बनता है और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो एडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा शायद एडी की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीजे हुई अब हुई तो उसका कहां कहां असर दिखा कौन-कौन उसके चाहिए अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली ख़बर के बाद ये ख़बर जो भाब बैसे आई है वो ये कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नीती बनाई थी वो फोन कहां तो उसके बारे में कुछ प पूर इस पूरी तफ्तीश करावल जी देखें ये होता ही एलेक्ट्रोनिक एविडेंस से पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया या फिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब हुई है नंबर का मेल किया जाता है फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और ये भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो ये सारी जानकारियां जो है प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढुनना बाकी है तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत जादा बड़ा एविडेंस है उसको एडी जो है तलाशने की कोशिश कर रही है और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब दे होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया दूसरी और देखे अर्विंद केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो आज जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नो प यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके यम कहते हैं कि जैसे जैसे पूनिस्ते परादी यहाइब हो जाते हैं और यहीं तो समझे आखें तो सामानिवयक्ती को यह समझ collectors करते हैं हम वेब सिरी जो गयर हम देखते हैं कि पहले हम कोई आपराद होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो वो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज जरूर है लेकिन उसके अलावा तार चड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांच कर रहे हैं उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेर मार तब्दीर किया गया, यह सारी चीज़े होती है और यह मुश्किल होती है जाना, देखे अब यह जो सवाल यह कि क्या के कविता अप्रूवर बरेंगे, अब आप के कविता के भूमिका को जरा समझेगा, और अगर यह हो जाता है के कविता अप्रूवर बनती है, तो फिर तो पूरा केसी खुल, खतम ही हो गया फिर समझेगे, क्योंकि के कविता उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है, जिस पर आरूप है कि उसने सौ करोड रूपए दिये दिली में आम आदनी पार्टी को, इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है, और इस पॉलिसी के खुल गया, फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था, अगर आरूप सारे सही हैं तो. अगरा होता है, यह कहना बड़ा मुश्किल है, और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे, कि सायद वो एप्रूवर बन जाए, दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी, कि जो प्रूशीट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो हम लोग यह जिक्र कर रहे थे, कि ग हो सारी चीजें खुलेंगे, लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा, अभी कम से कम यह एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में नहीं है, और यह उनकी बात्चीत और उनकी भासा से हम लोग अभी तक डिकोर्ट्स कर पा रहे ह हैं, वो हैं, कल जाकर के हो जाएं, तो इसमें कोई दोरा है ने, और दूसरी बात, यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं, तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुल कर के बाहर आ जाएगी, तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट ब्वस्ता जो ह कि के कविता ही वो सुत्रधार है, जिनके बारे में हम लोग सुरू से बात किया रहे थे, कि विजे नायर पकड़े गया, अमुक व्यक्ति पकड़े गया, अमुक व्यक्ति पकड़े गया, अमुक व्यक्ति पकड़े गया, अर्विन केजरिवारों के कविता की बात हुई, ह जैसे ही वो तेरह मार्ज की ग्रफतारी का वो खत्म होता है, पीरियड उनको ग्रफतार कर लिया जाता है, मुझे तो नहीं लगता कि के कविता के कविता अप्रूवर बनेगी, अगर आरोपी देखे तो दो यूत बकॉल एडी, दो यूत मुख्या रोपी हैं, अर्विन केज आम आदमी पाटी में किन-किन लोगों की भून का थी, उसमें मनिश शुषोधिया भी है, यह भी है, सारे लोग है, उनसे ऊपर आप केज रिवार होगा है, ना, इडी ने क्या दिया, यह मुख्य साधिश करता है, वो सही बात है, वो सही बात है, यह मनी लॉंडरिंग का क कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझसे ज़्यादा जानकारें बताएंगे कोई ऐसा कोई केस हो और ऐसा कोई कॉम्प्लिकेटेड केस हो उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता और खासकर कोई पॉलिटेशन वो कभी अप्रोवर नहीं बनता है कभी वो सरकारी कभी एड़्विट नहीं करेंगा कि हम मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभाब पन गया हूं मैं बाकी बात इन जो आपको बता जेंगे वसा कभी होता नहीं है कभी ता की बात सुन्वा देता हूं सर फिर जो राजनेति का प्रादिशन नहीं है और मुझे फसाया जा रहा है यह पुलिटिकल लॉंडरिंग का मामला नहीं है पुलिटिकल लॉंडरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका यह मानना है कि के कविता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका क्योंकि देखे इनको बड़े-बड़े वकीली मिलते हैं बड़े-बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत स्विकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम असलिक अपनी नहीं पिताजी की निती खतम हो जाएक इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवल बनने का दूर दूर तक को इरादा है अब इडी को मेहनत करने पड़ेगी इनके ओपर भी दोश थाबित करने के लिए और फर्दर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग आरोपी हैं तो उनके ओपर भी समीर जी के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा इडी के लिए परूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महिंद्रू बन चुका है देखिए पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता और हवाला क पार्टी के पाथ पहुचा और इन्होंने से गोवा में इस्तेमाल किया इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड डेखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी चुकि यह पैसा पूरा हवाला से आता तो बहुत मिश्किल है और पैसा को एरविन से आया है मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसे होते फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह हवाला के लिंक जोड़ सके यह जरूर पता कर लेती कि पैसा आया है लेकिन वह कोड म कि यह पैसा हवाला से आया था कविड़ा कह सकती है समिर मेंदरू ने कह दिया और सरकारी गावा बन चुके उन्होंने का मैंने एक करोड रूपया दिया है अभी तक उसकी लिंक स्टेबरिश नहीं हुपाई कि वह पैसा किस मादम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मिश्किल होता है अब आग्पी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया इसने कह दिया अपका केस सारा जो है किसने क्या कहा उसे है इसने ngay किसा नहीं बैस देन होता कิ जो परोड बन जाया मैंदर वों आपरादी और अपने को बचाने के म सबसे बड़ा स्प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों आपने होलसेलर को पांच-पांच परसंट कि जाए के बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तौर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया वो रेवनियू इकठा करने के लिए होलसेलर को हम दुगना पर प्रॉफिट देंगे लिए बेसिकली यह तो रेवनियू का काम है ना कि रेवनियू कमाने के लिए आपने क्या किया देखिए इसमें बड़ा इंपोर्टन है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए आप अपरूवर बन देगी अब जो मैं सही होगी कह रहे थे कि देखिए अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अपरूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बे और जाके कहीं किसी भी जगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे हो पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए अप र जिसको लाइसेंस दे रहे हैं उसका हीट देखेएगा। आप देहान दीजिए, जब CBI करप्शन के केसे में पकड़ती है, तो जानबूच के कोशिश करती है कि रंगे हातों विक्ति पकड़ा जाए। रिश्वत लेते हुए हातों विक्ति पकड़ा जाए। इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पर दिये जा रहे होते हैं तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं कि ही चीजें मिलाकर दिखाती कहीं कुछ गड़बर हुई अब वो गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लबी है मनी सिसोधिया सीधे सीधे उस policy को बनाते है और उस सब के ऊपर जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं विजय नायर उससे जब बात करके कहते हैं अर्विन केजरिवाल कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं यानि हमारे वियाफ पर आप कोई भी monetary gain भी चाहिए तो ले सकता है मैं तो कानूनी भाज़ता नहीं जानता circumstantial evidence कहलाएगा देखे, जो criminal matter होता है सर ब्रेक लना पड़ेगा उसी आधार पर proof होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात चीज के बात proceeds of the crime कि आप किसी के हाँ से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है ED तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप दिल्ली में अभी भी अर्बिंद केजरिवाल जेल से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of Delhi ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निरदेश मुझे आया है और मुझे अर्विन केजरिवाल जी नहीं कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही है लोगों को टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो और उनने कहा कि मेर लिए तो केजरिवाल का आदेश भगवान के आदेश के समान है और वो कह रहे हैं कि कोई भी और विक्ती होता उसको किस की चिंता होती अपनी चिंता होती दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है फॉर्जरी है ये चिठियां जाली है ये दिल्ली बे बैठकर यहीं बाहर बैठकर चिठियां निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर सिर्सा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिख्थी लिखिये और उन्हें एडी को भी चिख्थी लिख्थी है ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिख्थिया निकलिए तो बताएए सच्चाई क्या है और ऐसा नहीं है सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है ऐसा लग रहा है यह सवाल इसलिए क्योंकि E.D. ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी फोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के राउज जबनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहां E.D. ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लहाजा अब E.D. को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है इसके बाद के कविता के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है जिस पर कोट ने अपना फैसला सुरक्षेत रख लिया है अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस ख़बर पर जोड़ गए हमारे साथ कोट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है कि देखे सुरव आभी की बड़ी खबार यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउ सवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें यह कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के व सवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन एडी ने जो आज जेसी के एप्लिकेशन कोट के अंदर लगाई थी सौरा वह आपने बहुत इंपोर्टेंट है इडी ने अपनी जो जेसी के एप्लिकेशन के कविता के खलाब उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि यह जिनकी हम जाज कर रहे हैं यह लोग बहुत ही प्रभावशाली है इन लोगों की जाज करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमिका की लगातार जाज कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को कर सकती है और मोजुदा जाच को प्रभावीत कर सकती है, और एक एडिने इपॉर्टंट लाइन यहां लिखने ससॉरव कि आर्थिक अपराथ की जाच्स सामान्य अपराथ की जाच से जादा कटिन है क्योंकि आर्थिक अपराज करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली हैं इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराज की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो है वो किक बैक के रूप में आई और 100 करोड रुपया आमादी पार्टी के नेताओं को दिये गए 92.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो ED जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाज कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो CM की बेटी है के कविता जो जिनकी जाज कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्वि कर कोई जानकारी मिल रही है आपको मुम्किन है ये कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की E.D. कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूछताच की गई ये E.D. ने कोट के अंदर भी का कि अर्विंद केजडिवाल को आमने सामने बिठाकर पूछताच की गई ये अभी ऑफिशली डिकलेयर नहीं किया गया है नहीं बताया गया है ना तो कोट में बताया गया और नहीं E.D. ने अफिशली अभी इसकी जानकारी दी है तो इसके लिए स्वरब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या अर्विंद केजडिवाल और के कविता का आमने सामने बहुत बहुत शुक्रिया आपका पूरे अपडेट के लिए के कविता की जमानात की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाव बनेंगी या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब जब जो है ईडी ने रिमान नहीं मांगिये या जब ईडी जो है बेल को अपोस्ट नहीं करती है कभी वो आगए अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी कभाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कभाब बनती है तो मतलब अरविंद के जिरिवाल कुले ते बहुत बुरी ख़बर होगी कि आज की कहानी कुर्सी के मेहमारों का स्वागत करना चाहेंगे पहले ज़रा इसी पर हम लोग बात कर लें के कविता को जुडिशल रिमांड यानी जेल में अब के कविता अब उनसे पूछताच पूरी हो गई है इसका मतलब अरविंद के जिरिवाल के 28 तारीक को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टेडी मांगे जैसा के कविता के केस में दो बार कस्टेडी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शायद गई होगा नहीं मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज़ ये है कि अर्विंद केजरिवाल जो कर रहे हैं और जो दिखाना चाह रहे थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप केक कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लें देना हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा क्यों वो कह रहें कि वो नहीं गायब है क्या एडी के पास वो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग के कविता यहां बनेंगी और जो गोवा के एलेक्शन में जो चुनाव लड से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थे कि यह यह चीज़े हुई अब हुई तो उसका कहा कहा असर दिखा कौन-कौन उसके लिंक में था शायद अब वो भी आएगा विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली खबर के बाद यह खबर जो भाब बैसे आई है वो यह कि उनसे मांगा गया कि आपका जो उसके बारे में कुछ जवाब नहीं आया बिनके जिवाल जी की तरफ से ऐसा ही व्योनी शिसोदिया के टाइम भी हुआ था उनसे भी फोन के ब गया या फिर यह पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए किसने किस से बात की फिर पैटन देखे जाते हैं किस से कितनी बार कब बात हुई है वो नंबर का मेल किया जाता है फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और यह भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है काहां काहां ट्रेवल हुए तो यह सारी जानकारियां जो है इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आप अगर बन जाएं प्रूबर तो इसका केजरी वाज़ी के लिए अभी देखे अभी देखे एडी को बहुत काम करना इसमें बाकिया आप उसकी एप्लिके अब देखे आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वह जरूरी नहीं है कि फोन अपने डिस्ट्रॉई कर दे तो वह जो है एविडेंस के तौर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉई कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीज़े क तो कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया दूसरी और देखे अर्विन केज़िवाल की मुश्क्रें एक के बाद और बढ़ने जा रही है अब देखे एक और बयान जो है उसको कैसी लेंगे हम पता नहीं है लेकिन जो आप जो खालिस्तान आतंकी हैं पुन्नु पन्नु उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने 2014-2020 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी उन्होंने जो है आपको पैसा दिया अब यह कितना सही या कितना गलत लेकिन यह सारी चीज़े बी तो जांच के दाएरे में आ जाएंगी कि ऐस पैसा क्या हुआ है क्या ऐसा पैसा आया है यह सब चीजे जो है मिझे लगता है इडी जो है सब की जांच कर रही होगी और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो इडी दुबारा उनकी जो रिमान मागेगी ताकि वह इस एविदेंस को या इन प्रादियों जैसे बरताओ कर रहे हैं यानि मंत्री के 4455661010 फोन गायब हो जाते हैं मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हो पूरी तरस से पता ही नहीं कि कहा है अब यह मतलब इसको आप किसी भी तरस से देखें तो सामान निव्यक्ति को यह समझ में आएगा जैस इनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है निश्चित तो और पर प्रोसीड आफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहा गया जिसको बार बार आम आद्मी पार्टी के परवक्ता पूछते भी हैं वो एक चीज ज जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा तो दो साल से जांच कर रहे हैं उसमें कितने तार कहां से उलजे हुए हैं वहां पे कहां कहां से बातें आ रही हैं उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो जाना है अगर ये हो जाता है के कविता अपरूबर बनती है तो फिर तो ये पूरा केसी खताम ही हो गया पर शमद लिए कूश के करोड़ उसने सौ करोड़ रुपिया दिया इडिली में आम आद्नी कविता अपरूबर बन जाती है उनको बनाने में कामियाब हो जाती है एडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वारब जो के कविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट स अनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगाना की बात की तो इससे अभी तक कि उनके कल जाकर कि क्या होता है मैं कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दिन पहले हम लोग ये चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग ये भी चला रहे थी कि जो प्रुशिट्स ऑप क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग ये जिक्र कर रहे थे कि गवा के पंद्रह जो आम आदमी पार्टी के जो उन्हो ने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगे लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम ये एक निश्चित तोर पर दिख रहा है कि के कविता अभी एप्रूवर की भूमिका में न जेल में रहे हैं दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुल करके बाहर आ जाएगी तब फिर अर्विन केजरिवाल का पर्मानेंट प्रवस्ता जो है वो तिहाड़ी होगा उसके अत्रिक त उत्रधार है जिनके बारे में हम लोग सरू से बात किया रहे थे कि 거예요 पकड़े गये अमुक व्यक्ति पकड़े गए पर भाई आप 13 मार्श तक उनको गिरफतार नहीं कर सकती है इसके कारण हुआ जैसे यह तरह मार्श की गिरफतारी का वो खत्म होता है पीरियद उनको गिरफतार कर लिया है। इडिय ने क्या दिया यह मुख्य साधेश करता है। कभी एडिय नहीं करेंगा कि हां मैंने यह किया था और मैं सरकारी कभाब बन गया हूं। बाकी बाते हैं जो आपको बता देता हूं। यह मनी लॉंडरिंग का मामला नहीं है। पोलिटिकल लॉंडरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है। के कविता सबका यह मानना है कि के कविता सुत्रधार हैं इसके। लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इससे इनका है। क्योंकि देखें इनको बड़े बड़े वकील ही मिलते हैं। बड़े वकीलों की सलाह इनको यह होती है। आप इससे मत सुविकार करिये। बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं। अगर कुछ गलत किया है और इसनी राजनीती खतम, इनकी राजनीती खतमगो जाएं। के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा इडी के लिए अप्रूवकरना। सिथे हमंद करने tennis के लिए है इंधे ने वह Cats पार्टी कि यह सतंद सेभ़ेकों को私 और मिस्त्रमुंदिर्च के लिए धंक पर्वार पारी में कुझें एैज कि दो खुझ Kitchen कुछ है ना हम मिश्किल है और महानी-कैजिवाल, वीकन Hevim आपको हवाला के माध्यम से आया है। ज्यादा आप कें हमाई हवाला का पैसा हवा में चलता है पैसा आया कहां से कैसे आया ये तो पता नहीं चले सपाईज है पैसा मादम से लिख नहीं का मैंगा तो सबूत के तौर पर कुछ निये किसी के पास कोड के अंदर भी अप्रूवल अपने आपको बचाने के लिए किसी का नाब ले सकता है तो अप्रूवल बहुत बहुत ऑथन्टिक रखती नहीं होता कि जो आरोपी अगर वह अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोड में यह भी किस बात के लिए ने वो तो नीती तोरपर हम कह सकते हैं किसली दिया क्रफितल बन जाएंगे तो आपको के कविता को पारडूर करनापड़गा बिना किया अप उसे इस अप्र्रूरर नहीं करेंगे तो यानी के कविता को पहले आप पाड़न करेंगे उसके बाद वो अपरूवर बनेगी उसके बाद वो बयान देगी अब जो जो ने सही होगी कह रहे थे कि देखे अगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अपरूवर बनाते हैं तो वो संशे तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको है कहा है उपैसा यह सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहें कि चाहिए बताई कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जिगा जुए में किसी और काम में और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दें पैसे सब गायब हो जाए और कल को पता क्या है पॉलिसी इंटेंशन और वह बहुत जबरदस है आप किसी भी जिगा पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे आप दिहान दीजिए जब सीबी आई करॉप्शन के केसे में पकड़ती है तो जानबूच के कोश कह रहा हूं कि evidence किसी भी चीज में वह पुखता evidence की जरूरत बहुत है आप आप कुछ करते हैं ने मैं वही कह रहा हूं यह बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वह एकदम सच है लेकिन यह जो ED का मामला आया यह आया ही इसलिए है आप इसको समझे जब आपका intention द जाता है कि एक south lobby है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में mediator का काम के कविता करती है वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है कौन-कौन उसमें involved रहता है तो किसके किसके घर पर meeting होती है उसमें संजे सिंग भी प काल कि हमारा आदमी है भरोसे का आदमी है इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं यानि हमारे वियाफ़ पर आप कोई भी monetary gain भी चाहिए तो ले सकता है तो यह सब क्या मैं तो कानूनी भाचता नहीं जानता है circumstantial evidence कहलाएगा क्या है यह सब देखे जो criminal matter होता है सब ब्रेक लेना पड़ेगा शॉर्ट criminal matter होता है मैं जो मुझे बहुत ज़्यादा legal जानकारी नहीं है लेकिन collaborative evidence के तहद जो है criminal offense में काम होता है उसके आधार पर आप jail जा सकते हैं उसी आधार पर proof होता है कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात proceeds of the crime कि आप किसी के हाँ से वो 10 करोड पकड़ा जाए 20 करोड पकड़ा जाए अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है ED तो सभाविक है कि उसमें अर्बिंद केजरिवाल प्रूप है दिल्ली में अभी भी अर्बिंद केजरिवाल jail से सरकार चलाने पर आमादा है और अब उन्होंने jail से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया हला कि इस बार उनकी मंतरियों ने उनकी पार्टी ने वो आदेश की कौपी दिखाई नहीं जैसे पिछली बार मंतरी आई थी आतिशी सामनी और उन्होंने बाकाइदा वो चिठ्थी जारी की थी जिसमें उपर लिखा था सरकारी आदेश, ओफिस अफ चीफ पिनिस्टर अफ दिल्ली ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे अर्विन केजरिवाल जी नहीं कहा है कि दिल्ली के अंदर महला क्लिनिकों में दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं बिल रही है लोगों को टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं इसको देखो और ये सुलिश्चित करो कि ये सब चीज़ें ठीक से हो और उन्हें का कि मेर लिए तो केरजरिवाल का आदेश भगवान के आदेश के समान है और वो कह रहे हैं कि कोई भी और विक्ती होता उसको किसकी चिंता होती अपनी चिंता होती दिल्ली के उपरा जपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फॉर्जरी है ये चिफियां जाली हैं इह दिल्ली बे बाहर बैटकर चिफियां निकाली जा रही है और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंथ रोग लगनी चाहिए और मंत्रियों के ओपर जो यह आदेश दिखा रहे हैं उनकी ओपर कारवाई होनी चाहिए मनिंदर सिर्सा बीजेपी के नेता उन्होंने ये चिथी लिखिए और उन्हें एडी को भी चिथी लिखिए ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिथिया निकली है तो बताईए सच्चाई क्या है और ऐसा नहीं है सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है, ऐसा लग रहा है, इस सवाल इसलिए, क्यूंकि E.D. ने आज जब उनकी रिमांड खतम हो गई, और उनको कोर्ट में पेश किया गया, तो उनकी आगे रिमांड नहीं मांगी, थोड़े देर पहले के कविता को दिल्ली के जरूरत नहीं है, उनने अब नियाएक हिरासत ने भेजा जा सकता है, मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है, इसके बाद के कविता ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अरजी लगा दी है, इस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, अतुल भाटिया हमारे सयोगी इस खबर पर जोड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बताई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है? रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई थी, इसमेंVbetween इडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने ये टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह ब बहुती प्रभावशाली है इन लोगों की जाच करना आसान नहीं है और मैं आपको लाइन पढ़के सुनाओं कि इस मामले में इडी जो आरोपी की भूमिरिका की लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो की जाच सामान्य अपराद की जाच से जादा कटिन है क्योंकि आर्तिक अपराद करने वाले साधन संपन और प्रभावशाली है इनकी समाज में गहरी पैट होती है अपराद की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई इसलिए जाच को आगे बढ़ाना कई बार बहु इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाच कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग है ये जो सीएम की बेटी है के कविता जो जिनकी जाच कर रहे है वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजिवाल जो अंकारी मिल रही है आपको मुम्किन है ये जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूछताच की गई ये अर्विन केजिवाल को आपने सामने बिठाकर पूछताच की गई ये जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाब बनें गया नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 जो है एडी ने रिमान नहीं मांगी है या जब एडी जो है बेल को अब आगे अगर के कविता के केस में होगा तो ऐसे लोग जो है वो बाद में सरकारी कवाब बन जाते हैं अब देखना होगा के कविता अगर सरकारी कवाब बनती है तो मलब अरविंद के जिरिवाल को लेते हैं बहुत बुरी खाबर होगी कि आज की कहानी कुर्सी के मेहमा महतना, यह इसान सब्रस्ते लिए कारें सब्सक्राइट करतान में थेरी डितन का हैं E.D. उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टी मांगे जैसा केकविता के केस में दो बार कस्टी मांगी गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अर्विंद केजरिवाल के साथ भी आगे शाहिद गई होगा केक कविता की जब गिरफतारी हुई थी तब ही ये कहा गया था कि इसका मतलब कुछ प्रमाड पक्का वाला मिल गया है क्योंकि आप के कविता की गिरफतारी क्यों हो रही है कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर ये नीती और नीती के जरिये लाइसेंस उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका लेकिन मूल कौन है मूल तो दिल्ली सरकार है घोटाला कहा हुआ दिल्ली सरकार में हुआ, शराबनीती किस ने बनाई, मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने बनाई, मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी, जो ED सबसे ज़्यादा जो मुश्किल काम है, क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बा बन सकते हैं, क्या वो सामने आएंगे, उनका कुछ चेन मिल रहा है, और ये सब जाच करने के लिए रिमांट जादा पुक्ता आधार बनता है, और अगर नियाईक हिरासत भी जाते हैं, तो इसका सीधा सा मतलब हुआ, कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी, तो ED के पास आने के लिए बहुत कुछ होगा, शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आए, क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी, वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई, अब हुई तो उसका कहां कहां असर दिखा, कौन-कौन उसके लिंक में था, शायद अब वो भी आएगा, विशेश करके के कविता के सरकारी गवाब बनने वाली ख़बर के बाद. पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया, या फिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेज एक्सचेंज हुए, किसने किस से बात की, फिर पैटन देखे जाते हैं, किस से कितनी बार कब बात हुई है, वो नंबर का मेल किया जाता है, फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता ह और ये भी जानकारी फोन से हासिल हो जाती है आप कहां कहां ट्रेवल हुए तो ये सारी जानकारियां जो है इलेक्रोनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आप अब कविता अगर बन जाएं अप्रूबर तो इसका केजरी वाजी के लिए अभी भी देखे एडी को बहुत क जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं अब देखिए आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पर आरोप किसी पर लगते हैं तो वह जो है एविडेंस के तौर पर सामने आते हैं अगर आप फोन डिस्ट्रॉई कर रहे हैं अगर आप बाकी सब चीज हैं लेकिन जो खालिस्तानी आतंकी हैं पन्नो उन्हों ने एक बयान दिया है कि उन्होंने यह कितना तहीं जो है इस पेसा आया है और यही कारण है कि अर्विन केजरिवाल जब उनकी बात आएगी तो एडी दुवारा उनकी जो रिमान मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीजों को उनसे पूछ सके प्रवेश इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं न कि जैसे जैसे पूलिस थोड़ा एडवांस होती जाती हो ऐसे अपराधी भी एडवांस होते हैं तो चलिए अपराधियों का समझ वाता है यह भ्रष्टाचार करने वाले यह शातिर अपराधी हो जैसे बरताओ कर रहे हम कोई अपराध होता हुआ रिखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खतम कर दो वो पकड़ेगा कहा है मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि एड़ी के हाथ बहुत हुआ है हम को पूरी चेन है वो हमको पता लगानी है तो आम आधी पार्टी तो फिर कहीगी कि हम तो शुरूआत से कह रहे हैं आपको पता ही नहीं कौन सा पैसा कहा का पैसा कहा पैसा का गया पैसा इन्वेस्टिकेटिव एजनसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि कॉंप्लिकेटिड क्राइम होते हैं और कॉंप्लिकेटिड क्राइम के लिए ही यह एजनसी बनाई गई है यह इतने कॉंप्लिकेटिड क्राइम होते हैं कि किस तहां से पैसा किस तहां से मूव वहा उसे किस तहां से ब्लैक से वाइट में तबदील किया गया यह सारी चीज साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही हैं जिसपर आर्फ अकि उसने सौ करोड रुपय दिये दिली के अमाजनी पार्टी में इस पॉलिसी को बनाने में नहीं दिकाफ है और साउथ लॉबी की मुख्या के गविता अगर आप के कविता अप्रूबर बन जाती हैं उनको बनाने में काम्याब हो जाती है इडी तो फिर तो ये केस बिलकुल खुल गया फिर तो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था अगर आरोप सारे सही है तो देखे स्वारब जो के गविता का यदि हम बयान पिछले दिनों का लेने कोट से बाहर निकलते हुए तो पिछली दफ़ा जब पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप है वो राजनीती से प्रेरित हैं मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है आज भी उन्होंने जै तेलंगना की बात की तो इस इसे अभी तक के उनके कल जाकर कि क्या होता है यह कहना बड़ा मुश्किल है और दो-तीन दीन पहले हम लोग यह चला भी रहे थे कि सायद वो एप्रूवर बन जाए दूसरी बात हम लोग यह भी चला रहे थी कि जो प्रूशीट सब क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग यह जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो जो आम आदमी पाटी के जो उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें खुलेंगी लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा अभी कम से कम यह एक हम लोग अभी तक डिकोड चो कर पा रहे हैं वो हैं कल जाकर के हो जाएं तो इसमें कोई द्वारा है ने और दूसरी बात दूसरी बात यदि वो एप्रूबर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परते खुल कर के बाहर आ जाएगी तब फिर अर हम लो पर दूसरी बात किया रहे थे कि विजे नायर पकड़े गए और मुक व्यक्ति पकड़े गए अ результат की बात हुई हहां सबसे बड़ी बात थी यह जिकर ही चल रहा था कि का कविता को गिरफटार क्यों नहीं किया गया है और वह सुप्रीम कोट का उनके आठ का उन केजरिवाल और केविता केविता दी दूसरा ने पॉलिसी बनाई नई पैसा कहां से चला है साहं से आया आघ्ओंघ होगांट आया थे आम आदमी पाटी ते आम आदमी पाटी में किन-किन लोगों की भूम का थी उसमें मनेच शोदिया भी है यह पुलिटिकल लॉंडरिंग केस है वही जो बात हम लोग कर रहे हैं अब देखे कभी भी आपने मुझे तो याद नी बाकी लोग मुझे ज़्यादा जानकारें बताएंगे कोई ऐसा कोई केस हो और ऐसा कोई कोई केस हो उसमें कभी कोई बड़ा रॉपी जो होता और खासक कोई पॉलिटेशन बॉलकुलों कभी आपने में बनता है कभी कभी ऱिपीटन करेंगा कि हा मैंने ये किया था और मैं सरकारी कि आपकी बात हैं चोड़ा आपको बता ड़ी होता नहीं है कभी तो आता करके को बात सुनवा देता हूं सर फिर आता हूं तो क्ये कविता कह रही है मैंने कुछ गया नहीं है यह फ्रॉड केस है फर्जी केस है और मुझे फसाया जा रहा है यह मनी लॉंटरिंग का मामला नहीं है परिटिकल लॉंटरिंग का यह मामला देखाई दे रहा है सौरब एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनेतिक अपराधी होते हैं यह क्रिमिनल से कोई खम इनकी मोटी चमडी नहीं होती है आप इनको रगड़ते रहिए रगड़ते रहिए आप देखे अरविद केजरिवाल की कितनी मोटी चमडी है के कविता सबका यह मानना है कि के कविता सुत्रधार है इसके लेकिन जो भासा है उनकी वो साप साप इस से इनका क्योंकि देखे इनको बड़े बड़े वकीली मिलते हैं बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है आप इससे मत सुिकार करिये बाकी हम लोग कोर्ट में देखने हैं दूसरा यह नेता लोग हैं अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीती खतम अगर इनकी राजनीती तो कुछ नहीं है इनका तो मुझे नहीं लगता अप प्रूवर बनने का दूर दूर तक कोई रादा है अब एडी को मेहनत करने पड़ेगी इनके ओपर भी दोज़ साबित करने के लिए और फरदर अगर और लोग करविन के जिरिवाल और बाकी लोग अरोपिया तो उनके ओपर भी समीर जी देखे के कविता अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा इडी के लिए प्रूव करना पहले भी साथ लोग अप्रूवल बन चुके इसके अंदर समीर महंदरू बन चुका है देखे पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता है और हवाला के पैसों के लिए कहा जाता है कि हवाला के पैसा हवा में उड़ते ही पुंजी है जो किसी के हाथ में नहीं आती उसका कोई इसाब नहीं रहता है वो सिवेक परची पे पैसा चलता है ED को ये प्रूव करने के लिए कि हैधराबास से ये पैसा चला और ये मामादी पार्टी के पास पहुचा और इन्होंने इसे गोवा में इस्तिमाल किया इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रेक रेकॉर्ड देखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी रेकल की साथ ये पैस पुरा हवाला से आता है तो बहुत मिशक्किल है और पैसा को ईरवर्ण किजीवाल ने हात में लिया नहीं होग अगर व ये पैसा आपको हवाला के मादधम से हा 죄송 मुझे लग रहा है और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के कैसस होते है फानेशल क्राइम के उसमें भारतिय कोई भी एजनसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वह हवाला के जोड़ सके यह जरूर पता कर लेते कि पैसा आया है लेकिन वह कोड में पूरू नही कर दिया है अभी तक उसकी लिंग स्ट्विश्ट नहीं हुपाई कि वह पैसा किस मादधम से कैसे डिलेवर हुआ है तो जब पैसा चलता है तो इसके बहुत मुश्किल होता है अब आदी पार्टी यही तो कह रही है आप इसने कह दिया फ़लाने ने कह दिया आपका के सारा जो है किसने क्या कहा उस पर बेज़्ड है और कोड में भी यह देखा जाता है कि अपरादी और अपने को बचाने के लिए इस तो सामने वाले करना में इसार एडी के पास जो सबसे बड़ा प्रमान है वो यही है कि बाकी बातें दो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क आपने विल्सेलर को पांच-पांच परसंट किजए गे बारा परसंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए ने ने वो तो नीती तौर पर हम कह सकते हैं कि किसली दिया वह आमार्दियो रेवनियू एकठा करने के लिए वो ठुगना प्रॉफिट देए बैसलिए यह तो रे प्रूवर नहीं बना सकते हैं तो यहां आगर पाड़न करके एक व्यक्ति को आप अप प्रूवर बनाते हैं तो वह तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आपको बचाने के लिए बयान दे रहे हैं। इसलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है उसका मिलना बेहत जरूरी है। वो पता लग गया तो क्या जहां पैसा गया है गायब हुआ है वो नहीं मिला इसलिए आप राधी नहीं होगा हूँ। व्यक्ति पकड़ा जाए। रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए। इसलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जोके रिश्वत की तौर पे दिये जा रहे होते है। तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि एविडेंस किसी भी चीज में वो पुखता एविडेंस की जरूरत बहुत है। ने ने मैं वही कह रहा हूँ ये बिलकुल ठीक बात है जो राहुली ने बताया वो एकदम सच है। लेकिन ये जो एडी का मामला आया ये आया ही इसलिए है। इसको समझेए जब आपका इंटेंशन दिखरा है। पॉलीसी से सरकार की बजाए लाइसेंस लेने वाले को लाफ दिखरा है। जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई यानि हवा में दुकान हो गई। अब ये सारी चीजें मिलाखर दिखाती है कहीं कहीं कुछ गड़बर हुई है। जहां दुकान हो गड़बर हुई तो कहां हुई तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लॉबी है। जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है। और जिसके बीच में मीडियेटर का काम के कविता करती है। वो पैसा कहा कहा जाता है पंजाब और गोवा के चुनाओं में जाता है। कौन-कौन उसमें इन्वाल्व रहता है तो किसके किसके घर कर रुटिंग होती है। उसमें संजे सिंग भी पकड़ में आते हैं। मनी सिसोधिया सीधे सीधे उस policy को बनाते हैं और उस सब के ऊपर जो इनका media management, PR management वाला आदमी रहता है, आम आदमी party के जिसको ये सारा management देते हैं, विजय नायर, उससे जब बात करके कहते हैं, अर्विन केजरिवाल, कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप क होता है, मैं जो मुझे बहुत ज़्यादा legal जानकारी नहीं है, लेकिन collaborative evidence के तहद जो है, criminal offense में काम होता है, उसके आदार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आदार पर proof होता है, कोई आवस्यक नहीं है कि जो money trail की बात चीज़ के बाद में कहा जाए, proceeds of the crime, कि आप किसी के हाँ से वो 10 करोड पकड़ा जाए, 20 करोड पकड़ा जाए, अरे भाई आज की दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा, जो पैसा लेने वाला है, यदि वहां तक पहुंच जाती है ED, तो सभाविक है कि उसमें अर्विंद केजरिवाल प्रूप है, दिल्ली में अभी भी सरकारी आदेश, Office of Chief Minister of दिल्ली, ये सारी बातें इस बार वो कागर्ज उन्होंने नहीं दिखाया, लेकिन सौरब भार्दबाद जो की स्वास्त मंतरी भी हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है, और मुझे अर्विंद केजरिवाल जी नहीं क अर्विंद केजरिवाल को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है, उनकी बात मैं आपको सुमाओंगा, और कैसे जेल से धड़ाधर अर्विंद केजरिवाल के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब LG से शिकायत कर दिये, दिल्ली के उपरा जेपाल से कानूनी कारवाई की शिकायत किये, और कहा है कि ये फर्जी वाड़ा है, फोर्जरी है, ये चिठियां जाली है, ये बाहर बैटकर चिठियां निकाली जा रही है, और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का द ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टेडी से ये चिठिया निकली है तो बताइए सच्चाई क्या है और उसकी हम लोग बात करेंगे उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी ख़बर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दू के कविता जो की ब्यारेस के च इल्ली के राव जेविनी कोर्ट में पेश किया गया था और यहाँ एडी ने कहा कि वो के कविता से पूछता कर चुकी है जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमद्या सामना भी कराया जा चुका है लिहाजा अब एडी को कव पर जुड़ गए हमारे साथ कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बथाई और क्या के कविता वाकई में सरकारी गवाब बनने जा रही है देखे सुरव आभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत के कविता की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस अवेन्यू कोट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रेल तक जेल भेज दिया गया है के कविता को यानि कि अब जो तिहार जेल में के कविता रहेंगी जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो के कविता के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें एडी ने ये कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए जो की रेगुलर बेल लगाई गई है इस पर के कविता के वकीलों का ये कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती इडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए और इसके उपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एक्जाम है लेकिन इडी ने जो आज जैसी के एप्लिकेशन कोड के अंदर लगाई थी सौरा वो अपने आप में बहुत लगातार जाच कर रही है और अपराद के जरिये कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है जो लोग अपराद से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नस्ट कर सकती है और मोजूदा जाच क प्रभावित कर सकती है। एक इड़ीन इंपोर्टेंट यहां लिखी है, सवरभ कि आर्थिक अपरात की आप रहल आंच सामान्य की जात से जादा खटिन है। क्योंकि आर्थिक अपरात करने वाले साधन, समपन और प्रभावशाली है। इनकी समाज में गहरी पैट होती है, अपरात की साजिश बहुत शात्रियानत तरीके से की गई, इसलिए जाज को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठीन होता है, जो की पूरी जेसी की अप्लिकेशन के अंदर लिखा है और ये बताया गया कि 100 करोड रुपे की रिश्वत जो ह दिये गए, 292.8 करोड रुपे जो है वो इस शराब घोटाले से के कविता ने कमाई, तो पूरा जो एडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जाज कर रहे हैं, ये बहुत ही प्रभावशाली लोग हैं, जो CM की बेटी है के कविता, जो जिनकी जाज कर रहे हैं, वो दिल्ली के म सवाफ बनने को लेकर कोई जानकारी मिल रही है आपको, मुम्किन है ये? उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, दस दिन की एडी कस्टडी में के कविता रही है, कई लोगों के आपने सामने बिठाकर उनसे पूछताच की गई, ये अर्विन केजडिवाल को आपन अपडेट के लिए के कविता की जमानत की अर्जी खारिश के कविता को भेजा गया है जेल, और सरकारी कविता वो बनें गया नहीं, ये कुछ वक्त में साफ होगा, लेकिन पहले जो हमने देखा है, वो अक्सर यही हुआ है कि जब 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 एडी ने रिमान नहीं मां के आज की कहानी कुर्सी के मेमानों का स्वागत करना चाहेंगे, हमारे साथ हर्षपरधन दिरपाटी जी स्टूडियो में, स्वागत है हर्षपरधन जी आपका, राहुल माजन जी हमारे साथ है, प्रफेजर संगीत रागी हमारे साथ है, सर स्वागत आपका, समीर चौकां दो दिनों के बाद तो आप ये मुम्किन है कि उनको भी जेल हो या एडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक फिर फर्दर कस्टडी मांगे जैसा के कवीता के केस में दो बार कस्टडी मांगे गई थी लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि अरविंद केजरीवाल के साथ थे अब उसका फर्क कम हो रहा है यानि एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दात दिखाने के और कहाने के और तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है के कविता की जब गिरफतारी हूई थी तभी यह कहा गया था कि भए इसका मतलब कुछ प्रमाळ पक्का वाला म लेकिन मूल कौन है, मूल तो दिल्ली सरकार है, घोटाला कहा हुआ, दिल्ली सरकार में हुआ, शराबनीती किस ने बनाई, मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल ने बनाई, मुझे लगता है कि रिमांट तो निश्चित तोर पर मांगेगी ही मांगेगी, जो ED सबसे जादा जो मुश्किल काम है, क्या वो जो वीडियो फेस्टाइम से बाचीत हुई, उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा, क्यों वो कह रहें कि फो नहीं गायब है, क्या ED के पास वो जो चेन की बात की जा रही जिसकी बात की जा रही थी, कि गवाह हो जाएंगे, कुछ और लोग तो ED के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा, शायद ED की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुखता आये, क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी, वो उसके हिसाब से थे कि ये ये चीज़े हुई, अब हुई तो उसका कहां कहां असर दिखा, जेवाल जी की तरफ से, ऐसा ही ब्योनी शिसोदिया के टाइम भी हुआ था, उन जब फोन के बारे ने पूछा गया तो पता चला फोन नश्ट हो गए हैं, कई फोन टूट गए थे, फोन बदल गए थे, और फोन जो है या electronic evidence जो भी gadgets हैं, वो बहुत महत्पून इस्सा हैं, इस पूरी तफ्तीश करावल जी, देखें ये होता ही, electronic evidence से ये पता चलता है कि पैसा जो है कहां से कहां गया, या फिर ये पता चलता है कि क्या messages exchange हुए, किसने किस से बात की, फिर pattern देखे जाते हैं, किस से कितनी बार कब बात हुई है, और नमबर का mail किया जाता है, फिर उ नमबरों को trace किया जाता है, और ये भी जानकारी phone से हासिल हो जाती है, आप कहां कहां travel हुए,